Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस Video से एक नया Chapter स्टार्ट करने वाले हैं, class 12th political science का Chapter. Chapter है Challenges to and Restoration of the Congress System. देखिए, Challenges to Restoration of and the Congress System. अब देखो, ये Chapter जो है ना, आपको मल्टीपल डायमेंशंस पे मल्टीपल चीजें दिखाने वाला है, ठीक। और उसी के साथ साथ में आप देखोगे तो इस Chapter का नाम भी बदल दिया है। अगर आप नए सर्कुलर के थ्रू जाते हो तो Chapter का नाम क्या हो गया, Parties and the Party System in India. अब थीम वही रहने वाली है। आप जो Topics पढ़ेंगे तो मैं आपको कनेक्ट करवा देता हूं कि किस तरह से पढ़ना है चीजों को। ये जो नाम बदला है तो नाम बदलने से कुछ बहुत ज्यादा चेंज नहीं आए, ठीक है। चीजें किस तरह से समझना है वो क्लियर कर लेते पहले। तो अगर पार्टीज की अगर हम बात करें तो पार्टीज यहाँ पे कौन सी है, न्यू ईयर वाली नहीं है ये। ये जो पार्टीज हैं पॉलिटिकल पार्टीज हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज में क्या है, नो डाउट आप क्या करेंगे, Congress System को नहीं छोड़ सकते हो। Congress System क्या है, तो वो जो कांग्रेस का डोमिनेंस रहा इंडिपेंडेंस के बाद में, वो पढ़ेंगे। अब चैलेंजेस टू, अब Congress System को अगर कोई चैलेंज करता तो मल्टीपल दूसरी पार्टीज आ जाएगी। तो इन जनरल जो Chapter का नाम बदला गया और पार्टीज किया गया है ना, तो इसमें आप मल्टीपल पॉलिटिकल पार्टीज जो इंडियन पॉलिटिक्स में, इंडियन पॉलिटिक्स सिंस इंडिपेंडेंस, ठीक है, इंडियन पॉलिटिक्स सिंस इंडिपेंडेंस जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है उनके बारे में पढ़ेंगे इस Chapter में, ठीक है, उनके बारे में पढ़ेंगे। और साथ ही साथ पार्टी सिस्टम इन इंडिया, तो पार्टी सिस्टम इन इंडिया में आप मल्टी पार्टी सिस्टम क्या होता है, जो एडिशनल टॉपिक है, तो कंफ्यूजन नहीं रखना है। इस Video में हम वही क्लियर करेंगे कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कौन-कौन से Topics और आखिरकार Chapter की थीम क्या है। अब देखो, अगर आप बुक के हिसाब से जाते हैं तो क्या लिखा है, Challenges to and Restoration of. Challenges to मतलब क्या है कि जो कांग्रेस का डोमिनेंस रहा है कब तक, तो कांग्रेस का डोमिनेंस जैसे हम Chapter 2 से अगर कनेक्ट करें तो ये Chapter 2 का चीजें Chapter 5 पे हमने छलांग लगाई है, क्यों लगाई है वो भी समझाता हूं। तो अगर हम जैसे देखें तो कांग्रेस का एक डोमिनेंस रहा है कब तक, तो 1967, 1967 इस टाइम पीरियड तक, इस टाइम पीरियड तक क्या रहा है, कांग्रेस का डोमिनेशन रहा है, ठीक है, वन पार्टी डोमिनेंस रहा है, या फिर इस टाइम पीरियड को क्या कहा गया है, Congress System कहा गया है पूरा का पूरा, ठीक है। कांग्रेस एक हेजेमनिक पार्टी की तरह यहां पे रही है। फिर क्या होता है, कांग्रेस को लेकिन 67 के बाद में आने लगते हैं चैलेंजेस। कैसे चैलेंजेस आने लगते हैं, तो किस किस तरह से चैलेंज आया। सबसे पहले आप देखोगे कि लीडरशिप जो चेंज होती है वो एक बड़ा चैलेंज एक तरह से निकल के आता है कांग्रेस पार्टी के सामने। तो लीडरशिप कैसे चेंज हुई थी, क्या चैलेंज था, वो हम यहां डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसी के साथ साथ क्या है कि कांग्रेस जो है डुअल फ्रंट पे चैलेंज फेस करती है। It faced challenges from the opposition. Opposition मतलब क्या है कि 67 के पहले भी अपोजिशन था, हमने पढ़ा है, जैसे स्वतंत्र पार्टी, जनसंघ हो गया, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हो गया। तो चैलेंजेस जो थे कांग्रेस को बाहर से भी थे, पॉलिटिकल पार्टीज जो थी वो बाहर से भी चैलेंज कर रही थी, लेकिन चुटपुट चुटपुट चैलेंज था। और एक और जो चैलेंज जो बड़ी समस्या बनती कांग्रेस के लिए 1967 के बाद में, वो क्या है, the Congress also face challenges from within. Congress अपने अंदर से भी, अपने अंदर से भी मतलब क्या है कि जो कांग्रेस का कोलिजन था ना, ग्रैंड कोलिजन, जो एक ग्रैंड सेंट्रिस्ट कोलिजन की तरह रिप्रेजेंट होती थी कांग्रेस, उसमें भी चैलेंज थे, ठीक है, उसके अंदर से चैलेंज आने लगे 67 के बाद में। और यही जैसे आप देखेंगे तो स्कॉलर्स क्या कहते हैं, 67 के बाद के टाइम पीरियड को ब्रेकडाउन ऑफ Congress System कहते हैं, 67 के पहले तक के टाइम पीरियड को Congress System कहते हैं। ठीक, तो इसी तरह से क्या है, चैलेंजेस टू वाला पार्ट जो है चैप्टर का वो क्या समाहित करता है वो समझ में आया, ठीक है, what does it incorporates within itself. तो चैलेंजेस टू वाला पार्ट समझ में आया कि कांग्रेस का जो डोमिनेंस था उसको चैलेंजेस थे। अब आप देखोगे रिस्टोरेशन ऑफ, तो चैप्टर में एक पार्ट ये भी है कि कांग्रेस जो है ना, तो कांग्रेस ने डुबकी लगाई लेकिन वो डुबकी लगा के बाहर भी निकली, ठीक है। तो restoration and overcoming these challenges, तो चैप्टर का एक पार्ट ये भी है कि रिस्टोरेशन जो है कांग्रेस का रिस्टोरेशन भी हुआ है, ठीक है। कांग्रेस ने अपने आप को क्या किया है, आप जैसे देखेंगे तो कांग्रेस री इमर्ज भी हुई है, कांग्रेस री इमर्ज भी हुई है। तो रिस्टोर अपने आप को कैसे किया, तो आप जैसे एक चीज बता दो मैं आपको, 67 से 67 से 71 तक, ठीक है, 1971 तक चैलेंजेस फेस किए कांग्रेस ने, स्प्लिट्स आते हैं, सारी चीजें आती है, लेकिन 78 के बाद में एक बार फिर से क्या एक विकराल रूप लेके रिस्टोर करती है कांग्रेस, ठीक है। कांग्रेस आर जो बनेगी अभी, कांग्रेस आर क्या है, कांग्रेस ओ क्या है, ये सारे जो कंफ्यूजन है ना आपके इस चैप्टर में क्लियर हो जाएंगे। तो वो री इमर्ज होती है कांग्रेस आर के रूप में, फाइन, कांग्रेस आर के रूप में री इमर्ज होती है, तो वो भी हम देखेंगे कि restoration and overcoming these challenges, ठीक। अब ये चैप्टर 2 से 5 क्यों लिखा है मैंने, तो अब देखो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट काम जो होता है ना, आप सब पढ़ सकते हो एनसीईआरटी, अपने अपने मन से पढ़ लोगे, अपने अपने हिसाब से नंबर भी ले आओगे, सारा सब कुछ कर लोगे, लेकिन ठीक है, to, to teach is to touch a life forever. आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहली चीज समझना है कि चीजें कनेक्ट कैसे हुई, एक थीम समझ में आए। फैक्ट्स पढ़ लोगे, नाम याद कर लोगे, पार्टी के ईयर्स याद कर लोगे, वो मायने नहीं रखता है, ठीक है, वो तो गूगल है उसके लिए। बाकी कनेक्टिविटी सबसे ज्यादा आपको थीम एक एनालिसिस करते आना चाहिए, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देखो क्या बताया था मैंने आपको कि आप ये जो बुक पढ़ते हो, ठीक है, पॉलिटिक्स इन इंडिया, ठीक है, politics in India since independence, since independence वाली जो बुक हम पढ़ते हैं, तो इस बुक को मैंने क्या बताया कि इस बुक को आप दो, दो टाइम मतलब दो डायमेंशंस पे पढ़ना, क्या, एक तो थीम बेस्ड डायमेंशन पे पढ़ना और दूसरा टाइमलाइन बेस्ड डायमेंशन पे पढ़ना, ठीक है, टाइमलाइन, टाइमलाइन बेस्ड डायमेंशन पे पढ़ना। अब थीम और टाइमलाइन की जब हम बात करते हैं ना, तो थीम कैसे हो गया, जैसे हम स्टार्ट करें अगर चैप्टर 1 जो था, तो चैप्टर 1 में हमारी क्या थीम थी, चैप्टर 1 में हमने देखा कि यूनिटी जो है, ठीक है, यूनिटी को कैसे इंश्योर किया जाए, ये थीम थी हमारी कि यहाँ कंट्री डाइवर्स है, रीजनल एस्पिरेशंस है, जो प्रिंसली स्टेट से भागू भागू कर रहे हैं उनको कैसे जोड़ के रखा जाए, ठीक, तो ये हमारी थीम थी। चैप्टर 2 की थीम समझोगे अगर, चैप्टर 2 की थीम क्या थी, स्टैब्लिशमेंट ऑफ डेमोक्रेसी, तो स्टैब्लिशमेंट ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है, तो डेमोक्रेसी को कैसे स्टैब्लिश किया जाए हमने चैप्टर 2 की थीम में समझा। चैप्टर 3 जो है बुक के हिसाब से बता रहा हूं, चैप्टर 3 में हमने क्या पढ़ा, तो प्रीवियस चैप्टर को अगर कनेक्ट करते हैं जैसे हम, तो प्रीवियस चैप्टर के मतलब प्रीवियस टू प्रीवियस चैप्टर को अगर कनेक्ट करते हैं तो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, ठीक है, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट जो है ये हमारी थीम थी कि अब आपने एक यूनिफाइड और एक डेमोक्रेटिक कंट्री को स्टैब्लिश तो कर लिया है, लेकिन how will you ensure the welfare of all, how will you ensure the development of that nation, तो वो हमारी Chapter 3 की थीम थी। अब अगर आप जैसे देखेंगे Chapter 4 जो हो गया, ठीक है, तो Chapter 4 जो हो गया हमारा, तो Chapter 4 जो पिछला चैप्टर पढ़ के आया उसकी थीम क्या थी कि ये एक देश आजाद हो गया, देश के अंदर जो चैलेंजेस थे, ठीक है, देश ने जो चैलेंजेस आजादी के समय फेस किए थे, तीन जो बड़े चैलेंजेस थे, थ्री मेजर चैलेंजेस, ठीक है, तो उस थ्री मेजर चैलेंजेस को, ये इंटरनल चैलेंजेस थे ना, तो ये इंटरनल चैलेंजेस को तो आपने क्या कर लिया, डील कर लिया, ठीक, कनेक्ट कर पा रहे हो ना, चार सारे चैप्टर आपस में जुड़े हुए हैं, तो ये तीन इंटरनल चैलेंजेस को आपने डील कर लिया। चौथा चैलेंज जो था तो वो एक्सटर्नल चैलेंजेस थे, ठीक है, एक्सटर्नल चैलेंजेस जो थे हमारे सामने, एक्सटर्नल चैलेंजेस क्या थे यहाँ पे, तो आप देखेंगे कि दूसरे जो फॉरेन कंट्रीज थे उनके साथ हमारे कंफ्लिक्ट्स थे। उसके अलावा जैसे अगर हम समझे तो क्या है कि हमारी जो पॉलिसी रही है फॉरेन पॉलिसी नॉन अलाइनमेंट को लेके, हमारा न्यूक्लियर पॉलिसी जो रही है, तो आपने वो सब कुछ समझा। अब देखो, अब यहीं पे ये सारे चार चैप्टर पढ़े आपने अभी तक। अब अगर आप जैसे देखेंगे तो ये चार चैप्टर में अगर आप देखेंगे तो आपको एक टाइमलाइन क्लियर हो जाएगी कि आपने जो Chapter 2 पढ़ के आए थे, ठीक है, Chapter 2 जो पढ़ के आए थे तो उसमें टाइमलाइन क्या समझ में, हाँ इंडिपेंडेंस के बाद से 1947 के बाद से जैसे अगर आप देखोगे तो Chapter 1 में टाइमलाइन और थीम दोनों पैरेलल चल रही थी कि हमने कैसे शुरुआती दौर में हमारे कंट्री को यूनाइटेड रखा, कैसे स्टेट्स का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ, तो टाइमलाइन भी चल रही लेकिन थीम भी चल रही कि यूनिटी कैसे इंश्योर करी। Chapter 2 में आपने क्या 1947 से 1967, ठीक है, ये जो वन पार्टी डोमिनेंस जो था, ठीक है, वन पार्टी डोमिनेंस जो था वो चीज समझी आपने कि हाँ एक पार्टी का क्या रहा है, डोमिनेंस रहा है, उस पार्ट पे आपने चीजों को समझा। कहां पे उस पार्ट पे आपने चीजों को समझा, Chapter 2 में। अब Chapter 3 और 4 जो है तो वन पार्टी डोमिनेंस के टाइम पे ही आपका प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के 3 5 ईयर प्लान्स वो सारी चीजें पढ़ ली आपने, ठीक है, तो टाइमलाइन भी पैरेलल चल रही है। अब जो मैं आपको 2 से 5 कनेक्ट करवा रहा हूं ना, तो 2 से 5 इसलिए कनेक्ट करवा रहा हूं, ये जो यहां पे हमने जैसे अगर आप देखेंगे तो यहां पे हमने जो ये लिखा है Chapter 2 से Chapter 5 सीधे आ गए हम, तो Chapter 2 से 5 कैसे आ गए कि अगर आप थीम को छोड़ दो एक मिनट के लिए, छोड़ना नहीं है लेकिन एक मिनट के लिए अगर छोड़ दो आप थीम को, तो क्या है कि जो टाइमलाइन वाली स्टोरी है कि 47 से 67 तक जो वन पार्टी डोमिनेंस रहा है, Congress डोमिनेंस रहा है, वो Congress का ब्रेकडाउन चालू होता है 67 के बाद में, ठीक है। तो ब्रेकडाउन कब होगा, जब चैलेंजेस आएंगे Congress को, तो चैलेंजेस टू, चैलेंजेस टू मतलब कि Congress ने जो चैलेंजेस फेस किए, कब किए, 67 के बाद में। तो अब आप जो टाइमलाइन पे चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो 1967 से कहां तक पढ़ोगे, 1967 से आप वो चैप्टर पढ़ना चालू करोगे और 1967 से कहां तक पढ़ेंगे, 1971 तक, ठीक है, 1971 तक पढ़ेंगे हम। 71 तक पढ़ेंगे नहीं, इसके आगे भी एक्सटेंड करेंगे। जैसे आप देखोगे तो 71 से क्या होता है, 71 से फिर 77 जो वाला टाइम पीरियड रहता है, तो Congress अपने आप को रिस्टोर कर लेती है। रिस्टोर करना मतलब कि Congress का ब्रेकडाउन होता है, चैलेंजेस फेस करती है Congress, लेकिन उन चैलेंजेस को ओवरकम करके वो और मजबूती से निकल के आती है Congress, ठीक है। तो वो जो टाइम फ्रेम रहने वाला है आपका 67 से 77, अगले 10 साल जो है आपने जो टाइमलाइन फ्रेम पे अगर आप बुक को समझ रहे हो तो, तो अगले 10 साल जो है वो आपके इस चैप्टर में पूरा आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद में और फिर आगे की स्टोरी कि किस तरह से डेमोक्रेटिक रिसर्जेंस होती है, मतलब किस तरह से 77 के बाद में कांग्रेस खत्म होती है पूरी तरह से, कांग्रेस पूरी तरह से खत्म होती है, मतलब क्या है कि कांग्रेस के अलावा दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज नेशनल लेवल पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, वो आप अगले चैप्टर में थीम पढ़ोगे। तो ऐसे थीम को कनेक्ट करना सबसे ज्यादा जरूरी है। इतनी चीजें समझ में आई। स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाह रहे हो, मतलब आराम से रुक के चिंतन मनन करते हुए क्या है आप इस चीज पे सोच सकते हो कि हाँ कि क्या आखिरकार पिक्चर चल कैसी रही है। इतनी चीजें क्लियर है। तो ये हमने क्या है, ये मतलब आप जिसे देखोगे तो थीम जो चली आ रही है हमारी पूरी बुक की वो हमने आपको बताई है। चलो तो अब वापस आते हैं हम कहां पे, अब वापस आते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या है, मैंने आपको थीम कनेक्ट करवा दी और आशा करता हूं यह आपको समझ में आया। ये समझ में आया तो सारी चीजें समझ में आ गई है। हम वही पढ़ने वाले हैं कि कांग्रेस, Congress System जो था उसको क्या चैलेंजेस आते हैं, ठीक है, किस तरह से उन चैलेंजेस को ओवरकम करता है Congress System. और आप अगर जैसे आप थोड़ा सा यहाँ पे एक और चीज कनेक्ट करोगे तो वो क्या है, ये रहा कि चैप्टर का नाम बदल के अब क्या कर दिया, parties and party system in India कर दिया है। इसमें क्या लिखा है, Congress System, ठीक है, Congress System. और आप सिलेबस के हिसाब से देखोगे तो 1 2 3 फोर्थ नंबर का चैप्टर है, बुक में फिफ्थ नंबर का चैप्टर है, ठीक है। तो बुक में एक चैप्टर, मतलब एक चैप्टर कौन सा गायब हुआ है यहाँ पे, तो अगर आपको यहाँ ध्यान हो जो बीच में हमने चैप्टर पढ़ा था कौन सा, वन पार्टी डोमिनेंस का। वन पार्टी डोमिनेंस मतलब क्या है, Congress System का पार्ट हो गया वो, तो वही Congress System का टॉपिक देखो यहाँ ऐड हो गया। तो चैप्टर 2 चाहे सिलेबस से हट गया हो वो, ठीक है, सिलेबस से हट गया हो, लेकिन उसकी सिग्निफिकेंस तो यहां भी आ गई ना। मतलब आप 67 के पहले तक की कांग्रेस को कैसे समझोगे अगर Congress System नहीं समझोगे तो, ठीक है। डायरेक्ट आप चैलेंजेस वाला पार्ट पढ़ोगे कांग्रेस समझ में नहीं आएगा ना। तो इसके लिए Congress System में वो 2 जो है समा गया है, ठीक है। उसके अलावा ये जो दो टॉपिक है, कौन सा, बाईपोलर, बाई पार्टी सिस्टम और मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम। अब ये जो टॉपिक्स है, इन टॉपिक्स के ऊपर देखो क्या है, इन टॉपिक्स के ऊपर बुक में भी कुछ नहीं दिया है और इन टॉपिक्स के ऊपर एडिशनल मटेरियल जो सीबीएसई इशू करता है ना, मतलब ये जो पीडीएफ जहां से हम लाए हैं तो उसमें भी कुछ नहीं दिया है। सो सर पढ़ना है नहीं पढ़ना है, देखो पढ़ना है, क्योंकि ये पैटर्न जो बदला है ना, तो पैटर्न बदलने के बाद हमें नहीं पता किधर से कैसे क्या क्वेश्चन आएंगे। तो हम ये अप्रोच रखेंगे कि हाँ हम सब पढ़ेंगे, तो उससे क्या रहेगा कि कहीं से भी पूछ लो, अब चिंता नहीं है। तो यहाँ पे बाय पार्टी सिस्टम और मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम जो, तो इस पे एक एक वीडियो मैं आपको बता दूंगा। सिंपल है ये कि बाय पार्टी सिस्टम अगर जैसे चाहे तो ये यही बता दे। बाय पार्टी सिस्टम मतलब क्या है कि जहां दो पार्टी का डोमिनेंस होता है। तो आज जैसे, मतलब आज नहीं कहेंगे हम इसे, कब कहेंगे, 2004 के बाद से अगर आप पॉलिटिक्स को देखोगे, 2004 या फिर 2014 के इलेक्शंस में आप देखोगे, तो वो बाय पार्टी सिस्टम वाला थोड़ा सा आपको क्या देखने को मिलेगा, टच देखने को मिलेगा कि दो पार्टी डोमिनेट कर रही हो। और मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम में मल्टीपल पार्टीज क्या कर रही है, कोलिजन में आ रही है। तो ये 77 के बाद का एरा है, ठीक है। तो यहां पे अगर आप चाहें तो अगला चैप्टर जो आप पढ़ेंगे ना, मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम, ये मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम वहां कवर हो जाएगा। तो बेसिकली क्या है, इस चीज पे वीडियो बनाने की इसलिए जरूरत नहीं है कि मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम जो अगला चैप्टर में आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे। बाय पार्टी सिस्टम जो है, बाय पार्टी सिस्टम मतलब सिंपल दो पार्टीज के बीच में जो कंटेस्ट, मतलब एक तरह से डेमोक्रेटिक क्या चल रहा है, डेमोक्रेटिक कॉम्पिटिशन चल रहा है। फिर भी एक वीडियो में एक कवर कर देंगे एडिशनल टॉपिक में, बाय पार्टी सिस्टम और मल्टी पार्टी कोलिजन सिस्टम क्या होता है, क्योंकि आप आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे इस चीज को। क्लियर।
अब इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले सर बेसिकली ये बताओ। तो देखो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे challenge of political succession, challenge of political succession. अब इसे अलग अलग ना पढ़ते तो एक साथ ही पढ़ेंगे क्योंकि टॉपिक इंटरलिंक्ड है। क्या होता है कि कांग्रेस का ब्रेकडाउन जो स्टार्ट हुआ ना 67 में, तो वो रातों रात स्टार्ट नहीं हुआ। कांग्रेस के ब्रेकडाउन में एक सबसे बड़ी समस्या ये थी कि लीडर्स जो रहते हैं तो कोई भी मतलब लीडर्स ऐसे नहीं है कि स्टैब्लिश्ड है कि हाँ वो कभी उनकी डेथ नहीं होगी या फिर वो लीडर जो है तो वो हमेशा जीवन भर रहने वाले हैं, ठीक है। एक लीडर के जाने के बाद में सवाल ये आता है हुज नेक्स्ट, ठीक है। तो हुज नेक्स्ट में क्या होता है कि एक तरह से एक वॉइड बन जाता है ना, एक खाली क्या बन जाता है, स्पेस बन जाता है कि अब कौन कमान संभालेगा। तो पॉलिटिकल सक्सेशन का जो चैलेंज रहा उसने कहीं ना कहीं कांग्रेस को वीक किया। जवाहरलाल नेहरू जब तक लीडर रहे, जैसे अगर आप देखोगे तो 52 से 64 तक उनकी डेथ नहीं होती, उस टाइम पीरियड तक वो क्या रहते हैं, एक तरफ एक तरफा लीडर रहते हैं। मतलब ऐसा कि हाँ अब उनके भी कह सकते हैं कि क्या थे, उनके भी अल्टरनेटिव्स थे, लेकिन उनके अल्टरनेटिव्स खुद बोलते थे कि चलो ठीक है सर्वसहमति से जवाहरलाल नेहरू चाह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर बनना, आप बन जाओ। तो वहां पे क्या है कि किसी प्रकार की बैटल ऑफ सक्सेशन नहीं थी। लेकिन जवाहरलाल नेहरू के जाने के बाद में क्या है कि पार्टी जो है ना, तो पार्टी फिर क्या होने लगती है, पार्टी में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन क्रिएट होने लगते हैं। तो वो चैलेंजेस ऑफ सक्सेशन में देखते हैं कि किस तरह से जवाहरलाल नेहरू के बाद शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री के पास पावर आती है, लाल बहादुर शास्त्री के बाद में आप देखते हैं कैसे इंदिरा गांधी के पास पावर आती है। तो ये पूरा जो सिनेरियो है ना, तीनों टॉपिक्स हम एक ही वीडियो में पढ़ेंगे। चैलेंजेस ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन यहां पे समझेंगे हम। फिर क्या है, फिर fourth general general election the breakdown of Congress system. मतलब यहां पे क्या होता है, कांग्रेस की सीटें कम आती है नेशनल लेवल पे भी स्टेट लेवल पे भी। तो जो कांग्रेस की डोमिनेंस अभी तक देखते आ रहे थे आप थर्ड जनरल इलेक्शन तक, वो फोर्थ जनरल इलेक्शन में क्या है, कम हो जाती है। क्यों कम होती है, तो कम होने के पीछे या फिर कांग्रेस की डोमिनेशन डोमिनेंस जो है, ठीक है, उसके ऊपर जो क्वेश्चन मार्क लगता है तो उसका कंटेक्स्ट क्या था, इलेक्शन किस स्थिति में हो रहे थे, यह समझना भी जरूरी है। लीडर्स बदल गए, लीडर्स बदलने के साथ साथ में देश भी बदल गया। 65 की वॉर, 62 की वॉर, इकोनॉमिक क्राइसिस, ठीक है, जो फाइव ईयर प्लान। अब देखो ऐसे कनेक्ट करो, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट चैप्टर में आपने क्या पढ़ा था, फाइव ईयर प्लान जो ला रहे थे तो 67 तक आते आते एकदम क्या हो गए थे, फुस हो गए थे फाइव ईयर प्लान। तो वो कंटेक्स्ट क्या था इलेक्शन का, वो चीज समझने वाली है। नॉन कांग्रेसिज्म, ठीक है, नॉन कांग्रेसिज्म मतलब क्या है कि जो अपोजिशन पार्टीज अभी तक क्या है कांग्रेस के सामने, मैंने क्या बताया कि जब कांग्रेस की डोमिनेंस थी ना उस समय पे अपोजिशन पार्टी क्या थी, बच्चों की तरह थी, छोटे छोटे, ठीक है, they were in the budding stage. लेकिन अब क्या होता है कि जब Congress power is like seesaw, simple सा खेले सीसॉ समझते हो ना, एक नीचे जाता दूसरा ऊपर आता है, इधर वाला नीचे जाएगा इधर वाला ऊपर आएगा। तो जब कांग्रेस कमजोर होती दिख रही है तो जो नॉन कांग्रेस पार्टीज थी ना वो क्या होंगी, बढ़ेगी। तो वो नॉन कांग्रेसिज्म जो है वो समझेंगे। इलेक्टोरल वर्डिक्ट, फिर इलेक्शन में आखिरकार जो चिंता थी कि कांग्रेस कमजोर हुई, वो चिंता क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है। इलेक्टोरल वर्डिक्ट में हम देखेंगे कैसे कांग्रेस की सीटें कम आती है। कोलिजन सिस्टम चलता है। कोलिजन सिस्टम मतलब क्या है, तो कोलिजन सिस्टम में जैसे आप देखोगे
कि यहाँ पे आप अब क्या हो रहा है, किसी को क्लियर मेजोरिटी नहीं मिल रही है तो सब पकड़ पकड़ के क्या साथी बना रहे हैं और सरकार बना रहे हैं। अब उसमें क्या होता है, डिफेक्शन का नया फिनोमेना निकल के आता है कि दल बदल बहुत हो रहे हैं। आया राम गया राम वाली जो कहानी है वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे, या आया राम गया राम आया कहाँ से है, ठीक है, वो चीज क्या करेंगे हम इस पार्ट पे पढ़ेंगे, डिफेक्शन वाले पार्ट पे, इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो इस तरह से क्या है कि फोर्थ जनरल इलेक्शन को हम अलग-अलग पार्ट में, एक एक पार्ट में समझेंगे अच्छी तरह से कि फोर्थ जनरल इलेक्शन ने किस तरह से प्रूव किया कि yes Congress was facing challenges, ठीक है। चैलेंज ऑफ सक्सेशन एक साथ करेंगे, फिर इनको अलग-अलग करेंगे। स्प्लिट्स इन कांग्रेस, अब मैंने क्या बताया कि कांग्रेस चैलेंज फेस करती है, कहां कहां फेस करती है कांग्रेस चैलेंज, तो आप जैसे देखेंगे it face challenge from opposition and the Congress also face challenges from within. तो कांग्रेस अपने अंदर भी चैलेंजेस फेस कर रही थी। तो स्प्लिट्स इन कांग्रेस जो है, तो Indira versus the syndicate, syndicate क्या है ये मैं समझाऊंगा आपको। इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी जो है ना, तो इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड में ऐसा उनको कहा जाता है कि कांग्रेस मजबूत भी हुई और कांग्रेस कमजोर भी हुई, कैसे वो समझेंगे। अच्छा, आज जो आप कांग्रेस देख रहे हो ना, ये वो वाली कांग्रेस नहीं है, ये आपको खैर चैप्टर पढ़ते पढ़ते क्या हो जाएगा और क्लैरिटी मिल जाएगी। Presidential election, presidential election of 1969, और ये क्या होता है, देखो अभी तक क्या है कि कांग्रेस के अंदर आप देखोगे तो इंटरनल रिफ्ट बढ़ती चले जा रही थी, लेकिन वो इंटरनल रिफ्ट जो है खुल के सामने कब आती है, 1969 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में, ठीक है। वीवी गिरी और, अ, I guess Neelam Sanjiva Reddy जो है उनके बीच में आपको क्या देखने को मिलेगा, एक बैटल देखने को मिलेगी प्रेसिडेंशियल शिप को लेकर, ठीक है। तो वो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी बहुत कुछ हमें बताता है उस समय के पार्टी पॉलिटिक्स के बारे में, क्लियर। अब अबोलिशन ऑफ प्रिवी पर्स, ठीक, ये एक एडिशनल टॉपिक है बॉक्स में है, लेकिन मैं समझाऊंगा कि किस तरह से जो गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट का स्टैंड शिफ्ट होता दिख रहा है। ये कहां से मिला प्रिवी पर्स, अगर आप ध्यान करोगे तो चैप्टर वन में हमने पढ़ा था कि प्रिंसली स्टेट्स को जब जोड़ा जा रहा था तो क्या बोला था प्रिंसली स्टेट से कि भैया आप इंडियन यूनियन का पार्ट बनोगे, हम आपको क्या देंगे, बेनिफिट्स देंगे, हम आपको पेंशन देंगे, हम आपको क्या देंगे, फंड देंगे, आप राजा महाराजा रहोगे, आप अपने ठाट से रहना, ठीक है, गवर्नमेंट आपका ध्यान रखेगी। तो जो गवर्नमेंट आपका ध्यान रखेगी, कब बोला था 1947 में, किस टाइम पीरियड में, कि आ जाओ हम मिलके क्या करते हैं, एक यूनाइटेड इंडिया बनाते हैं। और 1947 में बोलने के बाद में आप जिस देखोगे तो इस टाइम पीरियड में जब आप मतलब देख रहे हैं कि कांग्रेस सिस्टम ब्रेकडाउन हो रहा है, इंदिरा गांधी का डोमिनेंस है, उस समय पे क्या होता है, कांग्रेस सिस्टम के अंदर में मतलब ब्रेकडाउन के बाद में जो रिस्टोरेशन हो रहा होता है, तो ये जो प्रॉमिस किए जाते हैं प्रीव्यू पर्स के बेनिफिट्स के, वो भी खत्म करे जाते हैं। तो ये टॉपिक अलग से पढ़ेंगे क्योंकि कुछ लोग सिर्फ इसे भी जानना चाहते हैं कि ये क्या सिस्टम थी, क्या कहानी थी, तो यहाँ डिटेल से पढ़ेंगे। फिर क्या है, फिर देखो ये अभी आप देख रहे हैं कि कांग्रेस लड़खड़ा रही है, चैलेंजेस फेस कर रही है। फिर क्या होता है, 71 का जो इलेक्शन होता है ना, और उसके बाद में क्या लिखा है, 1971 election and the restoration of Congress. 71 के इलेक्शन के बाद में कांग्रेस रिस्टोर होके आती है, अपने आप को वापस से एकजुट करती है, ठीक है, रिचार्ज होके आती है। ऐसा क्या होता है, तो जो दी कंटेस्ट समझेंगे कि इलेक्शन 71 का किस ग्राउंड पे लड़ा गया। इनफैक्ट आप देखोगे तो 71 से पहले स्प्लिट हो जाती है कांग्रेस, ठीक है, कांग्रेस ओ कांग्रेस आर क्या है वो समझाऊंगा मैं आपको। दी आउटकम एंड आफ्टर, ठीक है, आउटकम एंड आफ्टर मतलब क्या है कि जो कंटेस्ट होता है इलेक्शन इलेक्शन के कंटेस्ट के बाद में आप देखेंगे कि जो परिणाम निकल के आता उससे ये चीज क्लियर थी कि 67 में जो कांग्रेस की पोजीशन थी, ठीक है, पूरी यूनाइटेड कांग्रेस की जो पोजीशन थी उससे बेहतर पोजीशन 71 में अकेली इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड में कांग्रेस की थी। तो आउटकम, और जब आप क्लियर हो गया कि इंदिरा गांधी की जो, जो कांग्रेस है, कांग्रेस आर जो है वो क्या निकल के आई है, वो प्रचंड तरीके से उभर के आई है, तो उसके चलते क्या हम देखते हैं कि रिस्टोरेशन हुआ। सवाल है कि क्या सच में रिस्टोरेशन हुआ कांग्रेस का, इसे हम इसी टॉपिक में देखेंगे, इसके जो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स है उसे भी समझेंगे। अब एडिशनल टॉपिक जो है, तो आपका एडिशनल टॉपिक में देखो मैंने आपको बताया यहाँ पे एडिशनल टॉपिक में क्या है कि party by party system, multi party coalition system कुछ नई चीज नहीं है, लेकिन फिर भी एक वीडियो में आपको बता देंगे कि बाय पार्टी सिस्टम क्या होता है, मल्टी पार्टी सिस्टम क्या होता है। तो ये हमारी पूरी कहानी रहने वाली है और बहुत से लोगों का इस कार्टून पे ध्यान होगा। अब लगा सर स्किप कर गए, स्किप कर गए, नहीं बढ़ा रहे हैं। देखो तो क्या है यहाँ पे आप देखो ना, बड़ा बहुत ब्यूटीफुली डिपिक्ट किया गया कार्टून के थ्रू कि कांग्रेस का जो काम रहा है वो कैसा रहा है। तो जैसे जो पहला साल था कांग्रेस का बड़ा अच्छा चला, इंडिपेंडेंस के बाद की बता रहे हैं, वन ईयर, ठीक है। दोनों ये दो बैल जो है ना, पहले सिंबल जो था कांग्रेस का पहले क्या था, बैल ही था। ऐसे आपको दो बैल देखने को मिलेंगे, वो कांग्रेस का सिंबल हुआ करता था, हाथ का पंजा नहीं है, ठीक है। कांग्रेस का जो आप सिंबल देख रहे हो वो भी इवॉल्व हुआ है अभी, बैल से उसके बाद में क्या गाय और बछड़ा बन जाएगा, ठीक है, गाय और बछड़े से फिर हाथ का पंजा बनेगा, वो सारी चीजें बताऊंगा मैं आपको। तो क्या था, पहले दो बैल हुआ करते थे कांग्रेस का सिंबल, अब वो दो बैल जो है तो एक साल अच्छा चला, नौ साल, नौ साल मतलब क्या है, जैसे आप ये इंडिपेंडेंस के हिसाब से गिनो तो 47 से आप आगे बढ़ोगे नौ साल, तो यहाँ पे क्या है 66 आ गया है, नहीं फोर्टी फिफ्टी सिक्स आ गया है। 56 आते आते क्या है कि कांग्रेस के जो लीडर्स थे, तो जैसे 56 के टाइम पीरियड में देखोगे स्वतंत्र पार्टी वगैरह अलग हो जाना, तो कांग्रेस के लीडर्स जो थे आपस में वो क्या है, वो एक दूसरे के ऊपर मतलब एक दूसरे से प्लान्स मैच नहीं कर रहे थे। फिर आप देखोगे सत्रह साल हो गए, सत्रह साल मतलब क्या है, तो सत्रह साल मतलब अगर जैसे आप देखेंगे तो तीन सत्रह साल में आप क्या करेंगे, दो साल पीछे क्या डालो, फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन से फोर्टी नाइन से फिफ्टी नाइन और फिफ्टी नाइन से फिर इधर पांच ऐड कर दोगे तो सिक्सटी फोर के आसपास, सिक्सटी फोर के आसपास देखोगे तो कांग्रेस जो है डिफरेंट इश्यूज को लेकर अलग अलग पॉइंट पे खड़ी हो गई थी। डिफरेंट इश्यूज को लेकर अलग अलग पॉइंट पे कैसे खड़ी हो गई थी, तो लीडरशिप को लेकर भी, मतलब जैसे जवाहरलाल नेहरू की डेथ हो जाती है ना 64 में, तो उस समय पे क्या है कि कांग्रेस एक इधर जा रहा है एक इधर जा रहा है, कांग्रेस के जो दो बैल थे उनमें तालमेल नहीं बन रहा था, ठीक है। तो ये बता रहे हैं कि हाँ कैसे कांग्रेस जो है इंटरनली क्या होते चलेगी, स्प्लिट होते चले गई। और आप जैसे देखेंगे 22 इयर्स मतलब क्या है, 22 इयर्स मतलब 1969 वाला टाइम पीरियड आ गया। 69 में जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ था ना, उसमें क्लियर रूप से कांग्रेस के एक सेक्शन दो सेक्शन और लड़ बैठे थे, तो वो कार्टून के थ्रू उसको क्या किया गया है, डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। तो कांग्रेस का मतलब कांग्रेस ने जो चैलेंजेस फेस किए उस चीज को इस कार्टून में बताया गया है, ठीक है। तो originally the election symbol of Congress was pair of bullocks. This famous cartoon depicts the changes within the Congress leading to a head on confrontation in 22nd year after the independence. Independence के बाद जो 22nd year मतलब 1969 में कांग्रेस पार्टी जो डोमिनेंट पार्टी थी वो क्या है, आमने सामने हो गई डायरेक्ट। उस चीज को क्या है इस कार्टून के थ्रू बताया गया है, चैलेंजेस जो फेस करे वो बताया गया है। मजेदार कार्टून है। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैलेंज ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन के बारे में। पॉलिटिकल सक्सेशन, सर ये सक्सेशन वर्ड तो कहीं डायनेस्टी वायनेस्टी में हुआ करता था, डेमोक्रेसी में भी सक्सेशन होता है क्या? जी हाँ,
किस कंटेक्स्ट में सक्सेशन होता है ये जानना समझना जरूरी है। आइए समझते हैं, और ये इंपॉर्टेंट है। देखो चैप्टर से अगर कनेक्ट करोगे तो challenges to and restoration of Congress system या फिर parties and party system in India, जो लिपापोती करके नया नाम दिया है चैप्टर को। बाकी अगर हम समझे ना यहाँ पे तो थीम कैसी चल रही है कि कांग्रेस की डोमिनेंस रही है, लेकिन वो कांग्रेस की डोमिनेंस परमानेंट नहीं है ना, परमानेंट तो कुछ नहीं होता है दुनिया में। तो अब क्या होता है कि उस डोमिनेंस के सामने चैलेंज आएंगे, तो वो जो चैलेंज आएंगे, चैलेंजेस टू की जो हम बात करें तो उसमें पहला चैलेंज यही था कि उस पॉलिटिकल पार्टी में कौन अगला उत्तराधिकारी बनेगा। अगला उत्तराधिकारी मतलब क्या है कि इससे पहले वाले जो लीडर्स हैं वो जब अपनी जगह छोड़ेंगे। जैसे कांग्रेस का जब डोमिनेंस था, वन पार्टी डोमिनेंस जो Congress सिस्टम था, तो उसमें जवाहरलाल नेहरू लीड कर रहे थे, अनडिस्प्यूटेड लीडर थे, वाजिब है। अब लेकिन क्या होता है, उनके जाने के बाद कौन संभालेगा, ठीक है, उनके जाने के बाद चलो लाल बहादुर शास्त्री संभालेंगे, लाल बहादुर शास्त्री के जाने के बाद कौन संभालेगा। तो इस तरह से क्या है कि जो सक्सेशन होता है ना, सक्सेशन मतलब क्या है कि उत्तराधिकारी बनना, एक के बाद एक जो आता है, ठीक है, कौन जिम्मेदारी संभालेगा एक के बाद में दूसरा कौन होगा। तो अब वहां पे जब प्रीफिक्स एक पॉलिटिकल ऐड हो गया ना, तो ये क्या है, ये पॉलिटिकल प्रीफिक्स जब ऐड हो गया तो इसमें पॉलिटिक्स आ गई, पॉलिटिक्स आ गई तो वो एक चैलेंज बन गया। तो इस तरह से क्या है कि कांग्रेस का जो डोमिनेंस रहा है, उस डोमिनेंस के सामने सबसे पहला चैलेंज ये आया है कि जैसे जैसे लीडर्स जाते जाएंगे तो अगले लीडर्स जो आएंगे, ठीक है, उनकी पोजीशन को, उनकी लेजिटिमेसी को क्वेश्चन किया जाएगा, ठीक। तो वही जो पूरा कंटेक्स्ट है वो आपको समझना है इस वीडियो में कि what were the challenges to the Congress domination या फिर Congress सिस्टम। तो first challenge was the challenge of political succession and let us have a look on this. तो सारे टॉपिक्स इसमें कवर करेंगे कि prime minister Jawaharlal Nehru passed away in May 1964। 1964 सुबह के समय, जैसे कहा जाता है कि जो रिपोर्ट्स हैं या फिर जो डेटा हमें मिलता है कि जो प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है, हार्ट अटैक आ जाता है। अब उनकी डेथ होती है, ठीक है, उनकी डेथ के बाद में क्या होता है, this had generated a lot of speculation about the usual question of succession. अब क्या होता है ना, पॉलिटिक्स में इंसान की डेथ हुई है तो शोक रहता है, शोक सभा होती है, वो सब कुछ तो होता है, लेकिन जो एक बड़ा क्वेश्चन निकल के आता है ना उस समय, वो निकल के आता है अब इनकी जगह कौन संभालेगा, क्योंकि politics is all about power, ठीक है, though it is hard to hear, ठीक है, but it is the reality कि politics is all about power. तो अब क्या होता है कि पावर ऐसे कहीं भी लोग इतने क्या कह सकते हैं, दरिया दिली इतने हरिश्चंद्र नहीं होते ना कि छोड़ देते हैं चीजों को। तो सवाल यही था कि अब इनके बाद उनकी पावर को कौन संभालेगा, कुर्सी को कौन संभालेगा। तो after Nehru who and after Nehru what, this was the interesting question. समझना, ये तो एक क्वेश्चन था कि जवाहरलाल नेहरू के जाने के बाद में उनकी पावर को कौन संभालेगा, ठीक है, उनकी पोजीशन को कौन संभालेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज। पावर जो आती है रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ आती है, तो सिर्फ पावर कहना एक तरह से क्या रहता है कि डेमोक्रेटिक नहीं लगता है। उनकी पावर्स, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को कौन संभालेगा। लेकिन उसी के साथ साथ सवाल यह भी था आफ्टर नेहरू what, तो जवाहरलाल नेहरू के अंडर में जिस तरह से कांग्रेस का सिस्टम था, जो कांग्रेस का डोमिनेशन था, क्या वो वैसा ही रहने वाला है, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू के बाद में क्या रहेगा, कौन रहेगा, ये तो एक सवाल है, वो तो एक इंसान के द्वारा सॉल्व किया जा सकता है। लेकिन जवाहरलाल नेहरू के बाद क्या रहेगा,
वो क्या था, वो एक इंसान नहीं सॉल्व कर सकता है, वो एक पूरा का पूरा सिस्टम था। तो क्या वो सिस्टम वैसा का वैसा ही रहने वाला है जवाहरलाल नेहरू के बाद में? तो ये कुछ क्वेश्चंस थे। और देखो अब मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आपने India politics in India since independence की अगर हम बात करें तो चार चैप्टर पढ़ चुके हो, तो आपको बहुत कुछ हिस्ट्री जो है उस समय देश में कहाँ क्या चल रहा है, डेवलपमेंट पे लेवल पे क्या चल रहा है, फॉरेन रिलेशंस में क्या चल रहा है, तो आपको एक बेसिक हिस्ट्री और कह सकते हैं कि जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज है वो समझ में आ रहे हो। तो अगर आप देखोगे ना तो ये जो टाइम पीरियड था 64 का टाइम पीरियड, 62 में अपन ने हार, मतलब हमें हार देखना पड़ी थी किसके द्वारा, चाइना के द्वारा। तो इंडिया चाइना जो वॉर था 62 का, उसमें हमने हार का सामना किया। इकोनॉमी जो है तो इस समय पे क्या है लड़खड़ा रही थी, ठीक है, अंतिम सांसें ले रही थी। तो उस तरह से क्या है कि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिचुएशंस क्या है, कंटेम्प्रेरी इश्यूज क्या है, वो भी ध्यान में रखना होगा। तो इन हार्ड टाइम्स में क्या है कि कौन पॉलिटिकल पॉलिटिकली सक्सीड करेगा। और अब फिर क्या होता है कि अब मैंने बताया ना, पावर जो होता है तो पावर हमेशा ही क्या होता है, करप्ट होता है। पावर करप्ट ऐसा होता है कि पावर को लेकर लोग जो आपस में लड़ लेते हैं, भाई भाई लड़ लेते हैं। तो यहाँ तो पॉलिटिकल पार्टीज हैं और पॉलिटिकल पार्टीज का तो रिकॉर्ड आप जानते ही हो। तो कांग्रेस पार्टी के अंदर भी फिर ऐसा होगा कि जवाहरलाल नेहरू थे तो चलो हमने उनको लीडर माना, लेकिन उनके बाद में हम लीडर हैं। कुछ लोग ऐसा सोच रहे होंगे, एक लोग नहीं सोच रहे होंगे, चार सोच रहे होंगे। तो इस तरह से क्या है, बहुत मिक्स्ड टाइप की सिचुएशन बन गई थी। और इसीलिए क्या है, चैलेंज ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन दिया गया है। जैसे क्या है कि जैसे आप हिस्ट्री उठा के देखोगे तो सक्सेशन के चलते क्या है, भाई भाई को मार देते थे, तो वही चैलेंजेस यहां पे भी आए थे। तो there were questions like after Nehru who and after Nehru what. समझ में आया? देखो ये कार्टून है, बताया गया है दी वॉइड, इस तरह से डिस्क्राइब किया गया है कि लोगों के सामने क्वेश्चन था कि जवाहरलाल नेहरू है, उनके जाने के बाद उनकी जगह कौन संभालेगा, उनकी जिम्मेदारी कौन संभालेगा, ठीक है। तो another doubt another doubt that many outsider had. अब देखो जो कंट्री के अंदर थे, जो पार्टी के अंदर थे, तो उन्हें तो ये था कि after Nehru who, after Nehru what, ठीक है। तो जो पार्टी के बाहर थे, आउटसाइडर जो थे, उन लोगों को क्या लग रहा था पता है, उन लोगों के मन में यह सवाल था क्या कि whether India's democratic experiment will survive after Nehru, and this was the question, a serious question. Jawaharlal Nehru थे जब तक आपने देखा कि किस तरह से एक डेमोक्रेसी का एक आपको क्या देखने को मिलता है, आपको डेमोक्रेसी एक बोलते हैं ना कि एक मैच्योर्ड लेवल पे आपको डेमोक्रेसी देखने को मिलती है। क्या कि उन्होंने उन लीडर्स को भी अपने कैबिनेट में जगह दी जो चुनाव हार चुके थे, समझ पा रहे हो? तो मतलब जो चुनाव हार चुके थे, जो उनकी पार्टी के नहीं थे, उन लीडर्स को भी उन्होंने अपने कैबिनेट में जगह दी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी की हम बात करते हैं, ठीक है, आ, मतलब अलग अलग पार्टी के होने के बावजूद भी क्या उन्होंने सारे डिफरेंस डिफरेंट ओपिनियंस को इनकॉर्पोरेट करने का प्रयास किया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात कर लो आप, क्लियर। और, और फिर जैसे देखोगे तो जो कार्टूनिस्ट वगैरह हमने पढ़ के आए हैं उनके बारे में, तो एक कह सकते हैं कि open, he was open to dissent, ठीक है, he was democratic in true sense. कि अगर आज आप देख रहे हो कि डेमोक्रेसी सर्वाइव कर रही है तो उसकी फाउंडेशन जो है वो ट्रूली डेमोक्रेटिक है, क्लियर। तो जो दूसरे आउटसाइडर्स थे जो इस पूरे इवेंट को ऑब्जर्व कर रहे थे कि जवाहरलाल नेहरू की डेथ हो गई है, ठीक है, now there is a void in the country, political succession को लेकर डिबेट है, तो जो आउटसाइडर्स थे उन लोगों के मन में यही सवाल था कि whether India's democratic experiment will survive after Nehru. और ऐसा क्यों सोच रहे थे वो पता उसके पीछे कारण है। It was feared that like so many other newly independent countries India too would not be able to manage a democratic succession. ठीक, लोग अगर ऐसा सोच रहे हैं तो आप सोचते कब हो, जब आपने कुछ उस तरह की चीजें देखी हो या फिर आप क्या है उस तरह के एटमॉस्फेयर में रहो। जैसे सोचने वाली बात होती है ना कि अगर कोई इंसान क्या पढ़ नहीं रहा तो फेल होगा, हम ऐसा सोच क्यों लेते कि पढ़ नहीं रहा तो फेल होगा, क्योंकि हम ये ऑब्जर्व कर चुके कि जो नहीं पढ़ता है वो फेल होता है। तो जो लोग ये सोच रहे थे कि क्या इंडिया में डेमोक्रेटिक एक्सपेरिमेंट जो है वो सर्वाइव करेगा, तो वो इस कारण से सोच रहे थे क्योंकि जो आजू बाजू जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज थी वहां पे इस तरह के जब डेमोक्रेटिक सक्सेशन की बात होती थी तो डेमोक्रेसी फेल हो गई थी, फुस हो गई थी। ठीक है, it was feared a failure to democratic succession could lead to political role for the army. जैसे पड़ोसी देश पाकिस्तान की बात करें, 58 से ही नहीं संभल रहा था उनका कार्यक्रम। जैसे अगर आप देखोगे तो कितने ही प्राइम मिनिस्टर, जवाहरलाल नेहरू ने मोकिंगली कहा भी था कि वो जो कुछ चार पांच सालों के टाइम पीरियड में छह सात प्राइम मिनिस्टर उन्होंने बदले। ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू ने ऐसा भी कहा था कि जितनी मैं धोतियां नहीं बदलता हूं उतने तुम प्राइम मिनिस्टर बदल रहे हो। ठीक, फिर जैसे 58 के बाद से आप देखोगे तो वहां पे क्या है कि मिलिट्री रूल वगैरह ये सारी चीजें कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, लेकिन वो सब फेल। तो आप समझेंगे अगर चीजों को, यहाँ पे क्या है कि हमारे जो आजू बाजू के देश थे वहां पे डेमोक्रेटिक सक्सेशन ना हो पा रहा था। उसी को उसी चीज को देखते हुए क्वेश्चन मार्क ये भी था कि चलो जवाहरलाल नेहरू के डेमोक्रेटिक एट्रीब्यूट जो थे तो उसके चलते डेमोक्रेसी चलती रही है, लेकिन क्या उनके जाने के बाद में डेमोक्रेट जो हमारा डेमोक्रेटिक एक्सपेरिमेंट है वो सर्वाइव कर पाएगा? ठीक है, तो इस तरह के सवाल थे। Besides there were doubt if new leadership would be able to handle the multiple crisis that awaited a solution. और फिर अगली चीज क्या है कि चलो आपका डेमोक्रेटिक सक्सेशन भी हो गया, लेकिन जिस तरह से जवाहरलाल नेहरू चीजों को संभाल पा रहे थे, मतलब समस्याएं थी, हम ये नहीं कह सकते कि बहुत परफेक्टली मैनेज किया उन्होंने, लेकिन उन समस्याओं से लड़ तो रहे थे। तो क्या कोई नया लीडर आएगा, वो नया लीडर भी उन समस्याओं को समझा पा, संभाल पाएगा, उन नई समस्याओं को टैकल कर पाएगा, नहीं कर पाएगा? ठीक है, तो many of the problems awaited a solution such as, जैसे अगर आप देखोगे ना तो मैंने आपको पहले भी बताया नाइनटीन सिक्सटीज का जो टाइम पीरियड है इसे क्या कहा गया है, डेंजरस डिके कहा गया है। डेंजरस डिकेड क्यों कहा गया है? वो माइकल जैक्सन वाला डेंजरस नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे डेंजरस डिकेड का मतलब ये है कि जो पूरा का पूरा दशक रहा ना 1960 के बाद से, तो आप देखो बासठ में लड़ाई, ठीक है, पैंसठ में लड़ाई, 65 का वॉर पाकिस्तान के साथ में, उसके बाद में क्या है कि आप देखोगे तो जो डोमिनेंट पोजीशन थी कांग्रेस की वो उसमें क्या आता है, उसमें स्प्लिट्स वगैरह आएंगे वो देखोगे, और इन सारी चीजों से ऊपर क्या है कि इकोनॉमिक क्राइसिस कंट्री बहुत बुरी तरह से फेस कर रही थी, पैसा खत्म हो चुका था, पैसा खत्म हो चुका था, खाने की समस्या थी यहाँ पे, लोग खाने के लिए मतलब एक तरह से देखोगे तो खाने की किल्लत थी, ठीक है, फेमाइन वगैरह आना, तो ये पूरे के पूरे टाइम पीरियड को डेंजरस डिकेड इसी सेंस में कहा गया है। ठीक है, तो क्लियर होना है आपको कि आउटसाइडर्स का जो पॉइंट ऑफ व्यू था कि क्या डेमोक्रेटिक एक्सपेरिमेंट सर्वाइव कर पाएगा, उसके पीछे उनके अपने आर्ग्यूमेंट्स थे, उनके, उसके पीछे अपने उनके लॉजिक्स थे। तो जो नया लीडर आएगा भी तो उसके सामने मल्टीपल चैलेंजेस थे, जैसे Unresolved problems like poverty, inequality, communal and regional divisions etcetera could lead to a failure of democratic project और even disintegration of the country. यहां तक भी सोचा जा रहा था कि कंट्री का डिसइंटीग्रेशन भी हो सकता है इस स्थिति में, क्योंकि अलग-अलग रीजन पे आप देखोगे तो रीजनल लेवल पे अभी आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे आप नेक्स्ट टू नेक्स्ट चैप्टर में क्या कि रीजनल लेवल पे रीजनल डिमांड्स एस्पिरेशंस थी देशों में, मतलब एरियाज में कि लोग क्या बोल रहे थे। आप कश्मीर की बात कर लो, आप पाकिस्तान की बात कर लो, आप उधर नॉर्थ ईस्ट में पाकिस्तान नहीं पंजाब की बात कर लो, नॉर्थ ईस्ट में चले जाओ, साउथ इंडिया में चले जाओ, हर जगह जैसे आपको क्या देखने को मिलेगी कि डेमोक्रेटिक एस्पिरेशंस खत्म हो चुकी थी और रीजनल एस्पिरेशंस बढ़ रही थी। लोग क्या बोल रहे थे कि हमें अलग हिस्सा कर दो, हमें ऑटोनॉमी चाहिए। तो इस पूरी की पूरी सिचुएशन में जो पॉलिटिकल सक्सेशन की बात आई थी, जो वॉइड क्रिएट हुआ था, वो एक एक बड़े चैलेंज की तरह दिख रहा था कांग्रेस के सामने। होपफुली होता क्या है कि लेकिन ये जो चैलेंज था, ठीक है, ये चैलेंज क्या होता है, बहुत इजीली टैकल कर लिया जाता है। कैसे टैकल कर लिया जाता है? We have seen that there was a political succession from Nehru to Shastri, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू के बाद में लाल बहादुर शास्त्री जो है, तो वहां पे क्या होता है, पॉलिटिकल सक्सेशन होता है ऐसा, मतलब जवाहरलाल नेहरू के बाद में उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, पावर नहीं कहूंगा मैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज जिस तरह से संभाली लाल बहादुर शास्त्री जी ने, वो काफी मतलब क्या थी, प्रशंसनीय थी। तो अब फिर क्या होता है, the ease with which the succession after Nehru took place proved all the critics wrong, ठीक है। तो जिस तरह से जवाहरलाल नेहरू के बाद में जो सक्सेशन हुआ, कौन आया पावर में, लाल बहादुर शास्त्री जो आए, तो उससे उससे क्या हुआ, उससे एक चीज तो क्लियर हो गई कि जितने भी क्रिटिक्स थे, जो क्रिटिक्स कह लो या फिर जो चिंता कर रहे थे, वो सब उनकी सारी चिंताएं धरी की धरी रह गई, ठीक है। और एक आपको डेमोक्रेटिक पीसफुल पॉलिटिकल सक्सेशन देखने को मिलता है। एंड जवाहरलाल नेहरू के बाद में लाल बहादुर शास्त्री जो है, he became the second prime minister, ठीक है। अब लाल बहादुर शास्त्री की अगर बात की जाए, इंटरेस्टिंग फिगर, इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी, ठीक है, इंस्पिरेशनल कहना ज्यादा बेहतर रहेगा इंटरेस्टिंग से ज्यादा, कि जिस स्थिति से वो आए निकल के नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और कंट्री को जिस तरह से लीड किया उन्होंने, और उनके टाइम पीरियड में जो एक सबसे बड़ा अचीवमेंट रहा ना कि बासठ जो 62 का वॉर था, 62 के वॉर में हारने के बावजूद भी कॉन्फिडेंस ना खोते हुए 65 के वॉर में ईंट का जवाब पत्थर से मिला के देने वाले थे लाल बहादुर शास्त्री जी, ठीक है। तो क्या होता है, he was unanimously chosen as the leader of Congress parliamentary party and thus became the country's next prime minister, ठीक है। तो कंट्री के नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, ठीक। जो कांग्रेस की पार्लियामेंट्री पार्टी थी, ठीक है, जितने भी एमपीज थे उन सबने क्या है यूनानिमसली लाल बहादुर शास्त्री के फेवर में अपना वोट दिया कि हाँ इन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए अब, ठीक है। तो सेवन सेवेंटी जैसे सिक्सटी फोर में डेथ होती है, सिक्सटी फोर में डेथ के बाद में आप देखते हैं तो लाल बहादुर शास्त्री को प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है, बीच में गैप रहता है, बीच में और भी कोई हमारे प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, ठीक है, एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर कोई और बनते हैं। कौन बनते हैं अगर इसका नाम आपने कमेंट सेक्शन में बता दिया तो आपकी पीठ पे बहुत जोर से शाबाशी, ठीक है। फिर क्या होता है, Shastri was a non controversial leader from Uttar Pradesh who had been a minister in Nehru's cabinet for many years. अब देखो एक और चीज बताऊंगा, तो जवाहरलाल नेहरू की कैबिनेट में काफी लंबे समय तक मिनिस्टर रहे हैं ये, ठीक है। इनफैक्ट इनके पास में जैसे आप देखोगे तो 1956 के टाइम पीरियड में क्या थी, रेलवे मिनिस्ट्री थी, उसका जिक्र आएगा शायद आगे गई। हाँ, तो Nehru had come come to depend a lot on him in in his last year. तो जो जवाहरलाल नेहरू के जैसे आप देखेंगे ना 56 के बाद में क्या होता है कि कुछ लीडर्स जो है स्वतंत्र पार्टी वगैरह सी राजा गोपालाचारी बाहर निकल जाते हैं, वो सब कुछ हो रहा था उस टाइम पीरियड में। आप जैसे देखेंगे तो रीअलाइनमेंट होता रहता है। तो अपने आखिरी दिनों में, ठीक है, आखिरी के कुछ चार पांच सालों में जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री एक दूसरे के काफी अच्छे सलाहकार बन गए थे, ठीक। He was known for his simplicity and his commitment to principles, commitment to principles. बहुत सिद्धांतवादी इंसान थे। जैसे मैंने कहा ना कि इंस्पिरेशन जो है, इंटरेस्टिंग से ज्यादा इंस्पिरेशन रही उनकी पर्सनालिटी। कैसे? तो ये इवेंट को ध्यान रखो। He had earlier resigned from the position of railway minister accepting moral responsibility for a major railway accident. अब क्या होता है, मैं आपको एक कहानी बताता हूं। 1956, 1956 में एक रेलवे एक्सीडेंट होता है, महबूब नगर है ना आंध्र प्रदेश, वहां पे होता है पहले, ठीक है। तो उस समय पे क्या इन्होंने अपना रेजिग्नेशन लेटर लिख के दे दिया, किसको? प्राइम मिनिस्टर को। मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने बोल दिया कि आपने जो मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी और ये जो एक्सीडेंट हुआ उसकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूं। मतलब ऐसा तो नहीं है कि अब वो ट्रेन है, ट्रेन का तो एक्सीडेंट होगा, अब ऐसा तो नहीं है कि कृष्ण की तरह हर रेलवे इंजन के आगे जब लाल बहादुर शास्त्री बैठ के जाएंगे, रोकेंगे एक्सीडेंट्स को। लेकिन अब उनके हाथ में चीजें नहीं थी, लेकिन फिर भी क्योंकि अथॉरिटी मेरे पास है ना रेलवेज की, तो ये जो हादसा हुआ है कहीं ना कहीं गलती मेरी रही है, तो उस चीज के लिए मैं रिजाइन करता हूं। रेजिग्नेशन मना कर दिया, उन्हें परसुएट किया गया कि नहीं यार वो तो हो जाते हैं हादसे, अब मशीन है, मशीन में क्या कर सकते हो आप, ठीक है। रेजिग्नेशन उन्होंने मतलब रेजिग्नेशन लेटर दिया, लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं किया गया। उन्होंने क्या कर, उन्हें परसुएट किया गया कि आप वापस ले लो अपना रेजिग्नेशन, ठीक है। फिर क्या होता है 56 में फिर दूसरा एक्सीडेंट होता है, अब इस बार तमिलनाडु में होता है, ठीक है, सौ से ऊपर लोगों की जाने जाती है। तो इस बार क्या, इस बार उन्होंने बोला कि इस बार मैं आप जितनी जल्दी होगा उतना मेरा रेजिग्नेशन उतनी जल्दी आप एक्सेप्ट करोगे। इस तरह से उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को अपना रेजिग्नेशन लेटर लिख के दिया। और लाल बहादुर शास्त्री जी का ये जो एक्ट था ना, ये एक तरह से क्या होता है पता है, ये एक तरह से एक गोल्डन एग्जाम्पल सेट करता है आज के पॉलिटिकल लीडर्स के लिए कि देश में क्या हो रहा है। देश में आप देखोगे त्राही त्राही मची है, आपका हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा क्या हो गया, कोलैप्स हो गया है। अब हेल्थ देखो, रेलवे एक्सीडेंट होना उसमें रेलवे मिनिस्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, क्यों? क्योंकि वो एक्सीडेंट जानबूझ के नहीं करवाया गया, लेकिन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का कोलैप्स होना, ठीक है, और वो उस सिचुएशन में जब हमें पता है कि पेंडेमिक फैला हुआ है, तब अगर पॉलिटिकल लीडर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते ना, तो उन्हें हिस्ट्री में जाके थोड़ा सा क्या सीख के आना चाहिए कि कैसे पॉलिटिकल लीडरशिप संभाली जाती है। बैठे थे हेल्थ मिनिस्टर, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि पॉलिटिकल लीडर्स के लिए उन्होंने एक बहुत अच्छा गोल्डन एग्जाम्पल भी सेट किया था कि आप, हो सकता है कि टेक्निकली आपका आ, कह सकते हैं रोल ना हो एक्सीडेंट्स में या फिर फेलियर्स में किसी भी मशीनरी के, लेकिन मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि जिस इंसान के पास अथॉरिटी है उसे मानना चाहिए ये कि अगर कुछ गलत हो रहा है तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो रिस्पॉन्सिबल है और उसे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए, और रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर नहीं ले पा रहे तो रिजाइन करो, ठीक है। तो ये जवाब जैसे आप देखोगे तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने एक गोल्डन एग्जाम्पल सेट किया था, ठीक है। कुछ लीडर्स इनके पद चिन्हों पर चले भी हैं बाद में, बाद में मतलब कि आप देखोगे तो कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स में कुछ लीडर्स ने इस तरह से किया भी है, और कि अगर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज पे फेल होते हैं, अगर उनके डिपार्टमेंट में कुछ होता तो वो रिजाइन करते थे, ठीक है। ये हो गया, ये लाल बहादुर शास्त्री के बारे में कुछ पॉइंट हमने देखा। तो पॉलिटिकल सक्सेशन इस तरह से होता है कि 64 में डेथ के बाद में पावर किसके पास आती है? लाल बहादुर शास्त्री जी के पास में। 64 से 66 दो साल तक ये प्राइम मिनिस्टर रहे। सर पांच साल तक रहते हैं ना प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। तो अब देखो मुझे पता है पांच साल तक रहते हैं, लेकिन क्या होता है कि अपना टर्म कंप्लीट इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि इनकी डेथ हो जाती है, इनकी खुद की डेथ हो जाती है। कैसे वो आगे आगे, आगे समझते हैं। तो during Shastri's brief prime ministership the country face two major challenges. अब देखो इनके टाइम पीरियड में भी ऐसा नहीं कि डेंजरस डीके चल रहा है ना वो तो, तो गाना बैकग्राउंड में माइकल जैक्सन वाला बजता रहेगा और यहाँ पे आप देखोगे समस्याएं आती जाएगी। तो क्या इनके टाइम पीरियड में, टाइम पीरियड में कंट्री ने जो दो मेजर चैलेंजेस फेस करे वो कौन कौन से थे?
पहला, food crisis presented a grave challenge. मैंने बताया आपको कि 62 का वॉर लड़ा, ड्रॉट आती है, 62 के वॉर के बाद में हमने मिलिट्री एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया था, तो उस कारण से पहले तो बजट की कमी तंगी, खाना प्रोड्यूस नहीं हो रहा था और क्या है ऊपर से आप देखोगे सूखा पड़ गया, तो वॉर मतलब फूड क्राइसिस जो है ना वो एक बड़ा प्रॉब्लम रहा। फूड क्राइसिस बड़ा प्रॉब्लम रहा। उसी के साथ साथ में इंडो पाक वॉर ऑफ 1965, तो फूड क्राइसिस थे, ऊपर से क्या है 65 में पाकिस्तान जो है तो वो उसने इन्फिल्ट्रेशन स्टार्ट कर दी कच्छ वाले रीजन से लगा के पंजाब और पूरा कश्मीर तक की बॉर्डर पे, ठीक है। तो अगर हम कहते हैं कि 65 का वॉर हम जीते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं एक तरह से कह सकते हो कि जो करेज था वो हमारे प्राइम मिनिस्टर का भी था, ठीक है। दुबले पतले से थे लेकिन बहुत करेजियस थे। तो यहाँ पे 65 का वॉर जो होता है पाकिस्तान के साथ में, वॉर के बाद में हम विक्टोरियस साबित हुए, ठीक है, हम जीत हासिल करी हमने, लेकिन कहीं ना कहीं वॉर जो है ना तो कॉस्ट तो मांगती है, तो फाइनेंशियल बर्डन बढ़ गया था हमारे ऊपर। इसी कारण से क्या थर्ड फाइव ईयर प्लान जो होता है तो हम रोक देते हैं कि बस अब बंद करो, अब एनुअल प्लान लगाएंगे, बजट खत्म हो गया, ठीक। तो अब ये जो सिचुएशंस थे, ये जो चैलेंजेस लाल बहादुर शास्त्री अपने टाइम पीरियड में फेस कर रहे थे ना, तो therefore Shastri famous slogan was emerge in this time period. वो क्या था? जय जवान जय किसान। तो जय जवान जय किसान जब उन्होंने बोला तो अपने टाइम पीरियड में जो चैलेंजेस फेस कर रहे थे उस उन चैलेंजेस को उन्होंने एड्रेस किया। क्या कहा उन्होंने? जय जवान, जय जवान मतलब वॉर के लिए, ठीक है, तो जय जवान और जय किसान मतलब जो फूड क्राइसिस से हम जूझ रहे थे उस समय पे, उससे ओवरकम करने के लिए। Symbolises the country's resolve to face both these challenges, ठीक है। तो उनके नारे में वो झलकता है कि वो समझ रहे थे कि देश किन स्थिति से गुजर रहा है और देश को उस समय किस चीज का मोटिवेशन चाहिए, जय जवान जय किसान, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड रहा। फिर उसके बाद में क्या होता है, देखो 66 में उनकी डेथ होती है। कैसे? तो Shastri's prime ministership came to an abrupt end on 10th January 1966। अब आपके मन में जिज्ञासा बड़ी होगी कैसे, हाउ, ठीक है। तो ही एक्सपायर्ड इन ताशकंद उज्बेकिस्तान। उनकी मृत्यु अपने देश में नहीं होती, उज्बेकिस्तान ताशकंद में होती है, ठीक है। अब ताशकंद सुनते से आपको एक चीज ध्यान आई होगी क्या कि ताशकंद एग्रीमेंट, ठीक है, ये फोटो आपने पहले भी देखा होगा कि आ, क्या होता है कि हमने 65 के वॉर में पाकिस्तान को क्या दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया। अब मुंह तोड़ जवाब दिया, वॉर खत्म हो गई, लेकिन वॉर का जो कह सकते हैं सेटलमेंट, पीस सेटलमेंट होता है वो ताशकंद में होता है उज्बेकिस्तान में, which was being brokered by
यूएसएसआर, ठीक है। तो अब लाल बहादुर शास्त्री वहां जाते हैं, मीटिंग वीटिंग हो जाता है, सारा सब कुछ हो जाता है, लेकिन क्या होता है अगले ही दिन उनकी डेथ हो जाती है वहां पे, ठीक है, उनकी डेथ हो जाती है। He was there to discuss and sign an agreement with Mohammad Ayub Khan, then president of Pakistan, to end the war, ठीक है। वॉर को फॉर्मली पूरी तरह से खत्म करने के लिए क्या है, जो अयूब खान थे उनके साथ वो एग्रीमेंट साइन करने गए, लेकिन वहां उनकी डेथ हो जाती है। अब देखो एक पॉइंट, ठीक है, अब यहां पे मैं आपको एक चीज बता देता हूं, hashtag opinion, opinion in the sense कि क्या होता है ना कि अब थोड़ा सा स्ट्रेटेजिक पॉइंट भी हो जाता है यहाँ पे, तो चीजें आपको समझना है कि लाल बहादुर शास्त्री की जो डेथ होती है ना, उसके उसके पीछे क्या बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू है। पॉइंट ऑफ व्यू ऐसे हैं, कॉन्स्पिरेसीज है, कॉन्ट्रोवर्सीज है। कॉन्ट्रोवर्सीज किस तरह की है, देखो सबसे पहली चीज बताता हूं कि क्या मतलब जो ऑफिशियल डेटा निकल के आता है कि लाल बहादुर शास्त्री की डेथ इस कारण से हुई कि उनको हार्ट अटैक आया, लेकिन जो उनके पर्सनल डॉक्टर थे उनका यह कहना था कि उन्हें वो एकदम स्वस्थ थे, उन्हें हार्ट अटैक नहीं आ सकता था, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये क्वेश्चन मार्क उठाता है। दूसरा अगर आप जैसे देखोगे तो आ, उनकी जो फैमिली है ना लाल बहादुर शास्त्री की, क्योंकि वो रेडी नहीं इस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए, इस कारण से कॉन्ट्रोवर्सी जनरेट होती है। फाइन, पोस्टमार्टम हुआ था नहीं हुआ था इसका कोई वो नहीं है एविडेंस। अगली चीज क्या है कि जो एविडेंस थे, जिन जो लोग ये पार्लियामेंट के सामने बताने वाले थे, मतलब कोर्ट में बताने वाले थे, कि एक तो उनके कह सकते हैं कि जो लास्ट में जो दो एविडेंस थे उन दोनों एविडेंस की डेथ होना और एक्सीडेंट में डेथ होना, ठीक है, उनके डॉक्टर और एक और कुक थे, शायद कोई कुक थे या फिर ध्यान रखने वाले थे, उनकी डेथ होना। तो इस तरह से क्या है मल्टीपल कंट्रोवर्सीज निकल के आती है लाल बहादुर शास्त्री की डेथ को लेकर। और एक मूवी है ताशकंद फाइल्स, देखिए आपने देखना उसे तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। Political science के स्टूडेंट हो तो थोड़ा सा मूवीज को भी एक टिंच के साथ देखा करो अपनी स्टडीज के, क्लियर है। चलो तो ये हमने देखा कि हाँ एक जो चैलेंज था पॉलिटिकल सक्सेशन का। दूसरा चैलेंज क्या आया पॉलिटिकल सक्सेशन का, तो चैलेंज ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन में नेहरू जी जो थे, तो नेहरू जी की डेथ के बाद में लाल बहादुर शास्त्री, उनकी भी डेथ होती है 66 में, और उनकी डेथ के बाद में जो चैलेंज ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन का क्वेश्चन था वो फिर इमर्ज होता है, ठीक है, फिर इमर्ज होता है। And this time the succession was not easy, और इस बार सक्सेशन उतना ईजी नहीं था जितना पीसफुली ट्रांजिशन इस केस में हुआ था, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू के टाइम पीरियड में लाल बहादुर शास्त्री को लीडर्स ने एक्सेप्ट किया था, ठीक है, और लाल बहादुर शास्त्री जो थे तो एक एक्सपीरियंस लीडर थे, वो प्राइम मिनिस्टर की मिनिस्ट्री में, मतलब जवाहरलाल नेहरू की मिनिस्ट्री में जब जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, तो उस टाइम पीरियड में मिनिस्टर रह चुके थे, तो उन्हें एक्सपीरियंस था, ठीक है, एक्सपीरियंस था and he was a popular leader. अब उसके बाद में बारी किसकी आती है, अब देखो सवाल वही है चैलेंज ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन। अब जो कुछ लीडर्स थे दूसरे पार्टी के, वो बोल रहे थे कि हम भी तो अब दावेदार है, प्रबल दावेदार है। वही बताता है ना कि ये सारी चीजें तो अपनी जगह पे चलती रहती है, लेकिन पावर जो होती ना, तो पावर क्या होता है, ह्यूमन नेचर जो है, तो पावर हंग्री होता है ह्यूमन नेचर। तो अब क्या है, फिर पॉलिटिकल पार्टी जो थी कांग्रेस, तो कांग्रेस को ऐसे ही चैलेंज फेस करना पड़ा। जो इंटरनल देखोगे आप स्प्लिट आते हैं ना कांग्रेस में, इसी कारण से आता है कि अब लीडर्स के एस्पिरेशन बने कि चलो लाल बहादुर शास्त्री अच्छे लीडर थे, लेकिन अब वो चले गए, अब उनके बाद में कमान कौन संभाले, हर आदमी बोलता मैं संभाल लूंगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि अब जो है ट्रांजिशन जो होना है, पॉलिटिकल सक्सेशन जो होना है, अब लाल बहादुर शास्त्री के बाद में इंदिरा गांधी के पास में पावर आई थी, ये आपको पता है, ठीक है, ये तो क्या हो गया, हिस्ट्री हो गई है। लेकिन क्या सिर्फ इंदिरा गांधी के पास ही पावर आना थी? नहीं, और भी कैंडिडेट्स थे। और उस समय पे जो मेजर डिबेट थी या फिर जो कह सकते हैं कि मेजर कंपटीशन था ना, वो था मोरारजी देसाई के बीच में और इंदिरा गांधी के बीच में। मोरारजी देसाई जो देखो यहां मौका चूकेंगे लेकिन आगे बनेंगे। अभी 77 के जब चुनाव के बारे में पढ़ेंगे तब हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन बनेंगे, मोरारजी देसाई बनेंगे, ठीक है। तो हम वहां पे चलेंगे। मोरारजी देसाई के बारे में शायद मैंने आपको बताया अभी प्रीवियस चैप्टर्स में, जनता दल पढ़ा था ना एक जगह, हाँ, तो जनता दल जहां पे पढ़ा था मैंने बताया था मोरारजी देसाई जो है तो वो क्या है कि कांग्रेस के लीडर थे, कांग्रेस से बाहर निकल के आके फिर वो क्या कांग्रेस के अगेंस्ट में गवर्नमेंट बनाएंगे, ठीक है। तो इनफैक्ट क्या होता है, जब वो नेशनलाइजेशन हुआ था बैंक का, किसने, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने, ध्यान करो जो वाला चैप्टर पढ़ के आए हम प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, तब बताया था कि इंदिरा गांधी क्या करती है, लेटर डेवलपमेंट लास्ट में पढ़ा था ना, इंदिरा गांधी क्या करती है कि बैंक्स को नेशनलाइज जब करती है, जब वो सोशलिस्ट नेचर दर्शाता है ज्यादा कांग्रेस सिस्टम का, तो उस समय पे जो फाइनेंस मिनिस्टर रहते हैं मोरारजी देसाई, वो रिजाइन कर देते हैं। लेकिन ये तो क्या है, जैसे आप ये देखोगे तो ये तो बहुत आगे की बात हो जाएगी 69 की, उसके पहले आप देखोगे 66 में, ठीक है, 66 में क्या होता है कि इन दोनों के बीच में मेजर कंपटीशन रहता है। Morarji Desai had earlier served as chief minister of Bombay state, today's Maharashtra and Gujarat, and also a minister at the centre, ठीक है। तो मिनिस्टर एट सेंटर रह चुके हैं, चीफ मिनिस्टर ऑफ बॉम्बे, मतलब रीऑर्गेनाइजेशन के बाद में आपको ध्यान हो तो पहला स्टेट जो और रीऑर्गेनाइजेशन के बाद बना था, तो बॉम्बे में से गुजरात और महाराष्ट्र अलग अलग निकले थे, ध्यान आया, चैप्टर वन में पढ़ा है, कनेक्ट करते चलना। तो उस तरह से क्या है, मोरारजी देसाई एक प्रबल दावेदार थे, उन्हीं के विपक्ष में अगर जैसा मतलब उन्हीं के सामने अगर आप देखोगे कांग्रेस पार्टी के अंदर ही जो अगली कैंडिडेट थी किस चीज के लिए, प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट के लिए, तो जैसे आप देखेंगे इंदिरा गांधी जो है तब से और अब तब भी पहली प्राइम मिनिस्टर बनी थी, फीमेल प्राइम मिनिस्टर, और अब तक भी वही पहली प्राइम मिनिस्टर है, फीमेल प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, पहली और मतलब फीमेल प्राइम मिनिस्टर की गिनती में सिर्फ एकमात्र है वो, ठीक है। तो इंदिरा गांधी जो है, इंदिरा गांधी जो है तो उनकी भी जैसे सकते हैं कि कैंडिडेटशिप जो थी वो मजबूत थी। Fine, Indira Gandhi the daughter of Jawaharlal Nehru. अब ये शब्द जब आगे लिख गए ना, तो डॉटर ऑफ जवाहरलाल नेहरू, तो अब आप समझते हैं इंडियन पॉलिटिक्स जो है तो उसमें क्या है, इंडियन पॉलिटिक्स में डायनेस्टिक सक्सेशन भी एक चैलेंज है, पॉलिटिकल सक्सेशन में डायनेस्टिक सक्सेशन का घुस जाना भी एक चैलेंज है, ठीक है। तो वहां पे वो अपने आप क्या बन गई थी, एक प्रबल दावेदार बन गई थी। Had been Congress president in the past and had also been union minister for information in Shastri's cabinet. तो लाल, जब लाल बहादुर शास्त्री जी ने प्राइम मिनिस्टरशिप संभाली थी तो उनके कैबिनेट में क्या रही थी ये, उनके कैबिनेट में जैसे आप देखोगे तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रही थी, ठीक है, उनके कैबिनेट में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रही थी लाल बहादुर शास्त्री की। तो इस कारण से ये दो कैंडिडेट्स के बीच में अब क्या था, कॉम्पिटिशन था, किस चीज को लेकर, पॉलिटिकल सक्सेशन को लेकर आफ्टर लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। तो अब देखो सपोर्ट फॉर इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी लेकिन प्राइम मिनिस्टर बनती है और बनती तो मतलब उन्हें सपोर्ट मिला था। सपोर्ट क्यों मिला, कैसे मिला, वो समझो जरा। तो the senior leaders in party decided to back Indira Gandhi but the decision was not unanimous, ठीक है। सीनियर लीडर जो थे वो किसको सपोर्ट करना चाह रहे थे, इंदिरा गांधी को, लेकिन सारे सीनियर लीडर्स नहीं करना चाह रहे थे। कुछ सीनियर लीडर्स किसकी तरफ थे, मोरारजी देसाई की तरफ भी थे, क्योंकि मोरारजी देसाई खुद एक सीनियर लीडर थे।
ठीक है, लेकिन फिर भी majority of them tilted towards Indira Gandhi. The contest was resolved through a secret ballot among Congress MPs. तो जो कांग्रेस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, अब भैया मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है रूलिंग पार्टी के, वही तय करेंगे कि उनका प्राइम मिनिस्टर कौन रहेगा। अब जब दो कैंडिडेट्स के बीच में क्या बहस छिड़ गई थी, तो उन्होंने बोला सेक्रेट, जो एक सीक्रेट बैलेट सिस्टम होता है कि अपने अपने कैंडिडेट का नाम बता दो आप, तो तो कांग्रेस एमपीज के बीच में क्या वोटिंग करवाई गई और वोटिंग का जो परिणाम निकल के आया वो क्या निकल के आया, Indira Gandhi defeated Morarji Desai by securing the support of more than two third of the party's MP. तो जो उस समय पे कांग्रेस पार्टी के टोटल एमपी थे उनमें से टू थर्ड एमपी जो है उन्होंने सपोर्ट किया किसको, इंदिरा गांधी को। और इस तरह से इंदिरा गांधी का जो कह सकते हैं कि क्लेम था प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन के लिए वो क्या हुआ, सफल हुआ। ठीक है, तो it reflects the maturity in India democracy. अब देखो इंदिरा गांधी जीती है, वो जो सीक्रेट बैलेट वोटिंग हुई है जिसमें कांग्रेस पार्टी के एमपीज ने, मतलब वो पार्टी के अंदर चुनाव हुआ एक तरह से कि आप बताओ किसको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए, सारे एमपी से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से पूछा गया। ठीक है, सबने क्या फेवर दे दिया, इंदिरा गांधी को बना दो। ठीक, अब इंदिरा गांधी को प्राइम मिनिस्टर बना दो, इंदिरा गांधी यंग थी कंपेयर टू मोरारजी देसाई, फिर भी क्या है कि जो सीनियर लीडर्स उन्होंने एक्सेप्ट किया इस चीज को। ये क्या दर्शाता है पता है, ये पॉलिटिकल मैच्योरिटी दर्शाता है। तो it reflects the maturity in India's democracy. How कि despite the intense competition for leadership there were peaceful transition of power. तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हो सकते हैं लीडरशिप को लेकर भी, क्या है आप देखोगे तो यहाँ पे कंटेस्ट था, लेकिन फिर भी क्या है जो आउटकम आता है ना उस आउटकम को एक्सेप्ट किया जाता है। तो इंटेंस लीडरशिप कंपटीशन के चलते भी क्या है लोगों ने बोला, जो लीडर्स थे मोरारजी देसाई ने बोला ठीक है भैया अब इनको वोट मिल गए तो इन्हें बना दो। ठीक है, कार्टूनिस्ट जो है तो उन्होंने बहुत अच्छी तरह से बताया, जैसे आप देखोगे पार्टी के कुछ सीनियर लीडर्स, ठीक है, के कामराज हो गए, एस निजलिंगप्पा हो गए, तो ये लोग खड़े हुए हैं, ये लीडर्स। इंदिरा गांधी जो है तो उनको ट्रॉफी दे दी है, ट्रॉफी पे क्या लिखा है पीएम, मतलब आप पीएम बनो। और मोरारजी देसाई जो है बेचारे आप दौड़ना चालू कर रहे हैं, तो मोरारजी देसाई दौड़ना चालू कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि मोरारजी देसाई रेस में थे, लेकिन वो रेस चालू करते उससे पहले ये क्लियर हो गया था कि कुछ जो सीनियर लीडर्स हैं they are in the favour of supporting Indira Gandhi, ठीक है, to be the prime minister after Lal Bahadur Shastri. अब देखो, अब आपके मन में एक सवाल आया होगा, जेन्युइन सवाल आया होगा कि इंदिरा गांधी को प्राइम मिनिस्टर बनवाने के पीछे, ठीक है, जो सीनियर लीडर्स हैं उनकी इतनी इच्छा क्यों थी? देखो उसके पीछे कारण है, उसके पीछे कारण है, एक टर्म है प्रॉपरली पॉपुलरली यूज किया जाता था उस टाइम पीरियड में, लेकिन वो टर्म फिर क्या है किसी यूज में नहीं रह गया, क्योंकि इंदिरा गांधी ने जिस तरह से लीडरशिप को संभाली ना, तो सारे क्रिटिक्स जो है उनको चुप करवा दिया। और वो टर्म क्या था इंदिरा गांधी के लिए, ये अभी हम पढ़ेंगे, उसके पहले यहाँ आते हैं। तो इंदिरा गांधी के लिए जो टर्म इस्तेमाल किया जाता था वो ये था गूँगी गुड़िया, ठीक है, ऐसा मानते थे नेहरू की गूँगी गुड़िया, मतलब सीनियर लीडर्स का इंदिरा गांधी को सपोर्ट करने के पीछे आर्ग्यूमेंट यही था कि इंदिरा गांधी को अगर क्या बना दिया जाएगा प्राइम मिनिस्टर, तो वो क्या होगी, प्राइम मिनिस्टर का चेहरा वो होंगी लेकिन सोच हमारी होगी। इस तरह की सोच थी सीनियर लीडर्स की। मतलब उन्होंने सोचा ये तो नेहरू की गूँगी गुड़िया है तो हम जैसा बोलेंगे वैसा करेंगी, ठीक है। मोरारजी देसाई को प्राइम मिनिस्टर अगर बनाते तो सीनियर लीडर्स को ऐसा लग रहा था कि ये हमारी बात सुने ना सुने, ठीक है। तो she was politically active but served as a minister only for short period. पहली चीज तो इनएक्सपीरियंस थी। किस चीज की बात करी जाए अगर, तो अगर पॉलिटिकल करियर की बात की जाए तो she was considered inexperienced, fine. और इसके पीछे का अंडर करंट क्या था? अंडर करंट ये था, the senior Congress leaders may have supported Indira Gandhi in the belief that her administrative and political inexperience would compel her to depend, uh, uh, would compel her to be dependent on them for support and guidance. ठीक है, तो सीनियर लीडर्स, मतलब सीनियर लीडर्स क्या है, मनी मन ऐसे उनके मन में लड्डू फूट रहे थे कि ठीक है इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर बनेगी तो वो क्या है एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकली इनएक्सपीरियंस, ठीक है, उनका जो इनएक्सपीरियंस है वो हमारे लिए क्या होगा, फायदेजनक होगा। सीनियर लीडर्स के मन में क्या है, लड्डू फूटे, उनके मुंह से लार निकली कि हाँ लालच आ गया, चलो कि अब जो प्राइम मिनिस्टर बनेगा तो वो क्या करेगा, हमारा सपोर्ट हमारा गाइडेंस तो मांगेगा ही मांगेगा। तो इसके चलते सीनियर लीडर्स ने इंदिरा गांधी को क्या किया, इसके चलते सीनियर लीडर्स ने इंदिरा गांधी को पुश किया कि हाँ आप बनो प्राइम मिनिस्टर। अच्छा, अब आपके मन में एक सवाल और आया होगा कि सर आगे क्या हुआ, मतलब कि इंदिरा गांधी तो प्राइम मिनिस्टर बन गई तो क्या वो डिपेंडेंट रही? नहीं, तो सीनियर लीडर्स के जो अरमान थे ना, तो मन में लड्डू जिस तरह से फूटे उस तरह से उनके अरमान भी फूट गए। आगे जाके आपको समझ में आएगा कि इंदिरा गांधी जो है तो जैसा लोग समझ रहे थे वैसा नहीं निकली, मतलब जो जो ऐसा मान रहे मान के चल रहे थे कि इनएक्सपीरियंस्ड है वो कैसे संभालेगी सारी चीजों को, तो उन्होंने क्रिटिक्स को रॉन्ग प्रूफ करते हुए क्या है अपनी कैपेबिलिटी को दर्शाया था। ठीक है, तो अब देखो उनके सामने क्या है, प्राइम मिनिस्टर बनी तो ऐसा नहीं कि वाह प्राइम मिनिस्टर बन गई, मैं ट्रॉफी वॉफी मिल गई है, ये वो पावर आ गई। ठीक है, मैंने कहा था पावर कम्स विद रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आई, उनके सामने बहुत सारे चैलेंजेस आए, challenges she faced during her time क्या है, तो अब वो जैसे आप देखोगे तो 66 में पावर में आती है, ठीक है, 66 में जैसे प्राइम मिनिस्टर बनती है, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि उनके पावर में आते से ही क्या है कि सारी चीजें, अब सिक्सटी सिक्सटी सेवन में जो फ्रेश सिलेक्शन होंगे तो वहां पे भी वो पार्टी का चेहरा बन के आएंगी, और लेकिन पार्टी की सीट्स कम होगी भी, वहां पे इंटरनल कंफ्लिक्ट भी बढ़ेंगे, स्प्लिट्स वगैरह जो आपको आगे समझ में आएगा। लेकिन आप जैसे अगर यहां समझोगे ना तो 66 में जब वो पावर आती थी समस्याएं खत्म नहीं हुई थी, वॉर अभी हम लड़के आए 65 में, फूड क्राइसिस अभी भी बने हुए थे, फाइव ईयर प्लान जो है तो वो डूबते हुए दिख रहे थे, तो ये सारे चैलेंजेस थे उनके सामने, और इन सारे चैलेंजेस को ओवरकम करते हुए, ठीक है, तो चैलेंजेस क्या थे कि जो कंट्री के अंदर परेशानी वो तो है ही है, उसी के साथ साथ में उन्हें अपनी क्रेडेंशियल्स को भी प्रूव करना है। तो these were the set of challenges in front of Indira Gandhi when she came to the political succession after Lal Bahadur Shastri. ठीक है, faced with these difficulties she set out to gain control over the party and demonstrated her leadership skills. ठीक है, और उन्होंने फिर क्या अपनी लीडरशिप स्किल्स को डेमोन्स्ट्रेट किया, इन सारी चुनौतियों का उन्होंने सामना किया। ठीक है, तो Indira Gandhi as prime minister की अगर हम बात करें तो she became the prime minister of India from 66 to 77। ठीक है, तो ये 10 सालों का टाइम पीरियड रहा, मतलब 10 सालों तक वो क्या रही है, प्राइम मिनिस्टर रही है। ठीक है, अब उसमें फिर 77 के बाद में 80 में फिर प्राइम मिनिस्टर बनती है वो। ठीक है, 80 में फिर प्राइम मिनिस्टर बनती है। बोलोगे सर 3 साल में चुनाव करा दिए, तो भैया ये जो पॉलिटिकल टाइम पीरियड रहा है ना, आज के जो बच्चे हैं, मतलब आपने जब से होश संभाला होगा तो आप क्या देख रहे हैं, मतलब मैं भी आज के, ऐसा नहीं कि बाबा आदम के जमाने को, लेकिन जो पढ़ के आप निकलोगे ना तो आपको ऐसा लगता है कि हाँ चुनाव तो बाकायदा पांच साल में ही होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जब इतनी इंस्टेबिलिटी रहती है कि प्राइम मिनिस्टर्स की डेथ हो रही है, ठीक है, जब कोलिजन पॉलिटिक्स चलती है ना तो सरकारें बनती है, बिगड़ती है, बनती है, बिगड़ती है, तो चुनाव भी ऐसे ही होते हैं कि रोज का काम हो गया चुनाव, ठीक है। तो इस टाइम पीरियड की जो पॉलिटिक्स है आगे आने वाले चैप्टर में समझोगे। खैर इंदिरा गांधी की अगर जैसे प्राइम मिनिस्टरशिप को समझे हम तो 66 में तो वो क्या है, लाल बहादुर शास्त्री की डेथ के बाद में प्राइम मिनिस्टर बनती है। 77 का जो चुनाव रहता है, यहाँ पे बताया भी गया कहीं शायद कि 77 के मतलब 67 के चुनाव में जीतती है वो, 67 के बाद में 71 के चुनाव में जीतती है और 71 से 77 तक रहती है, ये छह साल, ठीक है। तो यहाँ पे छह साल कैसे रहती है वो भी हम समझेंगे इमरजेंसी वाला पार्ट जब आगे आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे तो। फिर क्या होता है 80 में चुनाव जो होते हैं तो उसमें फिर जीतती है वो, ठीक है, 80 में चुनाव होते हैं फिर जीतती है। तो इस तरह से उनका भी एक क्या रहा है कि जितने प्राइम मिनिस्टर्स की लिस्ट पढ़ते हैं ना, तो जवाहरलाल नेहरू हो गए, जवाहरलाल नेहरू के बाद में इंदिरा गांधी हो गई, तो ये कुछ ऐसे प्राइम मिनिस्टर्स हैं जिनका टाइम पीरियड बहुत डोमिनेटिंग रहा है। आज जैसे अगर आप देखोगे तो जैसे हमारे अभी जो प्राइम मिनिस्टर है तो दो टर्म कंप्लीट करेंगे ये, तो ये भी क्या है उस लिस्ट में आ जाते हैं, ठीक है। ये सारी कहानी होगी। Participated in the freedom struggle as a young Congress worker, Congress president in 1958। फिर क्या है, minister in Shastri cabinet, information minister रही है 64 से 66 तक। Led the Congress party to victory in 67, 71 and 1980। और ये 71 में खुद की अलग पार्टी कर लेती, पुरानी कांग्रेस से बाहर निकल के कांग्रेस आर बनाती है, वो भी बताऊंगा मैं आपको आगे आने वाले पार्ट्स में, ठीक है। क्रेडिटेड विद the slogan गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ 71 के बाद में, जैसे 71 का चुनाव जो था ना वो इसी मुद्दे पे लड़ा गया था। गरीबी हटाओ एक बहुत कह सकते हो ना, ये जो स्लोगन है अपने आप में क्या आइडिया दे रहा है कि Congress is in the favour of poors, Congress is totally a socialist party. इस बीच में फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और बहुत सारी चीजें। तो क्या होता है कि कांग्रेस ने अपना पूरा का पूरा रूप बदल लिया है। तो जो रिस्टोरेशन की बात आ रही है लास्ट का जब टॉपिक पढ़ेंगे ना, तो ये सारी चीजें जो मैं आपको अभी बता रहा हूं इन्हें रिकॉल करना, ठीक है। क्रेडिटेड विद the slogan गरीबी हटाओ, victory in 1971 war and for policy initiatives like abolition of privy purse, nationalization of bank, nuclear test and environmental protection. देखा तो ये देखो बहुत भारी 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 शब्द है। अबॉलिशन ऑफ प्रीवी पर्स, इसे हम समझेंगे एक टॉपिक में। नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक एक बड़ा बोल्ड स्टेप था उस टाइम पीरियड में, जो सोशलिस्ट, आज क्या हो रहा है प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, अब उस समय में नेशनलाइजेशन होना भी एक क्या था, बड़ा स्टेप था। न्यूक्लियर टेस्ट जो हुआ 74 पोखरन 1, उसके लिए क्रेडिट दिया जाता है इन्हें। इनफैक्ट देखो, आप देखो कंट्रोवर्सी जो मैं बहुत सारी बताता हूँ कि न्यूक्लियर टेस्ट की जो प्रिपरेशन है ना, तो लाल बहादुर शास्त्री के टाइम पीरियड में स्टार्ट हो गई थी, लेकिन उनकी डेथ के बाद से चीजें फैल भी गई थी, तो एक सस्पिशन वहां पे भी लगाया जाता है, मतलब मल्टीपल एस्पेक्ट्स हैं। फिर उसके बाद क्या इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, तो अब आपको एक चीज बताता हूं कि जो वर्ल्ड वाइड इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन का काम चालू हुआ था सेवेंटीज के एरा में, ठीक है, तो उस बीच में क्या है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज थी ना, उनका स्टैंड जो है वो एक तरह से इंदिरा गांधी रिप्रेजेंट कर रही थी। इंदिरा गांधी ने यह बात करी थी कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज को एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए एक जैसे नॉर्म्स की जरूरत नहीं है, क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज को तो अभी जरूरत है, ठीक है, रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने की, और एनवायरमेंट को जो पॉल्यूट किया है वो डेवलप्ड कंट्रीज ने किया है। तो इस तरह का आर्ग्यूमेंट जो है वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पे डेवलपिंग कंट्रीज के बिहाफ पे इंदिरा गांधी ने रखा था। इस चीज के लिए इंदिरा गांधी को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया जाता है, ठीक है। तो assassinated on थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1984, 1984 में लेकिन इनका असैसिनेशन हो जाता है, अपना टर्म पीरियड पूरा कंप्लीट नहीं कर पाती है इन्हीं के बॉडीगार्ड्स के द्वारा। उसके पीछे की भी कहानी आप आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे, ठीक है। तो बड़ी बड़ा मतलब प्यारा सा टॉपिक था चैलेंजेस ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन, और आपको बहुत कुछ एक मोटा माटी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई होगी। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में एक इंटरेस्टिंग चीज पढ़ेंगे जो है context of the fourth general elections of 1967। पिछले वीडियो में आपने एक भारी बैकग्राउंड पढ़ चुके हो। भारी बैकग्राउंड क्या था, तो आपने देखा कि हम जो पढ़ रहे हैं challenges to and the restoration of the Congress system, तो चैलेंज सबसे पहले कहां आते हैं, जब कांग्रेस वन पार्टी डोमिनेंस के पोजीशन पे थी तभी। मतलब कि जिस तरह से लीडर्स की डेथ होती है, लीडर्स की डेथ के बाद में जो सक्सेशन का सवाल उठता है, सक्सेशन का सवाल मतलब कि जवाहरलाल नेहरू के बाद कौन, तो चलो लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री के बाद कौन, तो हमने देखा इंदिरा गांधी पावर में आती है। अब इंदिरा गांधी पावर में आती है तो उन्हें अपनी क्रेडेंशियल्स को साबित करना होगा कब, तो अब 67 में जो अगले जनरल इलेक्शंस होना थे, फोर्थ जनरल इलेक्शन जो होना थे, उन्हें हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि देखो फोर्थ जनरल इलेक्शंस को हम पार्ट्स में पढ़ रहे हैं, कैसे कि अभी हम सिर्फ कंटेक्स्ट समझेंगे कि आखिर वो किस स्थिति में इलेक्शंस करवाए जा रहे थे, ठीक है। अगर हम कह रहे हैं इस पार्ट को, जैसे फोर्थ जनरल इलेक्शन को क्या कहा जाता है कि 67 के बाद से कांग्रेस का ब्रेकडाउन स्टार्ट होता है, breakdown of Congress system tag लगाया जाता है फोर्थ जनरल इलेक्शन को। तो इसका मतलब क्या है कि कांग्रेस की डोमिनेंस खत्म हो रही है। तो कांग्रेस की डोमिनेंस खत्म होने के पीछे क्या सिर्फ एक ये कारण था कि लीडरशिप बदल गई? नहीं, एक कारण तो ये था, इसके अलावा दूसरा कारण ये भी था कि आप देखेंगे कि कंट्री में जो और डेवलपमेंट्स हो रहे थे ना, जो कंटेक्स्ट था, मतलब जो सिचुएशन थी, वो भी रिस्पॉन्सिबल है कि कांग्रेस का यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा। ये चैलेंजेस जो कांग्रेस को फेस करना पड़ेंगे फोर्थ जनरल इलेक्शन के टाइम पीरियड में, उसका बैकग्राउंड आपको समझना है यहाँ पे, ठीक है। तो 1967 a landmark year in India's political history, uh, India's political electoral history. Why? क्योंकि ये जो कंटेक्स्ट समझोगे तो इसमें क्या हो रहा है कि जो एक डोमिनेटिंग पार्टी थी उसकी डोमिनेशन खत्म हुई है, तो इसीलिए क्या एक लैंडमार्क ईयर कहा जाता है इसे in India's political electoral history. Fine. अब देखो क्या है, तो the two prime ministers had died in quick succession and the new prime minister who was being seen as a political novice, ठीक है, had been in office for less than a year. अब क्या 66 में पावर में आई थी इंदिरा गांधी और उन्हें पॉलिटिकल नोवाइस की तरह कंसीडर किया जाता था, मतलब नए हैं अभी, ठीक है, ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। और जो सीनियर लीडर्स थे उन्होंने यही सोच के तो उन्हें क्या किया था, इंदिरा गांधी ने, इंदिरा गांधी का चेहरा उन्होंने आगे किया था कि हाँ ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, हमारे ओपिनियंस हमारी एडवाइस पे ही काम करेंगे, अगर ये प्राइम मिनिस्टर बनती है तो इन्हें ही पुश करो आगे। फाइन। तो ये स्थिति थी, ठीक, ये स्थिति थी। और उसी के साथ साथ क्या है, ये तो देखो आप देखोगे तो पॉलिटिकली क्या है कि जो पार्टी थी, पार्टी का स्टैंड भी फ्रजाइल था, पार्टी का स्टैंड भी कमजोर था। उसके अलावा आप देखोगे देश में क्या स्थिति थी, the period was fraught with grave economic crisis resulting from successive failure of monsoons. अब देखो कंट्री में कैसे दुखों का पहाड़ उस समय पे उमड़ पड़ा था कि मानसून जो है नहीं आया। 62 के वॉर के बाद से देखेंगे तो दो तीन साल क्या रहे, कंटिन्यूसली ड्रॉट्स रहे, फाइन। उसके बाद वाइड स्प्रेड ड्रॉट, मानसून नहीं आया, ड्रॉट है, सूखा पड़ा रहा। डिक्लाइन इन एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, अब पानी नहीं आया तो खाओगे क्या, मतलब पानी नहीं आया तो प्रोड्यूस क्या करोगे, और प्रोड्यूस नहीं होगा तो खाओगे क्या, ठीक है। तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन जो उसमें आपको डिक्लाइन देखने को मिलेगा। अब एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में डिक्लाइन मतलब सीरियस फूड शॉर्टेज, ठीक है, सीरियस फूड शॉर्टेज आपको यहाँ देखने को मिलेगी। Depletion of foreign exchange reserves, अब क्या हो रहा है पता है, इस टाइम पीरियड में जैसे ऑयल क्राइसिस वगैरह भी होते हैं, हमारे पास जो पैसा था, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था, वो हमने सारा खर्च कर चुके थे, ठीक। तो हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था वो भी खाली हो रहा था। Drop in industrial production exports, अब ऐसा भी नहीं कि हम कुछ बेच के पैसा कमा लें, हमारा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो है वो भी कम हो रहा था। रॉ मटेरियल की कमी थी ना, क्योंकि रॉ मटेरियल की कमी थी, जो फाइव ईयर प्लान्स थे तो वो भी फेल होते हुए दिख रहे थे हमें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स आए थे, 62 65 का वॉर आया था, ठीक। तो drop in industrial production exports combined with a sharp rise in military expenditure and diversion of resources from planning and economic development. अब क्या है, मैंने बताया जो इकोनॉमिक एक्सपेंडिचर आ गया सिर्फ अचानक से, जैसे आप मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए प्रिपेयर्ड नहीं रहते। एक बात बताता हूं बहुत अच्छी, पता है हमारी कंट्री में मेडिकल एक्सपेंसेस को हम ऐसा लेके चलते हैं कि हमें तो कुछ होगा ही नहीं, लेकिन मेडिकल एक्सपेंसेस जब आते हैं ना तो 80% से ऊपर की जो पॉपुलेशन हमारी कंट्री की, जी हाँ 80% से ऊपर की पॉपुलेशन को जब मेडिकल एक्सपेंसेस बियर करना पड़ता है तो उनकी पूरी की पूरी सेविंग्स वैनिश आउट हो जाती है, उनका प्लान जो होता है पूरा का पूरा बिगड़ जाता है। मतलब हम कोई भी इस तरह से क्या है कि मेडिकल एक्सपेंडिचर को लेके नहीं चलते कभी, मतलब ये तो खैर चैप्टर से हटके एक चीज बता रहा हूं मैं। तो इंश्योरेंस वगैरह जो होता है वो बहुत बेहतरीन होता है, खास करके मेडिकल इंश्योरेंस लेके रखना चाहिए, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड सिचुएशंस के लिए हम कभी भी प्रिपेयर्ड नहीं रहते हैं, ठीक है। This was the life lesson. बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें तो क्या है, जैसे मेडिकल मिलिट्री एक्सपेंडिचर, तो हम ऐसे भी प्रिपेयर्ड नहीं थे ना कि हमारी लड़ाई होगी, तो उसके चलते क्या है कि ये जो टाइम पीरियड रहा है 62 से 67 तक का जो टाइम पीरियड रहा है, जो थर्ड, मतलब जैसे अगर आप देखेंगे तो क्या है कि जो हमारे जनरल इलेक्शन वाला टाइम पीरियड रहा है, ठीक है, थर्ड जनरल इलेक्शन का, तो उसमें हमने क्या है वो जो डेंजरस डीके का टैग लगाया है वो सही है कि इतनी सारी समस्याएं जो है वो हम सहन कर रहे थे। और इसी के चलते क्या है, इसी के चलते under the pressure of United States, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेशर के चलते क्या है कि हमें अपनी करेंसी को डीवैल्यूएट करना पड़ा था। डीवैल्यूएट करना पड़ा था मतलब कि जैसे आप देखोगे तो पहले एक डॉलर जो हुआ करता था तो उसका इंडियन रुपए करेंसी जो है तो फोर पॉइंट कुछ हुआ करता था, अप्रॉक्स हम फाइव ले लेते हैं कि इंडियन रुपीस जो होता है हमारा, तो इंडियन रुपीस जो है तो एक डॉलर मतलब पांच रुपए पे फिक्स करके रखा था। लेकिन फिर क्या है कि जब इकोनॉमिक सिचुएशन बिगड़ गई थी तो उसी के चलते क्या इकोनॉमिक सिचुएशन जब बिगड़ गई थी, हम हमारे फॉरेन रिजर्व जो है उन्हें मतलब सफिशिएंट नहीं थे कि हम ट्रेड कर सके कंट्रीज के बीच में, तो वहां पे क्या है, वहां पे जो स्ट्रॉन्ग करेंसी रहती है ना वो प्रेशराइज करती है वीक करेंसी को, आप डिवैल्यूएट करो अपनी करेंसी को, ठीक है, मतलब आपकी कंट्री का उतना स्टेटस नहीं है कि हमारे डॉलर को आप पांच रुपए में खरीद लो, आपकी करेंसी और क्या हो रही है, मतलब इकोनॉमिक सिचुएशन जब बिगड़ती है, तो जब फिक्स्ड एक्सचेंज रेट हुआ करता था तो उसके चलते क्या है कि इसको हटा के कितना कर दिया गया था, सेवन पॉइंट कुछ कर दिया गया था इंडियन रूपी, ठीक है, सेवन पॉइंट कुछ कर दिया गया था। तो इंडियन रूपी का डीवैल्यूएशन करा था, और डीवैल्यूएशन से क्या होता है, डीवैल्यूएशन मतलब डीवैल्यूएशन इसलिए क्योंकि फॉरेन कंट्रीज मना बोलती थी कि नहीं हम इतने में आपकी करेंसी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इकोनॉमिक सिचुएशन कंट्री में अच्छी नहीं थी। तो at that time period Indira Gandhi was forced, ठीक है, और we can say she took the step to devaluate the Indian rupee. Indian value का डिवैल्यूएशन हुआ था, इंडियन रूपी का डिवैल्यूएशन हुआ था। क्लियर हुआ? अब आप बोलोगे सर आज तो कहां पे मतलब सात रुपए तो बहुत अच्छा लग रहा है हमें, ठीक है, सात रुपए तो बहुत अच्छा लग रहा है, आज देखोगे तो seventy five, one dollar seventy five. तो अब क्या आप टोटली मार्केट ओरिएंटेड, सब फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट पे आ गया सब कुछ, ठीक। इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट है वो खैर, लेकिन आपको ये चीजें समझ में आई। तो फोर्थ जनरल इलेक्शन का कंटेक्स्ट क्या था कि इकोनॉमिक स्थिति बहुत खराब थी, तो उसी के साथ साथ में आप देखोगे फूड क्राइसिस, मिलिट्री एक्सपेंडिचर का बढ़ना, प्लानिंग डेवलपमेंट का एक तरह से पंचर हो जाना, ये सारी समस्याएं थी। तो the economic situation triggered off price rise. अब इकोनॉमिक्स, अब ये ये आपको समझना होगा बेसिक्स से इकोनॉमिक्स के। क्या होता है कि जब इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होती है ना, तो उस बिगड़ती इकोनॉमिक सिचुएशन का सबसे पहला रिफ्लेक्शन आपको कहां देखने को मिलेगा, इन्फ्लेशन के फॉर्म में, चीजों की कीमत बढ़ना, समझ रहे हो, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि जब आपकी इकोनॉमी की स्थिति सही नहीं होती है तब आपके यहाँ चीजों की कीमत बढ़ती है। अब कुछ इकोनॉमिस्ट इसमें अगर आएंगे, वीडियो देख रहे हैं, मतलब जो आप इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हो, तो आप बोलोगे नहीं सर चीजों की कीमत भी तो बढ़ना चाहिए तभी तो डेवलपमेंट होगा, मान लिया। लेकिन अनप्रेसिडेंटेड लेवल पे जब होने लगता है ना ऐसा कि क्या हो रहा है कि साल भर में चीजें डबल हो गई, तो वो क्या है, वो इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन जरूरी है, प्लस माइनस टू इन्फ्लेशन की बात तो हमारा जैसे आप देखोगे तो इकोनॉमिक सर्वे में भी की जाती है, लेकिन ऐसा एक इन्फ्लेशन होना है कि 100% इन्फ्लेशन हो रहा है तो वो चिंताजनक होता है, वो दर्शाता है कि आपकी इकोनॉमी जो है, इकोनॉमी की स्थिति खराब है, उसकी तबीयत खराब है। तो उस समय पे आपको क्या कर लेना चाहिए कि अप्रोप्रिएट स्टेप्स ले लेना चाहिए। अगर गवर्नमेंट अप्रोप्रिएट स्टेप्स नहीं लेती है तो इकोनॉमिक सिचुएशन और बिगड़ती जाती है और फिर बड़े बड़े हादसे होते हैं, इकोनॉमिक क्रैश होती है, ठीक। लेबनान की स्थिति देख लो आप, फाइन। अभी एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो economic crisis, economic situation triggered of price rise. तो जैसी जो हमारी बिगड़ती इकोनॉमिक सिचुएशन थी उसके चलते क्या है, प्राइस राइज देखने को मिला, प्राइस राइज देखने को मिला। People started protesting against the increase in price, और आम जनता जो है तो वो क्या है, प्रोटेस्ट करेगी। प्याज जो है, प्याज के दाम बढ़ेंगे तो प्याज की एक माला बना के गले में डाल लेंगे, ठीक है, खाओ ना, महंगा है, उसकी गला गले में बना के माला क्यों डाल रहे हो। खैर that is a way of protesting. तो इस तरह से जब चीजों की कीमत बढ़ी ना तो लोगों ने क्या किया, प्रोटेस्ट किया। अब देखो लोगों ने प्रोटेस्ट कैसे किया, तो जगह जगह बंद, हड़ताल वगैरह ये सारी चीजें ऑर्गेनाइज की गई। अब गवर्नमेंट को क्या लगा पता है, गवर्नमेंट ने यहां पे समझने में गलती कर दी है। कैसे कि लोग जो बंद हड़ताल वगैरह ऑर्गेनाइज करे तो लोग सच में क्या थे, पीड़ित थे, लोग सच में परेशान थे। गवर्नमेंट को ऐसा लगा है तो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, लोग जो है, लोगों को क्या नहीं है, घर में काम नहीं तो बैठ के हड़ताल वड़ताल करने लगे। लोग सच में जब परेशान होते हैं तभी रोडों पे उतरते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट ने उस चीज़ को वैसे इंटरप्रेट नहीं किया, गवर्नमेंट ने सिर्फ इस चीज़ को लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम समझा और गवर्नमेंट ने भी फिर स्ट्रिक्टली डील किया। तो जो लोग रोड पे आते थे उनको वापस, उनको बोलते थे चलो रोड पे अच्छा, मतलब घर में अच्छा नहीं लग रहा रोड पे आया चलो जेल में बिठा देते हैं। तो अरेस्ट वगैरह और उसको आयरन रूल की, मतलब आयरन हैंड से क्या क्या डील किया गया, ऐसे डील किया गया कि हाँ लोग अगर बंद और हड़ताल ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो वो लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्ब कर रहे हैं, उनकी कोई जेन्युइन प्रॉब्लम नहीं है। गवर्नमेंट ने क्या है सिंपैथी नहीं दिखाई। तो ये सारे, ये क्या है, ये जो बैकग्राउंड डेवलप हो रहा है ना, ये कहीं ना कहीं ये सारी चीजें क्या करेगी, जनरल इलेक्शन जो होने वाले हैं उसको शेप देने वाले हैं। तो टॉपिक एक बार फिर से मैं आपको याद दिला दूं, क्या पढ़ रहे हैं हम, फोर्थ जनरल इलेक्शन 1967 में जो जनरल इलेक्शन होगा तो उसका कंटेक्स्ट क्या है, किस स्थिति में वो चुनाव हुए थे, इकोनॉमिक सिचुएशन, गवर्नमेंट का रवैया जो था उस समय पे डिक्टेटरशिप की तरफ जा रहा था, या फिर कह सकते हैं कि गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट ज्यादा हो रही थी उस समय पे। फिर क्या थी, communist and socialist party launch struggles for greater equality. अब क्या देखो, जब आपको भूख लगी और कोई आपको खाना देने की बात करेगा तो आपको उससे अच्छा इंसान और कोई नहीं लगेगा दुनिया में, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि आप जैसे देखेंगे तो कांग्रेस जो है इकोनॉमिक सिचुएशंस को नहीं सुधार पा रही थी, इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज बढ़ रही थी देश में, लोगों के पास पैसा नहीं था, जिसके पास था उसके पास बहुत था। तो इस तरह से क्या है सिचुएशन जब बिगड़ रही थी ना, तो जो कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट पार्टीज हैं जो प्रो पुअर होने की बात करती है, जो किस चीज की बात करती है कि नहीं हमारा एजेंडा ये है कि हम गरीबों की मदद करें, इक्वालिटी को इंश्योर करें, तो लोगों को ये पार्टीज पसंद आएगी। तो दिखती बात है उसका रिफ्लेक्शन आपको कहां देखने को मिलेगा, 1967 के इलेक्शन में देखने को मिलेगा। मैं आपको भी बैकग्राउंड बता रहा हूं। This period also witness some of the worst Hindu Muslim riots since independence. तो यहाँ पे जैसे जबलपुर में दंगे हुए थे, ठीक है, 1967 में हुए थे I guess, 1967 Madhya Pradesh Jabalpur में दंगे होते हैं, ठीक है। अब क्या है, तो ये टाइम पीरियड पे आप देखोगे तो कम्युनल हार्मनी भी क्या हो गई, डिसरप्ट हो गई थी। इनफैक्ट आप देखोगे तो एक कम्युनिस्ट पार्टी सोशलिस्ट पार्टी जो है, तो कम्युनिस्ट पार्टी में स्प्लिट तो 64 में ही आ गया था, सीपीआई और सीपीआई एम। अब वो सीपीआई एम में से भी क्या है, मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट नक्सल मूवमेंट जो है ना वो निकल के आता है, ठीक है। नक्सलिज्म का आ जाना, तो आर्म्ड स्ट्रगल जो है किसने, पीजेंट्स वगैरह ने लॉन्च कर दिए। तो और ये सारी चीजें आप आगे पढ़ोगे और चैप्टर में, ये जो ये वाले डेवलपमेंट्स बता रहा हूं ना मैं, तो ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो डेवलप हुआ, इस पूरे के पूरे सिनेरियो में आपको क्या देखने को मिला, इस पूरे के पूरे सिनेरियो में 67 के जनरल इलेक्शन जो है, ठीक है, लोकसभा चुनाव जो है, फोर्थ जनरल इलेक्शन होना थे। कंटेक्स्ट समझ में आया कि क्या स्थिति थी। इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम पढ़ेंगे नॉन कांग्रेसिज्म के बारे में। नॉन कांग्रेसिज्म, देखिए नॉन कांग्रेस आईइज्म, आईइज्म जब लग जाता है तो क्या बन जाती है, आइडियोलॉजी। अब आपको चीजों को कनेक्ट करना है। पिछले Video में हमने क्या पढ़ा, पिछले Video में हमने देखा कि जो फोर्थ जनरल इलेक्शन होना थे कब, 1967 में, उसके उसके पीछे कंटेक्स्ट क्या था, मतलब किस तरह का बैकग्राउंड बना हुआ था, कंट्री में क्या सिचुएशन थी, और जो सिचुएशन थी कहीं ना कहीं वो सिचुएशन क्या करने वाली है, वो सिचुएशन कांग्रेस के रिजल्ट को, परफॉर्मेंस को इन्फ्लुएंस करने वाली थी फॉर श्योर।
ठीक है, अब अगर हम यहाँ पे चीजों को आगे बढ़ाते हैं तो situation during 1967 was not isolated from party politics. अब जो इकोनॉमिक सिचुएशन थी, जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी, it was not isolated from party politics. मतलब दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो भी देख रही थी ना कि ये कांग्रेस की जो स्थिति है वो स्थिति क्या है, बहुत नाजुक है इस समय पे 67 के इलेक्शन के टाइम पीरियड में। ठीक, इंटरनल कंफ्लिक्ट्स भी थे, जैसे हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया कि वो जो पॉलिटिकल सक्सेशन हो रहा था तो जवाहरलाल नेहरू से लाल बहादुर शास्त्री तक तो बहुत आसानी से पॉलिटिकल सक्सेशन हुआ, लेकिन जब लाल बहादुर शास्त्री से इंदिरा गांधी के पास में पावर आई ना, तो उसके चलते क्या है कि कांग्रेस में एक सेक्शन ऐसा भी था जो ये चाहता नहीं था। कौन? मोरारजी देसाई वाला सेक्शन जो था, तो वो नहीं चाहते थे कि इंदिरा गांधी के पास पावर जाए, वो चाहते थे उनके पास आए। ठीक है, तो इस तरह से पार्टी के अंदर भी इंटरनल कंफ्लिक्ट्स थे और उसके बाहर अगर देखोगे पार्टी के बाहर मतलब देश में जो स्थिति थी वो भी पार्टी के अगेंस्ट में थी, प्रोटेस्ट, हड़ताल, बंद वगैरह ये सब कुछ था। ठीक है, तो जो सिचुएशन थी 1967 के टाइम पीरियड में, it was not isolated from party politics. तो जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज उस समय देश में थी उन्होंने ये देखा, मैंने क्या बताया, पावर is like seesaw, तो एक पॉलिटिकल पार्टी अगर नीचे जा रही है तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को साफ दिख रहा था कि इधर से क्या है वो ऊपर आ सकती है। ठीक है, तो पावर उस तरह से क्या है सीसॉ की तरह काम करता है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को समझ में आ रहा था। जो अपोजिशन पार्टी अभी तक कांग्रेस की छत्रछाया के कारण क्या है बढ़ी नहीं पा रही थी, तो उन्हें लगा कि अभी जो कांग्रेस की कटिंग हुई है इसमें क्या है हमें सनलाइट मिल सकती है, हम ग्रो हो सकते हैं। ठीक है, तो therefore opposition parties were in forefront of organising public protest and pressurising the government. And this is the point to be noted. यहीं से आपके टॉपिक पे क्वेश्चन बनता है, what is non Congressism. Non Congressism क्या है, सीधा क्वेश्चन ऐसा आता है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज थी, ठीक है, अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज मतलब सारी non Congress parties irrespective of their left and right orientation, मतलब वो, वो पॉलिटिकल पार्टी लेफ्टिस्ट है, अगर मान लो जैसे क्या है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हो गया, सोशलिस्ट पार्टी हो गया, वो पार्टी लेफ्टिस्ट है, ठीक है, स्वतंत्र पार्टी हो गया, वो पार्टी राइटिस्ट है, लेकिन अब वो चाहे लेफ्ट हो राइट हो, अपने आइडियोलॉजिकल बैकग्राउंड को एक तरफ चूल्हे में रखते हुए वो साथ में आती है सॉरी सारी पॉलिटिकल पार्टीज जितनी भी नॉन कांग्रेस पार्टीज है, तो when all the non Congress party in the country came together irrespective of their ideological orientation, whether it is left or right, to defeat or to counter the Congress party, that system is known as non-Congressism. ठीक है, तो आईइज्म लगा मतलब आइडियोलॉजी है, तो इसको आइडियोलॉजी के सेंस में ऐसे समझो आप कि जब जितनी भी नॉन कांग्रेस पार्टीज थी एक ही विचारधारा पे आ गई कि हमारा लक्ष्य होना चाहिए कि हम क्या करें, कांग्रेस को हराएं। ठीक है, और कांग्रेस को कब हरा पाएंगे, जब उन्हें दिखेगा कि कांग्रेस हार सकती है। कब हार सकती है, 67 के चुनाव दिख रहे थे उन्हें। ठीक है, तो वो नॉन कांग्रेसिज्म है। आगे समझ में, बहुत सिंपल था। ठीक है, तो parties oppose to the Congress realised, ठीक, that the division of their votes kept the Congress in power. अब जब हमने era of one party dominance वाला चैप्टर पढ़ा था तब वहां पे एक पॉइंट मैंने बताया था, पता नहीं कितने लोगों को यहां आते आते ध्यान है।
कि जो कांग्रेस सर्वाइव कर गई या फिर कांग्रेस ने अपना डोमिनेंस एस्टैब्लिश किया था ना, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं कांग्रेस की पॉपुलैरिटी जो उसने इन्हें, मतलब लेजिटिमेसी इनहेरिट करी थी, वो सारे फैक्टर्स तो थे ही थे। साथ ही साथ एक फैक्टर ये भी था कि अपोजिशन जो है ना, अपोजिशन क्या है, बिखरा हुआ था कि ये एक लेफ्ट में भाग रहा है, एक राइट में भाग रहा है। तो जो कुछ मिले जुले लोग कांग्रेस के अगेंस्ट में अगर वोट भी करते थे तो उनके वोट भी ना अलग अलग अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में बट जाते थे। तो अपोजिशन पार्टी को बाद में समझ में आया, 10-15 साल बाद में समझ में आया कि parties oppose to the Congress realised that the division of their votes kept the Congress in power, मतलब उनके वोट्स बट जाते थे, ठीक है, उसी कारण से कांग्रेस पावर में रह जाती थी। तो उसके चलते क्या है, दस parties that were entirely different and disparate in their programme, disparate in their programs and ideology got together to form anti anti Congress fronts, ठीक है। अब क्या होता है, तो ये चीज जब समझ में आई कि हमारे वोट जो है डिवाइड हो जा रहे हैं, इसी कारण कांग्रेस पावर में आ रही है, तो जो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज हैं एंटायरली डिफरेंट एंड डिस्परेट, मतलब क्या है कि जो अलग है आइडियोलॉजिकल ओरिएंटेशन में वो भी साथ में आए। तो जैसे अगर आप देखेंगे तो आपको आपको ये कहानी बचपन से सुनाई गई होगी, ठीक है, और ये कहानी की सिग्निफिकेंस आप समझो क्या है कि दादाजी बोलते हैं कि एक लकड़ी तोड़ो, सारे बच्चे तोड़ देते हैं, फिर वो सारी लकड़ियां इकट्ठी करके देते बोलते हैं आप तोड़ो तो अब नहीं टूटती है। तो उस समय की पॉलिटिकल पार्टीज को समझ में आया कि yes strength lies in unity, united रहेंगे तो शायद हम क्या कर पाएंगे कि कांग्रेस के अगेंस्ट में क्या कर पाएंगे, एक कोलिजन बना पाएंगे, ठीक है। तो they felt that the inexperience of Indira Gandhi and the internal factionalism, internal factionalism समझ रहे हो, ठीक है। तो इंटरनल फैक्शनलिज्म मतलब क्या है कि देखो फैक्शनलिज्म जो था कांग्रेस के अंदर पहले से था, लेकिन उस फैक्शन को पहले क्या है, जो अलग अलग ग्रुप्स थे उनको अकोमोडेट करके रखा जाता था। अब ये जो 67 आते आते इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड आते आते जो फैक्शनल ग्रुप्स थे, अलग अलग आइडियोलॉजी वाले ग्रुप थे, वो कांग्रेस से दूर भागेंगे। और मोरारजी देसाई और इंदिरा गांधी के बीच में वो स्प्लिट जो है वो आपको क्लियरली विजिबल था। कहां, 66 में जब जो पार्टी के इंटरनल इलेक्शंस होना था, ये तय करना था कि लाल बहादुर शास्त्री के बाद अब प्राइम मिनिस्टर कौन बनेंगे, ठीक है। तो अपोजिशन ने क्या देखा, उन्होंने सोचा कि लोहा गर्म है, हथौड़ी मार दी जाए। कहानी समझ में आ रही है ना, कंटेक्स्ट की नॉन कांग्रेसिज्म क्या है कि अपोजिशन का एक साथ आना, सारी नॉन कांग्रेस पार्टीज का irrespective of their ideological tiltation they came together to defeat Congress, वो नॉन कांग्रेसिज्म था। लेकिन नॉन कांग्रेसिज्म के पीछे का बैकग्राउंड समझ में आया कि पॉलिटिकल पार्टीज को अब समझ में आ रहा था कि हाँ कांग्रेस को हराना है तो हमें एक साथ आना होगा, कांग्रेस को हराना तो हमें है एक साथ आना, इस तरह का कुछ नारा रहा होगा, मतलब था नहीं, मैं तो बना रहा हूं, ठीक। तो ये सारी चीजें नहीं, they felt that the inexperience, उन्हें ऐसा भी लगा कि अभी कैंडिडेट कमजोर है, ठीक है। इंदिरा गांधी को उन्होंने समझा कि कैंडिडेट कमजोर है, इंटरनल फैक्शनलिज्म जो है within the Congress provided them an opportunity to topple the Congress, और उन्हें लगा कि इस स्थिति में हम कांग्रेस को क्या कर सकते हैं, टॉपल कर सकते हैं, 67 के चुनाव में हम जीत हासिल कर सकते हैं। मिली क्या जीत? नहीं, 67 में भी आएगी कांग्रेस ही, ठीक है, 67 में भी कांग्रेस आती है, लेकिन बहुत सारे स्टेट लेवल पे आपको वो रिफ्लेक्शन देखने को मिला कि स्टेट लेवल पे कांग्रेस पार्टी जो है वो गिर जाती है, ठीक है, खास करके जैसे डीएमके वगैरह के बारे में पढ़ेंगे हम आगे आगे अगले वीडियो में, ठीक। और फिर क्या होता है, नेशनल लेवल पे भी जो कांग्रेस की मेजोरिटी रहती है ना वो बहुत कम होती है, मतलब जिस तरह से प्रचंड बहुमत रहती थी, 300 350 सीट से ज्यादा था 1962 के चुनाव में, मतलब जो थर्ड जनरल इलेक्शन हुए थे ना, तो थर्ड जनरल इलेक्शन में जो कांग्रेस की सीट्स थी तो I guess 350 plus थी, ठीक है, 350 प्लस थी। लेकिन जो फोर्थ जनरल इलेक्शन होंगे, नेशनल लेवल पे बात कर रहा हूं मैं, तो लोकसभा में जो कांग्रेस की सीट आएगी ना, ये 280 के आसपास आएगी, कुछ 282 थी I guess, ठीक। तो इस तरह से क्या है कि आप देख रहे हो कितना शार्प डिक्लाइन हुआ है, इतनी सीट्स मतलब किसी दूसरी पार्टी को गई है। तो स्वतंत्र पार्टी, उसके बाद में जनसंघ पार्टी हो गया, कम्युनिस्ट पार्टी हो गया, इन सब की पार्टी के सीट्स बड़े थे, ठीक। खैर ये इलेक्टोरल वर्डिक्ट वाला टॉपिक है आगे, तब उसमें और पढ़ेंगे। बाकी कहानी समझ में आ रही। तो नॉन कांग्रेसिज्म क्या था, तो कांग्रेस पार्टी, नॉन कांग्रेस पार्टीज का एक साथ आना कांग्रेस के अगेंस्ट में, और वो एक साथ क्यों आए, क्योंकि उन्हें दिख रही थी पॉसिबिलिटी कि वो जीत सकते हैं। तो the socialist leader Ram Manohar Lohia, कुछ ध्यान आया, कांग्रेस सोशलिस्ट गवर्नमेंट जो मतलब जो सोशलिस्ट पार्टी थी, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, उसका बनना जब कांग्रेस के अंदर ही अकोमोडेटिव था कांग्रेस बहुत ज्यादा, लेकिन 48 में जब कांग्रेस ने कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करते हुए क्या बोल दिया कि आप दो पार्टी की मेंबरशिप नहीं ले सकते हो, तो वो सोशलिस्ट पार्टी जो है बाहर आ गई थी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से, ठीक है। 48 में स्प्लिट हुआ था ना, तो वो जो फाउंडिंग लीडर्स वगैरह थे उनमें एक राम मनोहर लोहिया भी थे। अब देखो क्या होता है, तो इस टाइम पीरियड तक राम मनोहर लोहिया जो है, तो the socialist leader Ram Manohar Lohia gave his strategy the name non Congressism. अब देखो एक एक शब्द जो आता है ना ये इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब जैसे नॉन नॉन कांग्रेसिज्म हो गया, तो नेट वगैरह का जो एग्जाम देते हैं आप Political Science के स्टूडेंट्स, अगर कोई ये भी वीडियो देख रहा है नॉन Political Science 12th के अलावा जो बच्चा है, ठीक है, जो नेट वेट का एग्जाम देना चाह रहा है, जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी करें, आप भी ध्यान रखो इन चीजों को कि नॉन कांग्रेसिज्म टर्म जो है किसने कॉइन किया था, किसका आइडिया था, तो राम मनोहर लोहिया हो गए। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं अधिकतर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि जो नॉन कांग्रेस लीडर थे एक राम मनोहर लोहिया, ठीक, तो उन्होंने एक वर्ड कॉइन किया उस समय पे नॉन कांग्रेसिज्म, जो हम पढ़ रहे हैं टॉपिक, ठीक। He also produce the theoretical argument in its defence, और उन्होंने बताया भी कि नॉन कांग्रेसिज्म सही क्यों है। उन्होंने ये कहा कि Congress rule was undemocratic and oppose to the interest of ordinary poor people, ठीक। उस समय का आम आदमी जो था उसका आमरस बन चुका था उस समय तक, क्यों? क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई थी, गरीबी थी, खाने को नहीं मिल रहा था, ये सारी समस्याएं थी। तो अपने इस आइडिया को, नॉन कांग्रेसिज्म, वो जो कोलिजन बनाने का प्रयास चल रहा था कांग्रेस को टॉपल करने का, उस आइडिया को क्या शब्द दिया गया, नॉन कांग्रेसिज्म, और उसके पीछे थ्योरेटिकल बेस भी, आर्ग्यूमेंट भी दिया गया, मतलब थ्योरी से सपोर्ट भी करा कि कांग्रेस अत्याचारी दुराचारी थी, ठीक है, और मतलब ऐसा आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं वो, तो Congress was undemocratic and oppose to the interest of ordinary people, therefore the coming together of non Congress party was necessary for reclaiming democracy for the people. और उन्होंने कहा कि ये जो अनडेमोक्रेटिक तरीके से कांग्रेस काम कर रही है कि लोगों का ध्यान नहीं रख लिए, इसके लिए क्या है, सारे नॉन कांग्रेस पार्टीज का आना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि डेमोक्रेसी जो है लोगों को फिर से मिल सके। और डेमोक्रेसी को इक्वेट किया जाता था प्रॉस्पेरिटी के साथ, तो वो आइडिया जो है, वो थ्योरेटिकल बेस जो है नॉन कांग्रेसिज्म का राम मनोहर लोहिया ने दिया। आया समझ में नॉन कांग्रेसिज्म क्या है, ठीक। तो राम मनोहर लोहिया के बारे में अब थोड़ा सा और पढ़ते चलो यहाँ पे, क्योंकि वो भी दिया है। तो socialist leader and thinker, freedom fighter and among the founder of Congress Socialist Party, Congress Socialist Party बनाई गई थी। 48 में स्प्लिट होता है, तो आफ्टर the split In the parent party the leader of socialist party and later Samyukt socialist party. तो ये हमने जब सोशलिस्ट पार्टी पढ़ा था तब मैंने आपको ये सब बताया था, सोशलिस्ट पार्टी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, और उसमें से भी फिर क्या स्प्लिट, वो सारी चीजें, ठीक है। मेंबर ऑफ लोकसभा फ्रॉम 1963-67, तो 63 से 67 तक ये मेंबर ऑफ लोकसभा रहे, 67 में इनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। Founder editor of Mankind and Jang, known for Jan, ठीक है, known for original contribution to a non European socialist theory. अब देखो सोशलिस्ट थ्योरी जो है ना, सोशलिज्म को क्या माना जाता है कि सोशलिज्म ओरिजिनेटेड इन यूरोप, ठीक है, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, ये आइडिया सब यूरोप में ओरिजिनेट हुए। लेकिन अब क्या है, इंडिया में भी सोशलिज्म की बात की जा रही है, we are a non European country. तो नॉन यूरोप, अब क्या था, हर चीज, हर जो थ्योरी रहती है ना, हर जो आइडियाज रहते हैं, जब आप ग्रेजुएशन में जाएंगे थ्योरी का पेपर पढ़ेंगे, जब आप आइडियोलॉजीज को पढ़ेंगे, तब आपको और चीजें क्लियर होगी, मेरी बातें याद आएंगी कि यहां पे क्या लिखा है कि नॉन यूरोपियन सोशलिस्ट थ्योरी लिख रहे हैं वो। तो जो सोशलिज्म है वो एक यूरोपियन आइडिया था, लेकिन जब उसको नॉन यूरोपियन वर्ल्ड ने अडॉप्ट किया तो नॉन यूरोपियन वर्ल्ड की अपनी समस्याएं थी, अपने लेवल पे नॉन यूरोपियन वर्ल्ड अडॉप्ट करेगा, ठीक है। तो वो जो नॉन यूरोपियन सोशलिस्ट थ्योरी है, जैसे इन्होंने सप्त क्रांति का मॉडल दिया था, इन्होंने बताया था कि किस तरह की इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, तो वो सप्त क्रांति का जो मॉडल दिया था, तो वो इस तरह से क्या है, नॉन यूरोपियन सोशलिस्ट थ्योरी जो डेवलप हुई है, ठीक है, जिसमें हम क्या है, जिसमें हम सिर्फ इकोनॉमिक रिसोर्सेज की इक्वालिटी की बात नहीं करते हैं, हम जिसमें बात करते हैं कि कास्ट सिस्टम में भी इक्वालिटी आना चाहिए। तो ऐसे आइडियाज को इमर्ज होने में जो ओरिजिनल कंट्रीब्यूशन था, तो one of the original contribution was of Ram Manohar Lohia. As a political leader, best known for sharp attack, uh, attacks on Nehru, uh, strategy of non-Congressism, advocacy of reservation of backward caste and opposition of English. इन सारी चीजों की बात राम मनोहर लोहिया ने करी है, जो हमने डिस्कस करी इस वीडियो में। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इलेक्टोरल वर्डिक्ट। टॉपिक का कंटेक्स्ट समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और समझने लायक चीज है। अभी तक हमने क्या देखा कि जो फोर्थ जनरल इलेक्शन होना था 67 में, वो चुनौतियों से भरा हुआ था। कैसे? महंगाई थी, इंदिरा गांधी की लीडरशिप जो थी तो वो कह सकते हैं कि सर्वसहमति से नहीं थी, एक तरह से कह सकते हैं कि पार्टी के अंदर ही क्या स्प्लिट देखने को मिल रहा था कि मोरारजी देसाई जो थे तो वो चाह रहे थे कि वो प्राइम मिनिस्टर बने, लेकिन जो पार्टी के इंटरनल इलेक्शन हुए उसमें इंदिरा गांधी को चूज कर लिया जाता, पार्टी के सीनियर लीडर्स के अपने कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट थे, ठीक है। कंट्री में आप कम्युनल राइट्स देखेंगे, लोग महंगाई से परेशान थे। ये सारी स्थिति जो थी तो कहीं ना कहीं क्या कर रही थी, कांग्रेस की पोजीशन को कमजोर कर रही थी फोर्थ जनरल इलेक्शन में, ठीक है। ये बैकग्राउंड है, हम डिस्कस कर चुके हैं। अब यहां पे गरीबी में आटा गीला और कैसे होता है, ठीक है। तो अगर आप चीजों को समझेंगे तो कांग्रेस के अंदर से, ठीक है, जो कांग्रेस पार्टी थी, कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर ऐसे फैक्टर्स थे जो कांग्रेस के अगेंस्ट में काम करने वाले थे, और कांग्रेस पार्टी के बाहर के अगर फैक्टर्स को देखोगे आप, ठीक है, कांग्रेस पार्टी के बाहर के फैक्टर मतलब क्या है कि जो अपोजिशन था ना,
तो 67 आते आते, फोर्थ जनरल इलेक्शन आते आते अपोजिशन को भी ये समझ में आ गया था कि अभी मौका है चौका मारने का। कैसे? तो अपोजिशन को लग रहा था कि हाँ इंदिरा गांधी जो है पॉलिटिकली इनएक्सपीरियंस्ड है, फिर अगली चीज पार्टी के अंदर कंफ्लिक्ट है, पार्टी के अंदर कंफ्लिक्ट के बाद बाद में क्या देखोगे देश की स्थिति ऐसी कि हम क्या कर सकते हैं, जो मासेस है उन्हें अपना सपोर्ट बेस बना सकते हैं। तो जो स्वतंत्र पार्टी हो गई, जनसंघ हो गया, ठीक है, सोशलिस्ट पार्टी हो गई, तो इस तरह से क्या है, इस तरह से आप देखोगे तो अलग अलग पार्टी जो है वो क्या कर रही थी, अपना बेस जो है वो बढ़ाने में लगी हुई थी, अपना बेस बढ़ाने में लगी हुई थी। तो 67 के जो चुनाव थे ना, वो क्या है पता है, वो एक वाटरशेड इवेंट रहा है। आप आज तो अभी क्लास 12th में और पढ़ रहे हो, लेकिन आप जब ग्रेजुएशन में पढ़ोगे सारी चीजों को, तो जब हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं इंडियन पॉलिटिक्स को, तो इंडियन पॉलिटिक्स को एनालाइज करने के लिए 67 जो है, ठीक है, एक बेंचमार्क होता है, पता है, 67 एक बेंचमार्क होता है, वो मल्टीपल सेंस में बेंचमार्क होता है। रीजनलिज्म की बात कर लो आप, फेडरलिज्म की बात कर लो आप, पॉलिटिक्स की बात कर, मतलब आप बोल रहे सर रीजनलिज्म फेडरलिज्म कहां से आ गया, लेकिन हर चीज इंटरलिंक्ड रहती है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि 67 के चुनाव जो है, 67 के चुनाव, और इसे ऐसे भी याद रख लो कि ब्रेकडाउन ऑफ कांग्रेस, इसे क्या एक बेंचमार्क मान के जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पहले तक इंडियन पॉलिटिक्स, इंडियन सिनेरियो कुछ और था, इसके बाद में इंडियन पॉलिटिक्स, इंडियन सिनेरियो कुछ और था, ठीक है। तो 67 का जो फोर्थ जनरल इलेक्शन होना है उसका इलेक्शन हो गए हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे आपके एग्जाम हो जाते हैं, रिजल्ट आने वाले रहते हैं, ठीक है, तो उसी तरह से इलेक्शन हो गए हैं, अब इलेक्टोरल वर्डिक्ट आने वाला है, मतलब चुनाव के परिणाम आने वाले हैं, जो कि इंटरेस्टिंग थे। देखो क्या है, तो the fourth general elections to the Lok Sabha and state assemblies were held in February 1967, ठीक है। और मैंने आपको ये चीज भी पहले बताई कि पहले क्या होता था, 52 में जैसे चुनाव हुए तो चुनाव साथ में चलते थे, साथ में मतलब कि लोकसभा के चुनाव भी एक साथ और जो लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव होते थे, जनरल इलेक्शन और स्टेट असेंबली के इलेक्शन, दोनों के चुनाव एक साथ होते थे। इनफैक्ट फोर्थ जनरल इलेक्शन ही लास्ट टाइम वो इलेक्शन थे जब स्टेट में इलेक्शन और नेशनल लेवल पे इलेक्शन एक साथ हुए। इसके बाद से स्टेट के इलेक्शंस आगे पीछे होने लगे। ऐसा क्यों सर? तो अभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि इस चुनाव के बाद में कहीं पे स्टेट गवर्नमेंट जो बनी तो पांच साल पूरा चल ही नहीं पाई है, तो बीच बीच में चुनाव होते रहे, तो फिर क्या वो पूरी सेटिंग बिगड़ गई है, ठीक है। आगे क्लैरिटी मिलेगी आपको, डिफेक्शन के कारण बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट जो थी ना, तो अपना पांच साल का जो टर्म पीरियड था वो कंप्लीट नहीं कर पाई। इसी कारण से क्या है कि गैप्स आने लगे, ऐसे कि कोई चुनाव अभी हो रहे हैं, जैसे आप देखते हैं ना स्टेट असेंबली कैसे होते हैं कि हर साल कहीं ना कहीं कुछ स्टेट्स में चुनाव हो रहे होते हैं। तो पहले यूनिफॉर्मिटी थी कि हर पांच साल में लोकसभा भी अपना टर्म कंप्लीट करती थी और स्टेट असेंबलीज भी अपना टर्म कंप्लीट करती थी। लेकिन 67 के चुनाव के बाद जो स्टेट असेंबलीज में गवर्नमेंट बनी तो वो गवर्नमेंट अपना पांच साल का टर्म पूरा ही नहीं कर पाती थी, बीच में ही क्या हो जाती थी, डिसॉल्व हो जाती थी। बीच में ही आप देखोगे तो बहुत सारे जो आ, कह सकते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की जो गवर्नमेंट थी उन्हें हटाया गया, खुद हटाई हट गई, डिफेक्शन बहुत ज्यादा होता था। तो उस कारण से फिर क्या है, वो जो तालमेल बन नहीं पाया। तो अब आप देखते हो आगे पीछे इलेक्शन होते हैं कि कंट्री में हर साल कहीं ना कहीं स्टेट लेजिस्लेटिव इलेक्शन होते हैं, ठीक है। खैर, तो ये फोर्थ जनरल इलेक्शन जो था, ठीक है, फोर्थ जनरल इलेक्शन में लोकसभा में भी और स्टेट असेंबलीज में भी
दोनों ही जगह देखने वाली चीज थी, क्योंकि अब जो है क्या हो रहा है कि आप देख रहे हो तो कांग्रेस का जो हेजिमनी थी ना, कांग्रेस की जो डोमिनेंस थी वो कम होती हुई दिख रही थी। क्लियर? कारण तो बैकग्राउंड हमने आपको बता दिया, first election of Congress without Nehru. तो आप जैसे देखेंगे जवाहरलाल नेहरू की डेथ 64 में हो गई थी, 64 के बाद 67 में अब जो चुनाव होना था तो उसमें पहले क्या था, कांग्रेस के पास में चेहरा था, उस चेहरे से चुनाव लड़ते थे वो, ठीक है। अब लेकिन वो चेहरा सर्वसहमति वाला नहीं था, ठीक है। इंदिरा गांधी को सब नहीं जानते थे, इंदिरा गांधी को सब नहीं जानते थे, इनफैक्ट पार्टी के ही सारे लोग नहीं चाहते थे कि इंदिरा गांधी जीते, ठीक है। पॉपुलर डिस्कंटेंट, और फिर मैंने क्या बताया कि स्थिति जो है ना, कंटेक्स्ट जो था 67 का इलेक्शन का, जो हमने next to previous to previous video पढ़ा है, तो उसमें हमने क्या देखा था कि इस बार कंटेक्स्ट ऐसा था कि लोग नाखुश थे रूलिंग गवर्नमेंट के साथ, महँगाई, वॉर, ये वो सारी समस्याएँ, ठीक। साथ ही साथ polarisation of political forces, political forces का पोलराइजेशन मतलब क्या है कि अब जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं तो जो विपक्ष था वो विपक्ष भी अब कमजोर नहीं था, उसने भी क्या है नॉन कांग्रेसिज्म की जो स्ट्रेटेजी हमने पिछले वीडियो में पढ़ी तो उस हिसाब से अपने आप को तैयार कर लिया था, ठीक है। ये क्या था, पूरा बैकग्राउंड तैयार हुआ था। अब जो इलेक्टोरल वर्डिक्ट आता ना उसको पॉलिटिकल अर्थक्वेक कहा जाता है स्कॉलर्स के द्वारा, ठीक है, थ्योरिस्ट के द्वारा उसे पॉलिटिकल अर्थक्वेक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जज्बात पलट गए सब एक साथ, ठीक है, एक ही समय में क्या हुआ, चीजें बदल गई बहुत ज्यादा। कैसे? तो the Congress did manage to get a majority in Lok Sabha but with its lowest tally of seats and shares of votes since 1952 and this was the point to be considered properly, ठीक है। अब क्या देखो, इस पॉइंट को समझना, आपने अगर देखा है तो चैप्टर वन में मैंने आपको बताया था first general election, second general election, third general election, हर समय जो कांग्रेस का ग्राफ रहता था ना वो 300 प्लस होता था। मेजोरिटी की बात की जाए तो हर समय 300 से ज्यादा सीट लेती थी, थ्री फोर्थ सीट तक कांग्रेस क्या करती थी, अचीव करती थी जनरल इलेक्शंस में। लेकिन जो 67 का फोर्थ जनरल इलेक्शन हुआ ना, तो फोर्थ जनरल इलेक्शन में कांग्रेस की ही गवर्नमेंट बनती है, सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट कांग्रेस की ही बनी, कांग्रेस हारी नहीं थी। लेकिन क्या होता है कि मेजोरिटी जो है ना, मेजोरिटी तो मिल जाती है लोकसभा में, but with the lowest tally of seats and shares of votes since 1952। 1952 से जो परफॉर्मेंस चला रहा था पहले general election, second general election, third general election में, ठीक है, उसकी अपेक्षाकृत क्या है, बहुत कम सीट्स मिली। बहुत कम कितनी मिली, तो जैसे आप देखोगे 520 सीट्स में से मात्र 283 सीट्स जो थी कांग्रेस को मिली थी, 283, ठीक है। और चाहिए कितना था मेजोरिटी के लिए, तो आप देखेंगे तो 261 I guess, हाँ 261 सीट्स मेजोरिटी के लिए ये मैजिकल फिगर था। तो मैजिकल फिगर से कुछ कुछ ही ज्यादा सीट्स मिली थी। तो ये क्या है कांग्रेस के लिए, ऐसे तो कांग्रेस जीत गई है लेकिन कांग्रेस के लिए हार थी ये। इलेक्टोरल वर्डिक्ट क्लियरली दर्शा रहा था कि कांग्रेस जो है वो कमजोर हो चुकी है, ठीक है। अब देखो कांग्रेस कमजोर हुई वहां तक तो ठीक है, दूसरी पार्टी जो थी स्वतंत्र पार्टी जनसंघ जो थी, तो इनके सबके शेयर बड़े हैं, ठीक है, इनके सबके शेयर्स बड़े हैं। अगर आप देखोगे तो इनका वोट शेयर बड़ा है। कांग्रेस का ही इससे पहले वाला जो जनरल इलेक्शन था 62 में जो इलेक्शन हुए थे थर्ड जनरल इलेक्शन, उसमें कांग्रेस की 350 प्लस सीट्स थी, वो 350 से कितना आ गए, 280 प्लस पे आ गए ये। तो ये कांग्रेस के लिए चिंताजनक मुद्दा था ही था। साथ ही साथ जैसे अगर आप देखोगे, साथ ही साथ देखोगे जो दूसरी पार्टीज थी जो मैंने बताया ना बडिंग स्टेट में थी, कांग्रेस की छत्रछाया के चलते वो कभी ग्रो ही नहीं कर पाई, उन पार्टीज को अब क्या मिला, मौका मिला ऊपर आने का, ठीक है। ये तो जनरल इलेक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है। जो आपको इंपैक्ट देखने को मिलेगा कहां पे, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है। जो स्टेट असेंबलीज थे ना, स्टेट असेंबली में इलेक्शन का जो परिणाम निकल के आया वो तो और भी, अ, कह सकते, कह सकते हैं कि सरप्राइजिंग था। कैसे, तो हाफ, अच्छा हाँ, ये कांग्रेस अभी नेशनल लेवल का ही परफॉर्मेंस देखो तो अभी अगर हम जैसे जनरल इलेक्शन की बात करें तो half the ministers in Indira Gandhi cabinet were defeated. तो जो 66 में इंदिरा गांधी के पास में क्या आई थी, पावर आई थी, मैंने बताया लाल बहादुर शास्त्री की डेथ के बाद में जो पॉलिटिकल सक्सेशन हुआ था, तो इनके जो कैबिनेट में आधे से ज्यादा मिनिस्टर थे ना, बड़े-बड़े दिग्गज नेता जो थे, जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे, जिन्होंने इंदिरा गांधी को क्या किया, एक तरह से, अ, पोजीशन पे लाए थे प्राइम मिनिस्टर वाली, वो तक हार गए। इंदिरा गांधी का आधा कैबिनेट मिनिस्टर्स जो, जो आधे कैबिनेट मिनिस्टर्स थे वो चुनाव हार गए, बताओ, ठीक है। तो इस तरह से कांग्रेस ने मुंह की खाई बहुत बुरी तरह से। The political, uh, stalwarts who lost in their constituencies included Kamaraj in Tamil Nadu. अब के कामराज, ठीक है, के कामराज की अगर हम बात करें तो इन्हें चाणक्य कहा जाता था कांग्रेस का, ठीक है। इन्होंने अपना कह सकते हैं ये अपना चुनाव हार गए, ये अपना चुनाव हार गए। और जैसे देखोगे, देखो पावर, मैंने क्या बताया, power in politics is like seesaw. ये जब तक ऊपर थे तो दूसरी पार्टीज इमर्ज नहीं हो पाती, तमिलनाडु में दबदबा था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, लेकिन जब खुद दिग्गज नेता हार गए, ठीक है, Chanakya of Indian National Congress of at that time हार गए, तो क्या होता है, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज राइज में आएगी, डीएमके, ठीक है। तो डीएमके जो आज आप देख रहे हो ना, स्टालिन की जो पार्टी है डीएमके, तो उसका राइज आपको यहां देखने को मिलेगा। पहली बार ऐसा हो रहा है कि क्या कि कोई non Congress government clear cut majority लाएगी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन में, ठीक। अभी आगे पढ़ेंगे हम उस बारे में। और तो जो बड़े बड़े नेता थे जैसे Kamaraj in Tamil Nadu, S K Patil in Maharashtra, Atulya Ghosh in West Bengal and K B Sahay in Bihar, तो अच्छे अच्छे बड़े बड़े दिग्गज नेता जो है वो हार गए, ठीक है। तो ये सब इंदिरा गांधी के मिनिस्टर में थे लगभग लगभग। तो इंदिरा गांधी का जो आधा कैबिनेट था वो इस तरह से क्या है, 67 के वॉर में हार गया। तो आंधी आई थी जिसने लपेट ले गई इंडियन नेशनल कांग्रेस को। अब स्टेट लेवल पर अगर सिचुएशन देखोगे तो मैंने क्या बताया कि चलो जनरल इलेक्शन में नेशनल लेवल पे तो मेजोरिटी बनाई रखी, नाक पूरी तरह से नहीं कटी, बस कट मार के निकल गई। लेकिन स्टेट लेजिस्लेटिव इलेक्शन में बहुत बुरी स्थिति हुई। क्या, Congress lost majority in as many as 7 states, ठीक है। एक समय पे स्टेट में, सेंटर में क्या है, सभी जगह जो था डोमिनेशन रहता था किसका, कांग्रेस का, 62 तक हम देखें, ठीक है। लेकिन 67 की अगर हम बात करें, 67 में देखो नक्शा बदल गया। नक्शा कैसे बदल गया कि कांग्रेस ने लगभग 7 स्टेट्स में मेजोरिटी खो दी, मतलब चुनाव के परिणाम ही ऐसे आए कि दूसरी पार्टी जो है जीतती हुई दिखी है, दूसरी पार्टी मेजोरिटी में आई। दूसरी पार्टी कौन मेजोरिटी में आई, तो दूसरी पार्टी मेजोरिटी में आई, जैसे अगर हम बात करें कहां पे, जैसे हम उड़ीसा की बात करें तो यहाँ पे जनसंघ शायद मेजोरिटी में आया। दिल्ली, दिल्ली में 7 सीटों में से एक सीट जो है बस किसके पास आई थी, कांग्रेस के पास आई थी। आ, हाँ, मतलब एग्जैक्ट नंबर मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन दिल्ली में एक ही सीट मिली थी कांग्रेस को, इतना तय है। तो जो लेजिस्लेटिव इलेक्शन होते हैं, अभी स्टेट नहीं था, लेकिन यहाँ पे क्या है, जैसे अगर आप देखोगे तो दिल्ली यूनियन टेरिटरी होने के साथ में क्या लेजिस्लेटिव इलेक्शन भी होते हैं यहाँ पे। तो यहाँ के जो लेजिस्लेटिव असेंबली थी तो उसमें मात्र एक सीट मिली जनसंघ को, यहाँ पे क्या है, जनसंघ को अच्छी सीट्स मिल गई। तो इस तरह से आप जैसे देखेंगे ना तो कांग्रेस जो है, कांग्रेस ने क्लियर कट मेजोरिटी सात स्टेट्स में खो दी। In two other states defections prevented it forming the government. अब जैसे उत्तर प्रदेश की अगर बात करें, उत्तर प्रदेश में क्या है, उत्तर प्रदेश में चौधरी चरण सिंह जो है ना, तो वो क्या करते हैं, वो एक तरह से कांग्रेस से अपना सपोर्ट हटा लेते हैं। डिफेक्शन, डिफेक्शन का जो कह सकते हैं, डिफेक्शन का जो बीज है ना वो यहां मिलेगा आपको। मैं अब कह रहा हूं ना कि 67 का इलेक्शन जो है वो क्या है, वाटरशेड इवेंट रहा है इंडियन पॉलिटिक्स में। क्यों? क्योंकि आप जैसे जैसे आप देखोगे तो आप क्या है कि 67 के चुनाव के बाद में बहुत सारे स्टेट्स में रेड रेड जो दिख रहा है, यहां नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनेगी। अब नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनेगी लेकिन सेंटर में कौन है, कांग्रेस है। तो कांग्रेस इन नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट्स के साथ कैसे रिएक्ट करेगी, मतलब उतने पीसफुल कोऑर्डिनेटेड वे में अब यहां इन राज्यों में सरकार नहीं चलना है। तो जो फेडरलिज्म की बात आ रही है वो फेडरलिज्म क्या होता जाएगा, अब आपको यूनिटरी दिखता जाएगा। 67 के पहले तक फेडरलिज्म बहुत कोऑपरेटिव लगता था, तो वो मैं बता रहा हूं आपको कि 67 का जनरल इलेक्शन Political Science के स्टूडेंट्स के हिसाब से एक वाटरशेड इवेंट होता है, जिसके आगे और पीछे अगर आप देखोगे तो बहुत कुछ बदल जाता है। ठीक है, तो स्टेट लेवल पर अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें, इलेक्टोरल वर्डिक्ट की बात करें, तो कांग्रेस ने सात स्टेट्स में तो क्लियर मेजोरिटी खो दी थी, राजस्थान में खो दी, पंजाब में खो दी, यहां मेजोरिटी खो दी, मेजोरिटी सीट्स नहीं अचीव कर पाई। दो स्टेट्स में, जैसे उत्तर प्रदेश था मैंने बताया, तो यहां पे क्या है कि सरकार तो बनाई थी लेकिन वो सरकार गिर जाती है उनकी। ठीक है, तो इस तरह से दीज नाइन स्टेट्स वर, तो सात और दो, ठीक है, तो these nine states were the Congress lost power were spread across the country. और ये जो नौ स्टेट जोड़ के अगर हम बताएं तो ये नौ स्टेट्स इस तरह से नौ स्टेट्स फैले हुए थे जहां पे कांग्रेस ने क्लियर कट मेजोरिटी खो दी, गवर्नमेंट नहीं बना पाई, अपनी पावर खो दी। तो राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, मतलब राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, मद्रास और केरला, तो ये नौ स्टेट इस तरह से बनते हैं। ठीक है, इन नौ स्टेट्स में कांग्रेस की स्थिति बहुत खराब थी। कांग्रेस ने अपने हाथ से ये नौ राज्य फिसलते देखे 67 के इलेक्शन में। तो जैसे तैसे पावर कहां बना ली थी, नेशनल लेवल पे तो पावर बचा ली थी उन्होंने, अपनी मेजोरिटी सिक्योर कर ली थी, रिड्यूस्ड मेजोरिटी थी लेकिन मेजोरिटी ले ली थी। लेकिन स्टेट लेवल पर उन्होंने अपने हाथ से नौ स्टेट्स को जाते देखा। फिर क्या है बाद में जैसे आप देखोगे ना तो प्रेसिडेंट रूल जो है, तो देखो ये इलेक्शन मैंने बताया ना कि डिफेक्शन को जन्म देता है। पहले डिफेक्शन ऐसे करते थे, कांग्रेस की सीट से जीता मैं, मुझे किसी ने बोल दिया कि अपन आओ मिलके क्या करते दूसरी गवर्नमेंट बनाएंगे, नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट, तो मैंने क्या बोल दिया कि I am मतलब I am quitting Congress, इस तरह से मैं क्या दूसरे पार्टी के साथ मिलकर गवर्नमेंट बना लेता था। तो अब आप देखोगे अब ऐसा नहीं होता है ना, अब एंटी डिफेक्शन लॉ आ गया है, तो वो एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं होने से पहले यह समस्या होती थी। तो क्या होता था कि पांच साल में तो कितनी बार सरकारें बदल जाती थी वहां पे, पांच साल में कितनी बार सरकारें बदल जाती थी, डिफेक्शन बहुत ज्यादा होता था। तो इस तरह से डिफेक्शन का जन्म जो है 67 के बाद हुआ, मतलब 67 के चुनाव से कहीं ना कहीं बढ़ के निकल के आया सामने डिफेक्शन। ठीक है, फिर आप देखोगे तो 67 के बाद में अब क्या कि नॉन कांग्रेस स्टेट्स बन गए, तो नॉन कांग्रेस स्टेट्स में क्या है कि जैसा खेल 57 में केरला के साथ किया गया था, ध्यान है हमने चैप्टर वन में पढ़ा कि नंबूदरी पाद जो थे तो उनकी गवर्नमेंट को क्या है प्रेसिडेंट रूल लगा के हटाया गया। तो अब क्या है सेंट्रल लेवल पर जो गवर्नमेंट थी तो गवर्नर की इंस्टीट्यूशन का मैनिपुलेटेड वे में इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देगी इन स्टेट्स में। ठीक है, तो ये क्या है, ये और बताएगा कि हाँ जो सेंटर जो है तो क्या कर रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस का गलत इस्तेमाल कर रहा है, प्रेसिडेंट रूल वगैरह लगा रहा है अपनी पावर को स्टैब्लिश करने के लिए। तो बहुत सारे इश्यूज जो है ना इस इलेक्टोरल वर्डिक्ट से निकल के आए हैं। अब देखो इतनी सारी चीजें आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, एग्जाम में तो आपको सिंपल रखना है क्या कि इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो आया 67 का निकल के, तो वो क्या था, एक तरह से पॉलिटिकल अर्थक्वेक लाया। नेशनल लेवल पे कांग्रेस की स्थिति बहुत बुरी हुई थी, लेकिन फिर भी अपनी कह सकते हैं पावर बचा ली नेशनल लेवल पे, लेकिन स्टेट लेवल पे नौ स्टेट जो अपने हाथ से फिसलते हुए देखे, इतनी चीज ध्यान रखना है, ठीक है। अब एक एग्जांपल दिया गया एक स्टेट का, जैसे आप देखोगे तो सिचुएशन इन मद्रास, मद्रास में एक रीजनल पार्टी सिर्फ मद्रास के लोगों के द्वारा, तमिल्स के द्वारा, मतलब तमिल सेंटिमेंट्स को अपहोल्ड करते हुए एक रीजनल पार्टी बनी, जिसका नाम क्या है, डीएमके, जो आज देख रहे हो कि आज भी पावर में है, स्टालिन की पार्टी जो है अभी, ठीक है। तो Dravida Munnetra Kazhagam came to power by securing a clear majority. तो अब यहां पे क्या होता है, जैसे अगर आप देखेंगे तो मद्रास के जो लेजिस्लेटिव इलेक्शन थे तो वहां पे जितनी सीट्स थी, ठीक है, तो उन सीट्स में से मेजोरिटी सीट, ठीक है, मेजोरिटी सीट मतलब जो हाफ से भी ज्यादा सीट जो है वो किसको मिलती है, डीएमके पार्टी को मिलती है। और डीएमके पार्टी जो है ना, this was the first time any non Congress party had secured a majority of its own in any state. अभी आपके मन में एक डाउट आया होगा क्या कि नहीं सर फर्स्ट पार्टी ये थोड़ी है, फर्स्ट तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, केरला में 57 में ही उसने अपनी गवर्नमेंट बना ली थी, तो वो कोलिजन की मदद से गवर्नमेंट बनाई थी। यहां क्या लिखा है कि यह पहला इंस्टेंस था जहां पे डीएमके ने क्लियर कट मेजोरिटी ली है, ठीक है, एक नॉन कांग्रेस पार्टी ने क्या करा है, सिक्योर करा है उसकी खुद की मेजोरिटी, ठीक है, उसकी खुद की मेजोरिटी और गवर्नमेंट बनाई। Fine, DMK won power after having led a massive anti Hindi agitation by students against the centre on the issue of imposition of Hindi as a official language. अब क्या आप जैसे समझोगे तो उस समय पे क्या है कि ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी इंपोज करने की बात चल रही थी 67 का टाइम पीरियड जो था, तो वहां पे क्या है कि जो सदर्न स्टेट्स थे वहां पे खास करके प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए थे, ठीक है, इस चीज के अगेंस्ट में। और उस सेंटिमेंट को क्या किया, उन सेंटिमेंट को कलेक्ट किया किसने, रीजनल पार्टी ने। अब देखो मैंने क्या बताया, 67 का इलेक्शन वाटरशेड इवेंट रहा है, तो रीजनल पार्टीज का इमर्ज होना मतलब रीजनलिज्म जो है वो भी क्या है यहां से बढ़ना स्टार्ट होता है। और ये रीजनलिज्म जो है तो आप आगे आगे ना आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे कैसे रीजनलिज्म जो है आगे चल के क्या है कंट्री के लिए नेशनल इंटीग्रेशन का एक थ्रेड बन जाएगा, ठीक है। तो रीजनल पार्टी जो है का इमर्ज होना, पावर में आना, डीएमके कांग्रेस को मुंह तोड़ जवाब देना, ठीक है। यहां पे जैसे मैंने बताया ना कामराज जो थे तो वो खुद डीएमके कैंडिडेट से हार गए चुनाव। तो इस तरह से क्या है एक बड़ा चेंज आपको देखने को मिलेगा इंडियन पॉलिटिक्स में, ये जो इलेक्टोरल वर्डिक्ट 67 के आए थे उसके बाद में, ठीक है। Was the domination of Congress over. अब आप बोलोगे कि सर ये देखते हुए स्थिति ऐसा लग रहा है कि जो वन पार्टी डोमिनेंस थी कांग्रेस की वो खत्म, टाटा बाय बाय, नहीं, वो वाली स्थिति अभी बनी नहीं है। क्यों? क्योंकि आप देखो चैप्टर का नाम क्या है, चैलेंजेस टू। तो चैलेंजेस टू मतलब क्या है कि अभी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, ठीक है, पिक्चर अभी खत्म नहीं हुई है। कैसे कि कांग्रेस ने चैलेंज जरूर फेस किया, इसका मतलब ये नहीं कि कांग्रेस का डोमिनेशन खत्म हो गया है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस जो है कमबैक भी करेगी, ठीक है, कांग्रेस बाउंस बैक, तो वो बाउंस बैक करती है, वो भी हम समझेंगे आगे हिस्ट्री में किस तरह से होती है, ठीक है। तो ये चीजें यहां तक क्लियर हुई ना कि कांग्रेस ने क्या फेस किया, जो इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो निकल के आया 67 के जनरल इलेक्शन का, वो इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो है वो क्या क्या प्रेजेंट कर रहा था आपके सामने, ठीक। अब जैसे अगर आप देखोगे तो chief minister of Madras Tamil Nadu from 1967, 1967 तक जैसे अगर आप देखोगे तो कांग्रेस का डोमिनेंस रहा, लेकिन अब क्या 1967 में तो कांग्रेस गई, कांग्रेस का सुपड़ा साफ होता है तो फिर वहां पे नए चीफ मिनिस्टर आते हैं डीएमके पार्टी के, कौन बनते हैं वो? सी नटराजन अन्नादुरई। ये पहले कह सकते हैं कि non Congress chief minister Tamil Nadu को मिलते हैं, ठीक, मद्रास को, उस समय मद्रास था। तो journalist, popular writer and orator initially associated with Justice Party in Madras province. Justice Party कौन सी है? तो जस्टिस पार्टी आप जैसे देखोगे तो आपने इंडियन नेशनल मूवमेंट में पढ़ के आए होंगे कि एक पार्टी थी जो क्या है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करना नहीं चाहती थी, ठीक है, पार्टी ऑफ नॉन ब्राह्मण्स ऐसा कह सकते हैं, party of non Brahmans which, which thought to have power by participating in electoral politics, ठीक है। तो उसी पार्टी से कहीं ना कहीं ओरिजिनेट डीएमके होते हैं, डीएमके भी उसी पार्टी से ओरिजिनेट होती है, एआईडीएमके भी, तो सब पार्टीज जो एसोसिएटेड रहती है, ठीक है। एक अगर पार्टी ट्रीज देखोगे आप कहीं मिलते हैं तो उनको समझना कि पार्टीज आपस में इंटरकनेक्टेड रहती है, आज जो हम पार्टीज देख रहे हैं। लेटर ज्वाइन, uh, द्रविड़ा कज़गम, उससे फिर क्या होता है, उससे निकलने के बाद में form DMK as a, uh, political party in 1949, ठीक। द्रविड़ा कज़गम से ही डीएमके द्रविड़ा मुनेत्र कज़गम बनी है। The proponent of Dravida, uh, Dravida culture, he he was oppose to imposition of Hindi and led anti Hindi agitations. And, uh, if you calculate the things, तो जो 67 में मद्रास प्रोविंस में जैसे अगर आप देखोगे मद्रास स्टेट में क्या होता है कि एक छत्र डीएमके पार्टी का डोमिनेशन आता है, तो इसी कारण से आता है क्योंकि उनका इलेक्टोरल कैंपेनिंग बहुत मजबूत था। वो क्या था, वो एंटी एंटी हिंदी एजिटेशन था, मतलब जो हिंदी को इंपोज करने की बात की जा रही थी उसके अगेंस्ट में उन्होंने रीजनल कल्चर को क्या किया, अपलिफ्ट किया। तो उसके चलते लोगों ने रीजनल लेवल पे, चाहे नेशनल लेवल पे डीएमके को उतनी सीट्स ना मिली हो, ठीक है, लेकिन रीजनल लेवल पे तो क्या है वो बड़ी पार्टी की तरह इमर्ज होकर आई ना। फिर क्या होता है, supporter of greater autonomy to state, और स्टेट्स के ग्रेटर ऑटोनॉमी की बात करते हैं तो जैसे आप देखेंगे रीजनलिज्म यहां से आपको क्या देखने को मिल रहा है, बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है।
इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम कोलिजन्स के बारे में पढ़ेंगे। कोलिजन्स के बारे में किस कंटेक्स्ट में, पहले टॉपिक को थोड़ा सा कनेक्ट कर लो तो चीजें आसान रहेगी। पिछले Video में हमने क्या देखा कि जो 67 का इलेक्टोरल वर्डिक्ट था वो एक पॉलिटिकल अर्थक्वेक की तरह आया, ठीक है। उस वर्डिक्ट के चलते ये क्लियर हो गया कि कांग्रेस जो है स्ट्रक्चरल लेवल पे एकदम क्या कर गई है, डगमगा गई है। डगमगा कैसे गई है, तो 52 से जितना खराब परफॉर्मेंस अभी तक नहीं देखने को मिला था कांग्रेस का, उससे कई गुना ज्यादा खराब परफॉर्मेंस 67 के इलेक्शन में देखने को मिला। अगर हम जनरल इलेक्शंस की बात करें, जो लोकसभा इलेक्शंस थे, तो लोकसभा इलेक्शंस में तो फिर भी बेहतर परफॉर्म करा, ऐसे बेहतर परफॉर्म करा कि अपनी पावर बचा ली, मेजोरिटी मिल गई, ठीक है, रिड्यूस्ड मेजोरिटी थी लेकिन मेजोरिटी मिल गई, चलो। लेकिन स्टेट लेवल की जब हम बात करते हैं तो क्या है कि सात स्टेट तो ऐसे थे जहां क्लियर कट मेजोरिटी खो दी कांग्रेस ने, दो स्टेट जो तो डिफेक्शन के चलते वहां पे भी क्या है पावर गंवाना पड़ी। तो ऐसे कुल मिला के नौ स्टेट्स ऐसे थे जो कांग्रेस के हाथ से स्लिप हो चुके थे। अब कांग्रेस के हाथ से स्लिप हुए हैं तो दूसरी पार्टीज के पास जाएंगे, वो जो दूसरी पार्टीज के पास जाएंगे तो एक चीज ये थी कि वो दूसरी पार्टी भी कोई एक क्लियर पार्टी नहीं थी जो कांग्रेस को चैलेंज करे। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम आपको बताते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे हम आपको बताते हैं, देखो नंबर्स में मत जाना कि मान लो
वेस्ट बंगाल था, जैसे वेस्ट बंगाल कांग्रेस के हाथ से निकल गया था, तो 100 सीट में से मेजोरिटी कितनी होगी, 51 लाना होगी, ठीक है, मेजोरिटी 51 लाना होगी। तो कांग्रेस को 51 नहीं मिले, कांग्रेस को कितने मिले, मान लो कांग्रेस को 45 ही मिले, एग्जाम्पल है ये, ठीक है। तो अब क्या है, कांग्रेस तो गवर्नमेंट बनाने से गई, ठीक है, कांग्रेस की गवर्नमेंट नहीं बनना है, लेकिन जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज थी, तो जैसे अगर हम बात करते हैं कि कांग्रेस के अलावा क्या है, सीपीआई एम जो है, तो वेस्ट बंगाल में सीपीआई एम जो थे, तो उसके जो लीडर थे, आ, क्या नाम था उनका, अजय, अजय मुखर्जी I guess, हाँ अजय मुखर्जी जो था, तो वो चीफ मिनिस्टर बनते हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनके पास 51 सीट्स आ गई थी मेजोरिटी की, लेकिन क्या होता है कि जो और भी दूसरे विधायक थे, जो दूसरे और एमएलएस थे, तो उन्होंने सब ने की, इनके मान लो कि इनके 25 सीट्स थे, किसी और से 20 मिला के, किसी और से 5 मिला के, किसी और से 1 मिला के, ऐसे इन्होंने क्या कर दिया, मिली जुली सरकारें बनाई, ठीक है। तो आपको यह थीम समझना है कि कोलिजन्स क्या है। तो 67 का जनरल इलेक्शन, उसका जो वर्डिक्ट आया, वर्डिक्ट एक तरह से पॉलिटिकल अर्थक्वेक की तरह था। कांग्रेस ने मेजोरिटी खोई। अब कांग्रेस ने मेजोरिटी खोई तो उसके बाद में मेजोरिटी किसको मिलेगी, कोई एक अकेली पार्टी नहीं थी जिसके पास क्लियर मेजोरिटी हो, लेकिन कोलिजन्स बना बना के, ठीक है, क्या बोलते हैं ना, गठबंधन की सरकार बना बना के इस तरह से फिर मेजोरिटी फिगर को अचीव किया गया था अलग अलग स्टेट्स में जहां कांग्रेस ने मेजोरिटी खो दी थी, ठीक है। अब देखो कोलिजन से गवर्नमेंट बनी थी ना, तो उसमें डिफेक्शन भी बहुत हुए थे, और इसी कारण से मैंने आपको क्या बताया कि डिफेक्शन जो है 67 के बाद में स्टेट लेवल पे बहुत बढ़ चढ़ के देखने को मिलेगा आपको, ठीक। तो the election of 67 brought coalition politics into picture. I hope आपको ये स्टेटमेंट समझ में आया कि 67 के चुनाव के बाद में कोलिजन पॉलिटिक्स कैसे पिक्चर में आई है। क्यों? क्योंकि कोई एक क्लियर पार्टी नहीं थी जिसके पास मेजोरिटी हो। अगर कांग्रेस ने भी कहीं गवर्नमेंट बनाई है, जैसे पंजाब में कांग्रेस गवर्नमेंट बना लेगी फिर गवर्नमेंट गिर जाएगी, तो कांग्रेस भी क्या कर रही थी, दो विधायक इधर से तोड़ लो, चार विधायक इधर से तोड़ लो। जो आज आप देख रहे हो ना वही चीज, मतलब आज बीजेपी के टर्म्स में देख रहे हो आप, तब कांग्रेस के टर्म्स में देख रहे थे, ठीक है, ये कहानी है। तो since no single party had got majority, various non Congress parties came together to form joint legislative parties. और नॉर्थ इंडिया में जो नॉन कांग्रेस पार्टीज का एक साथ आना हुआ, देखो इलेक्शन के पहले जो हवा चली थी वो किस चीज की चली थी, नॉन कांग्रेसिज्म की। तो वही नॉन कांग्रेसिज्म की जो हवा चली थी, तो ये वही पार्टीज अब क्या इलेक्शन के बाद में फिर क्या करती है, तालमेल बनाती है, मिलीजुली सरकारें बनाने की कोशिश करती है, ठीक है। तो नॉर्थ इंडिया में इन्हें क्या कहा गया, संयुक्त विधायक दल। संयुक्त विधायक दल, विधायक मतलब क्या, एमएलए, क्योंकि स्टेट लेवल पे अब क्या हो रहा है, कोलिजन बन रहे हैं। सेंट्रल लेवल पे तो जो 67 का जनरल इलेक्शन था तो वो कांग्रेस को क्लियर मेजोरिटी थी, रिड्यूस्ड मेजोरिटी थी लेकिन क्लियर मेजोरिटी थी। तो सेंट्रल लेवल पे तो कोई बात ही नहीं करेंगे हम अभी, ठीक है, आगे बात करेंगे, अभी बात नहीं करेंगे, ठीक है, स्प्लिट होगा ना जब बात करेंगे। लेकिन लेकिन अगर हम बात करें कहां पे, स्टेट लेवल पे, तो स्टेट लेवल पे जिन स्टेट्स में कांग्रेस की मेजोरिटी नहीं है, मतलब मेजोरिटी कोई और ला सकता है, कोई और कैसे मेजोरिटी लाएगा, तो सिंगल पार्टी के पास तो थी नहीं, जैसे अभी मैंने आपको वेस्ट बंगाल का एग्जाम्पल दिया।
तो अब क्या करेंगे, मिला जुला के सरकार बनाएंगे, गठबंधन की सरकार बनाएंगे। तो यहां क्या होता है कि संयुक्त विधायक दल, हिंदी में संयुक्त विधायक विधायक दल कहा जाएगा, ज्वाइंट लेजिस्लेटिव पार्टीज बनी, ठीक है। तो अब जैसे ज्वाइंट लेजिस्लेटिव पार्टी में क्या हो रहा है, उन्होंने बोला कि उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें कैसे सरकार बनाएंगे, तो उत्तर प्रदेश में उन्होंने बोला कि उत्तर प्रदेश में जैसे देखोगे आप चौधरी चरण सिंह वगैरह ने क्या किया, भारतीय क्रांति दल बनाया, और जिसमें उन्होंने कांग्रेस पार्टी में थे वो कांग्रेस पार्टी से बाहर निकल के फिर क्या है इस तरह की एक लेजिस्लेटिव असेंबली में आ, मतलब एक ज्वाइंट लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई। वेस्ट बंगाल का जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, तो communist party of India Marxist जो थी उसने क्या है अपने साथ और भी जो एक दो लेफ्ट फ्रंट लेफ्ट फ्रंट की पार्टीज थी उनको एक साथ जोड़ते हुए क्या है अपनी गवर्नमेंट बनाई, ठीक है। तो इस तरह से संयुक्त विधायक दल that supported non Congress government, तो जितनी नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट्स होती थी सारी नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट मिलके क्या करने लगी, लेजिस्लेटिव लेवल पे, मतलब स्टेट लेवल पे अपनी गवर्नमेंट बनाने लगी, अपने चीफ मिनिस्टर्स बनाने लगी। वो जो नौ स्टेट्स की हम बात कर रहे हैं जहां पे कांग्रेस को मेजोरिटी नहीं मिली, ठीक है, साथ में तो क्लियर मेजोरिटी नहीं थी, दो में डिफेक्शन के कारण कांग्रेस हारती है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि इन स्टेट्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट, ठीक है, नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट भी एक पार्टी क्लियर नहीं बना पाएगी, तो कुछ पार्टी साथ में मिलकर बना रही थी और वही क्या कहलाई, एसवीडी गवर्नमेंट, संयुक्त विधायक दल की सरकारें बनी है। 67 के बाद में कोलिजन का ये एग्जाम्पल जो है, कोलिजन पॉलिटिक्स का ये नाच आपको देखने को मिलेगा स्टेट लेवल की पॉलिटिक्स पे, ठीक है। अब जैसे आप देखोगे ना तो इन मो अच्छा ये जो कार्टून है देखो कायदे से ये कार्टून यहां नहीं होना चाहिए था, क्यों? क्योंकि आप खुद देखो क्या लिखा है, 74 के टाइम का कार्टून है ये, 74 के टाइम का कार्टून है। तो आप कहो तो मैं, मतलब आप क्या कहोगे, आप मुझे बता ही नहीं पाओगे, आप कमेंट में लिखोगे जब तक तो वीडियो ही बन जाएगा, समझा देते हैं। देखो अब जैसे अगर आप देखोगे तो ये बी के डी चौधरी चरण सिंह है, भारतीय क्रांति दल हो गए, ठीक है, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी हो गई। तो इस तरह से आप जैसे देखोगे तो क्या है, ये सारी पार्टीज जो एक साथ मिली है, ये सारी पार्टीज एक साथ मिली एक ही साइकिल पे ना, देखो पेडल सबके पास एक एक और एक ही साइकिल है, स्टीयरिंग किसने संभाला है, तो स्टीयरिंग आप जिस देखोगे भारतीय क्रांति दल, मतलब ये चरण सिंह ने संभाला है। तो ये कब का फिनोमेना पता है, इसे आप आगे एक बार और डिस्कस कर लेंगे वहां पे। ये है 74 का फिनोमेना। 74 में क्या होता है पता है, 74 में जैसे अगर आप देखोगे तो 74 में कांग्रेस के अगेंस्ट में, मतलब कांग्रेस रिस्टोर हो जाती है, कांग्रेस फिर से पावर में आ जाती है, तो कांग्रेस को फिर हराने के लिए इस तरह का कोलिजन बनता है, ठीक है। कायदे से ये यहां पे देना नहीं चाहिए था कार्टून बुक में, लेकिन यहां पे दिया है तो समझ लो कि cartoonist reading of Charan Singh attempt to build a united front of non communist parties, ठीक है। तो यहां नॉन कांग्रेस तो थी, नॉन कम्युनिस्ट पार्टी भी है। तो क्या लिखा देखो, keep right no left turn, मतलब लेफ्ट पार्टीज नहीं लेना, सारी राइट पार्टीज है। लेफ्ट पार्टीज क्यों नहीं लेना, क्योंकि 74 तक पता है 1974 तक जो लेफ्ट पार्टी थी ना, कम्युनिस्ट पार्टी, वो कांग्रेस के साथ जुड़ जाएगी, इंदिरा गांधी के साथ जुड़ जाएगी। इस कार्टून को हम आगे और डिस्कस करेंगे, जिसे नहीं समझ में आया चिंता मत करो, ये कार्टून यहां देना नहीं चाहिए था, वो तो दे दिया है, ठीक है। इसको संयुक्त विधायक दल से मत जोड़ना। संयुक्त विधायक दल तो ऐसा था कि हाँ कोलिजन बना है, कोलिजन बना, ये 74 का फिनोमिना और हम 67 पढ़ रहे हैं अभी, तो शायद एनसीईआरटी में गलती से कार्टून यहां आ गया, इसको आगे डिस्कस करेंगे हम और, ठीक। तो अब क्या है यहाँ पे, तो no single party had got majority, various non Congress parties came together, संयुक्त विधायक दल, और संयुक्त विधायक दल ने सरकार बनाने का प्रयास किया।
तो अब in most of these cases the coalition partners were ideologically incongruent, ठीक है। तो आप जैसे आप क्या देखोगे कि संयुक्त विधायक दल ने सरकार बनाने का प्रयास किया। अब देखो तो आइडियोलॉजिकली बिल्कुल भी तालमेल नहीं देखने को मिल रहा था, मतलब लेफ्ट की पार्टी राइट की पार्टी सब साथ में आके वो बस बोल रहे थे कि कांग्रेस को गवर्नमेंट नहीं बनाने देना है, अपन गवर्नमेंट बना लो कैसे भी बस, ठीक है, कांग्रेस को गवर्नमेंट नहीं बनाने देना है। तो यहाँ पे वही बताया गया एक्सप्लेन, जैसे क्या है कि SVD governments in Bihar for instance, जैसे बिहार में जो संयुक्त विधायक दल, विधायक दल की गवर्नमेंट बनेगी included two socialist parties. Two socialist parties मतलब क्या है, आप देखोगे यहाँ पे तो संयुक्त socialist party, Praja socialist party along with, along with CPI, ठीक है। तो socialist party, communist party on the left and Jansangh on the right. तो एक लेफ्टिस्ट पार्टी, एक राइटिस्ट पार्टी, लेफ्ट की पार्टी, राइट की पार्टी और दोनों सोशलिस्ट पार्टी। तो अब क्या है कि यहाँ खिचड़ी बन गई एक तरह से, लेकिन ये खिचड़ी जो थी, ये खिचड़ी जरूरी थी किस चीज के लिए, सरकार बनाने के लिए। अगर ये सब एक साथ नहीं आएंगे तो कांग्रेस किसी एक को पार्टनर बना के अपनी गवर्नमेंट बना लेगी। तो कुल मिला के आपको क्या देखने को मिल रहा है कि संयुक्त विधायक दल की गवर्नमेंट जो बनी थी ना, तो ये खुद की गवर्नमेंट कम बनाने में इंटरेस्ट थी, कांग्रेस को चेक करने में ज्यादा इंटरेस्टेड थी। तो इस तरह से क्या है कि जो कोलिजन पार्टनर्स आए दे वर आइडियोलॉजिकली इनकॉन्ग्रुएंट, ठीक है। इनकॉन्ग्रुएंट मतलब क्या है कि आइडियोलॉजिकली उनमें तालमेल नहीं देखने को मिल रहा था आपको, ठीक है। उनके बीच में आपस को कोई आपस में उनके बीच में कोई आपको आइडियोलॉजिकल कन्वर्जेंस देखने को नहीं मिलेगी। बस वो तो ये है कि कैसे भी सरकार बनाना है, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल बिहार का हुआ। ऐसे ही आप देखोगे तो क्या है, communist party of India M जो वेस्ट बंगाल में सरकार बनाती है, ठीक है, उस समय पे बताया ना अजय मुखर्जी जो सरकार बनाते हैं, तो उन्होंने भी क्या है कि इधर उधर से विधायक को लपेटा और उन्होंने बोला कि चलो मिलकर गवर्नमेंट बनाते हैं, कांग्रेस को नहीं बनाने देना है, ठीक है। वही केस पंजाब में भी हुआ। और जैसे उत्तर प्रदेश का केस तो आप इंटरेस्टिंग है, उत्तर प्रदेश में आप देखोगे तो कांग्रेस को मेजोरिटी नहीं थी, लेकिन क्या है कांग्रेस ने क्या कर लिया, एक तरह से गवर्नमेंट बना ली कोलिजन के साथ में। अब वहां पे डिफेक्शन कर जाते कौन, तो चौधरी चरण सिंह के बारे में जो हम पढ़ रहे हैं ना यहाँ पे, चौधरी चरण सिंह पता क्या करते हैं, चौधरी चरण सिंह का आपको थोड़ा सा जिक्र हो तो मैंने आपको बताया पीजेंट लीडर की तरह थे। जवाहरलाल नेहरू का वो जो स्टेप था प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में हमने पढ़ा है क्या कि इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया जाए ज्यादा, तो उस चीज को इन्होंने अपोज किया था, ठीक है। तो चौधरी चरण सिंह और जवाहरलाल नेहरू की नहीं बनती थी। जवाहरलाल नेहरू के जाने के बाद में उन्होंने सोचा कि मैं पार्टी में डोमिनेंस स्टैब्लिश करूंगा, लेकिन इंदिरा गांधी के भी जो प्रोग्राम्स थे कहीं ना कहीं वो उन्हें क्या लगे कि वो बड़े लैंड रिफॉर्म की बात जब करने लगी तो उन्हें लगा कि यार मेरे साथ नुकसान हो सकता है वो, क्योंकि एक पीजेंट लीडर थे, बड़े लैंडलॉर्ड थे, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, 67 में उन्होंने अपनी कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देते हुए, कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा देते हुए 67 में खुद एक पार्टी बनाई, भारतीय क्रांति दल। और क्या है कि जो स्टेट लेवल पे कांग्रेस पार्टी का गवर्नमेंट था उसको गिरा दिया एक महीने के अंदर, और उन्होंने क्या है नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट भारतीय मतलब फिर वो चीफ मिनिस्टर बनते कहाँ के, उत्तर प्रदेश के, ठीक है। किसान लीडर जो है वो क्या बनते, चीफ मिनिस्टर बनते उत्तर प्रदेश के। तो ऐसे डिफेक्शन का खेल चल रहा था, ठीक है, बहुत जोर शोरों से डिफेक्शन का खेल चल रहा था। वही आप देखो कि पंजाब में भी क्या है, पंजाब में जैसे आप देखोगे तो यूनाइटेड फ्रंट बनता है, जैसे वेस्ट बंगाल में यूनाइटेड फ्रंट बनता है ना, उसी तरह से पॉपुलर यूनाइटेड फ्रंट बनता है। It comprise two rival Akali parties. तो जैसे अकाली पार्टीज को देखोगे ना, तो अकाली दल में एक संत ग्रुप था और एक मास्टर ग्रुप था, ठीक है, तारा सिंह वाला। अभी आप आगे पढ़ोगे, जब हम क्या पढ़ेंगे, रीजनल मूवमेंट पढ़ोगे, तब तारा सिंह के बारे में बताऊंगा। तो इस तरह से अकाली पार्टी के भी दो अलग अलग सेक्ट थे, ठीक है, कौन सा, एक संत ग्रुप, एक मास्टर ग्रुप, ये दोनों अपोजिट थे, लेकिन एक साथ आ गए। क्यों? क्योंकि सरकार बनाना है किसको, कांग्रेस को नहीं बनाने देना है, ठीक है। फिर क्या होता है, with both the communist party, CPI और सीपीआईएम, अब इन दोनों का तो स्प्लिट हो गया था 64 में, लेकिन सरकार बनाने के लिए स्टेट लेवल पे साथ में आ गए संयुक्त विधायक दल वाली गवर्नमेंट में, ठीक है। दी एसएसपी, तो यहां पे आप क्या देखोगे तो सोशलिस्ट पार्टी भी आ गई, रिपब्लिकन पार्टी एंड भारतीय जनसंघ, तो यहां पे भी खिचड़ी देखने को मिल रही है। तो इस तरह से क्या है कि मोस्ट ऑफ द केसेस जो कोलिजन पार्टनर्स थे ना, तो आइडियोलॉजी गई इस समय चूल्हे में, सरकार बनाना है। तो ये जो कोलिजन पॉलिटिक्स चली ना, ये क्या है, सिर्फ सरकार बनाने के पर्सपेक्टिव थे बनी थी। उसी के चलते आप देखोगे कि सरकारें जो बनी है वो गिरी भी है। तो जैसे पंजाब में भी क्या होता है, एक महीने के बाद कांग्रेस फिर पावर में आ जाती है, ठीक है, फिर कांग्रेस की पार्टी गिरती है। तो इस तरह से आ, क्या हो रहा है कि ये जो डिफेक्शन है, डिफेक्शन का जो कंसर्न था वो इस समय पर हाईलाइट भी होता है, और ये जो कोलिजन पॉलिटिक्स चली है तो सस्टेनेबल नहीं थी, ठीक है। उत्तर प्रदेश में भी बहुत सी बार क्या है, सरकार बदली है, स्टेट लेवल की बात करें तो। इस तरह से ये सारा सब कुछ कोलिजन का खेल हो रहा था कब, 67 के जनरल इलेक्शन के बाद में। तो एक बार कंक्लूजन निकाल लें हम कि क्या पढ़ा हमने। 67 के जनरल इलेक्शन हुए, जनरल इलेक्शन का वर्डिक्ट आपने देखा कि एक तरह से पॉलिटिकल अर्थक्वेक था। नेशनल लेवल पे तो कांग्रेस स्टेबल थी, ठीक है, नेशनल लेवल पे तो कांग्रेस स्टेबल थी, लेकिन क्या होता है कि स्टेट लेवल पे जो कांग्रेस जहां मेजोरिटी खोई थी ना, तो जो दूसरी पार्टीज थी वो एक साथ आई है, संयुक्त विधायक दल गवर्नमेंट्स देखने को मिलेगी। तो कोलिजन पार्टनर्स के द्वारा, संयुक्त विधायक विधायक दल की गवर्नमेंट्स के द्वारा क्या है, सरकारें बनाई गई स्टेट लेवल पे। अब वो सरकारें जो बनी गई तो रंग बिरंगी थी, अलग अलग आइडियोलॉजिकल ओरिएंटेशन होने के बावजूद भी क्या है, लेकिन सिर्फ पावर को अपने पास लेने के लिए बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ आती थी, संयुक्त विधायक दल गवर्नमेंट बनाते थे, गवर्नमेंट चलती भी थी, गिरती भी थी। तो ये पूरा फिनोमिना हो रहा था, ठीक है, ये पूरा फिनोमिना हो रहा था। अब आप बोलोगे कि हाँ सर, ये कोलिजन में एक जो समस्या देखने को मिल रही है बड़ी, वो क्या देखने को मिल रही है, डिफेक्शन की। इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डिफेक्शन के बारे में। देखो ये टॉपिक भी है ना बड़ा मजेदार है, थोड़ा सा कनेक्ट करते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो जो हमारी ब्रॉड हेडिंग चल रही है general election of 1967, general election of 1967 जो हुए, तो वो जनरल इलेक्शन के साथ साथ में स्टेट इलेक्शंस में जो पॉलिटिकल ड्रामा चला था ना, वो ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो ये डिफेक्शन जो है, ये डिफेक्शन खास करके वो जो स्टेट इलेक्शंस हुए, ठीक है, जनरल इलेक्शन के साथ साथ में जो स्टेट इलेक्शंस हुए थे, वहां पे आपको डिफेक्शन देखने को मिला। अभी आपके मन में अगर एक ये सवाल आ रहे हैं, सर ये डिफेक्शन क्या है, मतलब पूरा क्या बोलते हैं रामायण खत्म हो गई जब पूछ रहे हैं सीता कौन, तो उस तरह से क्या है डिफेक्शन क्या है, पहले हम वो समझ लेते हैं और थोड़ा सा टॉपिक को कनेक्ट भी कर लेते हैं। क्या होता है ना, डिफेक्शन मींस एन इलेक्टेड, ठीक है, defection means when an elected representative leaves the party on whose symbol he she was elected and joins another party.
फॉर एग्जाम्पल इसको सिंप्लीफाइड करते हैं, तोड़ते हैं अगर, तो मान लीजिए कि क्या है, ये एक सिंबल है कौन सा, बीजेपी का, ये एक सिंबल है किसका, एक जैसे दिख रहे दोनों, कांग्रेस का, ठीक। तो अब क्या हो रहा है कि मैं चुनाव जीता था बीजेपी के सिंबल से, बीजेपी पार्टी को ज्वाइन करके, लेकिन चुनाव जीतने के बाद मैंने किसको ज्वाइन कर लिया, कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया। कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया तो मैं पहले एमएलए इससे बना था, लेकिन अब कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया तो एमएलए की गिनती किसकी बढ़ जाएगी, कांग्रेस की बढ़ जाएगी। तो कांग्रेस अगर माइनॉरिटी में थी तो अब मेजोरिटी में आ जाएगी, ठीक है, और कांग्रेस अगर बीजेपी मेजोरिटी में थी तो अब उसकी मेजोरिटी खत्म हो जाएगी, ठीक है। बोलोगे सर ऐसा नहीं चलता है, ऐसा अगर करते हो तो आप, आप एमएलए नहीं रहोगे, आपकी पोस्ट खाली कर दी जाएगी, उस पोस्ट पर फिर से इलेक्शन होंगे। ये तो कब होता है, ये 1985 के बाद से ये नियम लागू हुआ। 1985 के पहले तक क्या था पता है, डिफेक्शन परमिटेड था। डिफेक्शन परमिटेड था मतलब क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ये प्रोविजन नहीं था कि मैं पार्टी छोड़ूं या ना छोड़ूं, ठीक है, उसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। तो होता क्या था पता है, दिक्कत ऐसी होती थी कि मान लो किसी ने, किसी ने मान लो क्या है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करते चलो, किसी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के चुनाव चिन्ह पे क्या किया, चुनाव लड़ा, वो एमएलए भी बन गए, चुनाव लड़ने के बाद जीत गए, एमएलए भी बन गए। अब वो कांग्रेस छोड़ के कहां चले गए, कांग्रेस छोड़ के किसी दूसरी पार्टी में चले गए मान लो, ठीक है, किसी दूसरी पार्टी में चले गए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हम क्या कह रहे हैं कि उन्होंने स्वतंत्र पार्टी को ज्वाइन कर लिया, ठीक है, उन्होंने स्वतंत्र पार्टी को ज्वाइन कर लिया, स्वतंत्र पार्टी का ये था ना सिंबल, ठीक है, उन्होंने स्वतंत्र पार्टी को ज्वाइन कर लिया, तो क्या होगा, तो कांग्रेस की तो जो सीट्स थी वो कम हो गई, स्वतंत्र पार्टी की सीट ज्यादा हो गई। तो अगर मान लो कि स्वतंत्र पार्टी को मेजोरिटी मिल गई तो अब सरकार किसकी बन जाएगी, स्वतंत्र पार्टी की, कांग्रेस की क्या हो जाएगी, सरकार गिर जाएगी। तो ये प्रॉब्लम जो थी ना, ये प्रॉब्लम ऑब्जर्व करना कब स्टार्ट करी पता है लोगों ने, ये मतलब जो हमारे पॉलिटिकल सिनेरियो को अगर देखते हो, पॉलिटिकल स्टेज को अगर समझोगे तो हमारे पॉलिटिकल स्टेज पे ये डांस होना कब स्टार्ट होता है, 1967 के बाद में। क्यों? क्योंकि देखो टॉपिक्स को कनेक्ट करना है, आप जब मैं टॉपिक कोई भी समझाता हूं तो अपने आप को सीमित मत रखना उस टॉपिक तक। क्या बताया मैंने आपको कि 67 के पहले तक तो एक छत्र राज था किसका, कांग्रेस का, वन पार्टी डोमिनेंस थी नेशनल लेवल पे भी स्टेट लेवल पे भी। तो जब दूसरी पार्टी की कह सकते हैं कि बिसात ही नहीं होती थी कि दूसरी पार्टी गवर्नमेंट बना पाए, वो मेजोरिटी के आसपास भी नहीं होती थी, तो डिफेक्शन कितना ही होगा, कितना ही होगा मतलब क्या है कि कांग्रेस के सारे के सारे एमएलए थोड़ी ना कोई डिफेक्ट कर जाएंगे कांग्रेस से। तो इस कारण से पहले डिफेक्शन की प्रॉब्लम इमर्ज ही नहीं हुई है। 67 के पहले तक ये जो डिफेक्शन था इसकी प्रॉब्लम इमर्ज ही नहीं हुई है। लेकिन 67 के बाद में सिनेरियो चेंज होता है। कैसे? अब 67 के बाद में मैंने क्या बताया कि कांग्रेस जो है तो सात स्टेट्स में क्लियर कट मेजोरिटी खो चुकी थी। अब क्या होता है कि कांग्रेस वहां पे एक प्रयास खुद कांग्रेस भी करेगी कि दूसरे एमएलए को खींच लूं अपनी तरफ, डिफेक्शन वाज अलाउड, ठीक है, और कांग्रेस से भी एमएलए भागने की कोशिश करेंगे। आगे समझ में? तो 67 के इलेक्शन के बाद में डिफेक्शन का जो इमर्ज होना, मतलब डिफेक्शन को आप बड़े स्केल पे देखोगे, और ये डिफेक्शन अभी तो स्टेट लेवल पे है, और आगे जाके आप देखोगे ना तो ये नेशनल लेवल पे भी डिफेक्शन होता है, नेशनल लेवल पे भी सरकारें गिरी हैं। जी हाँ, नेशनल लेवल पे भी सरकारें गिरी है। कैसे? तो एक एग्जाम्पल अभी दे रहा हूं, इसको आगे हम डिस्कस करेंगे। पहली नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट कब बनती बताएं?
1977 में मोरारजी देसाई के अंडर में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनती है। अब ये जो नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट 1977 में बनी थी तो ये भी खिचड़ी थी। कैसे खिचड़ी थी? तो इसमें आप देखोगे तो चौधरी चरण सिंह भी क्या है अपनी जैसे क्या कह सकते हैं भारतीय क्रांति दल के साथ में आ गए, ठीक है, बाद में जनता पार्टी सेक्युलर जो बनेगी, ठीक है, स्वतंत्र पार्टी भी है, जनसंघ भी है, तो सब मिलीजुली सरकार बनी, ठीक है, मिलीजुली सरकार बनी थी। अब इस मिलीजुली सरकार से क्या नेशनल गवर्नमेंट बनी, मोरारजी देसाई को प्राइम मिनिस्टर बना दिया। लेकिन ये सरकार कितने समय चलती पता है? ये सरकार मात्र चलती है I guess 79, हाँ 79 में सरकार गिर जाती है। क्यों? क्योंकि मोरारजी देसाई अपना सपोर्ट हटा लेते हैं, डिफेक्शन वाज अलाउड, ठीक है, मोरारजी मोरारजी देसाई नहीं, चौधरी चरण सिंह जो है, सॉरी चौधरी चौधरी चरण सिंह जो है वो क्या कर लेते हैं, अपनी सपोर्ट हटा लेते हैं और मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट गिर जाती है। तो डिफेक्शन से स्टेट लेवल पे भी क्या होता है, आपको सरकारें बनती दिखेगी, बिगड़ती दिखेगी, नेशनल लेवल पे भी होता है। तो डिफेक्शन बड़ा सिरदर्द था और उसको आखिरकार खत्म कब किया गया? तो देखो अब अलाउड नहीं है। अब आप अगर पार्टी छोड़ के जाना चाह रहे हो तो मतलब आओ तो welcome, जाओ तो भीड़ कम, उस तरह की कहानी है। और आप अगर पार्टी छोड़ के जाएंगे तो क्या होगा, उस सीट पे फिर से क्या होने वाले हैं, बाई इलेक्शन होंगे। उस सीट पे फिर से क्या होंगे, इलेक्शन होंगे, वो आपकी जो सदस्यता थी एमएलए या एमपी की तरह वो खत्म कर दी जाएगी, ठीक है। तो आप अभी रिसेंटली ऑब्जर्व करते होंगे, जैसे मध्य प्रदेश के चुनाव में क्या हुआ था, मध्य प्रदेश में 2019 या 20 में I guess, ठीक है, 19, 19 में ऐसा हुआ था, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन हुए थे, ठीक है, तो इलेक्शन हुए, सरकार भी बनी, सरकार कांग्रेस की बन गई थी कमलनाथ की, लेकिन फिर क्या होता है, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है तो वो क्या कांग्रेस से अपना सपोर्ट हटा लेते हैं और बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं, तो सरकार धड़ाम से गिर जाती है कांग्रेस की। क्यों? क्योंकि वो मेजोरिटी फिगर चलेगा। लेकिन ऐसा नहीं कि बीजेपी की सरकार बन जाएगी अगले दिन ही। क्यों? क्योंकि आप बीजेपी ज्वाइन कर लो वो ठीक है, लेकिन आप एमएलए नहीं रहोगे आप, ठीक है। तो डिफेक्शन अगर होता है तो वो क्या है, आपको एमएलए की अपनी जो सदस्यता है वो खत्म करना पड़ेगी। अभी आगे आएंगे और उस चीज पे आपको यह समझ में आया डिफेक्शन क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। हम कहां पढ़ेंगे, हम डिफेक्शन को 1967 के इलेक्शन के कंटेक्स्ट में पढ़ेंगे और ठीक है।
देखो टॉपिक आपकी बुक में इतना सा पैराग्राफ दिया है, लेकिन हमने इतना सारा समझा दिया है। तो कारण ये है कि आपको कहानी समझ में आया, क्रक्स समझ में आया कि आखिरकार अंडर करंट क्या थे। तो डिफेक्शन समझ में आया कि जिस सिंबल से आप चुनाव लड़े उस सिंबल, उस पार्टी को क्या कर रहे हो, बदल ले रहे हो बाद में। तो it was the important feature of politics after 1967 election. और वाई हाउ, तो वो आपको क्लियर होगा कि 1967 के बाद में क्योंकि क्लियर मेजोरिटी नहीं थी, तो उस मेजोरिटी की चाह में इधर से दो विधायक खींच लो, उधर से चार विधायक खींच लो, तो ये खींचातानी जो है चल रही थी, ठीक है। ये खींचातानी 1967 के बाद जोरों शोरों से चली। तो defection played a major role in making and unmaking of government in the states. States क्यों लिखा है? क्योंकि सेंट्रल लेवल पे तो जैसी भी थी क्लियर मेजोरिटी थी कांग्रेस की, चाहे 283, 84 सीट्स के साथ थी, लेकिन वो क्लियर थी, ठीक है। लेकिन स्टेट लेवल पे क्या है, स्टेट लेवल पे आपको डिफेक्शन देखने को मिलेगा क्योंकि वहां क्लियर मेजोरिटी नहीं थी। तो इस तरह से पार्टी चेंज होना बहुत नॉर्मल हो गया था, ठीक है। तो दी ब्रेक अवे
The break away Congress legislatures played a important role in installing non-Congress government in the three states, Haryana, Madhya Pradesh and Uttar Pradesh. अब एक चीज समझो, क्या है कि कुछ स्टेट्स तो कांग्रेस के हाथ से सीधे निकल गए थे, सात स्टेट्स जहां पे मेजोरिटी नहीं थी कांग्रेस को, ठीक है, जहां पे मेजोरिटी नहीं थी। उसके अलावा कुछ स्टेट्स कांग्रेस के हाथ से ऐसे भी निकले थे कि कांग्रेस ने वहां पे मेजोरिटी तो ले आई थी, स्टेट लेवल की बात कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मध्य प्रदेश, ठीक है। अच्छा, मध्य प्रदेश की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, history repeats itself until we learn from it, ठीक है, history repeats itself until we learn from it, और आपको यहां पे हिस्ट्री से सीखना चाहिए। कैसे? देखो, तो यहां पे पॉइंट क्या बता रहा हमें कि कांग्रेस से जो लेजिस्लेचर्स रहते थे ना, वो कांग्रेस से बाहर निकल जाते थे, डिफेक्ट कर जाते थे। क्यों डिफेक्ट कर जाते थे? तो उनको ऐसा लगता था कि दूसरी कोलिजन पार्टनर्स को बना के, ठीक है, वो संयुक्त विधायक दल की जो गवर्नमेंट बना के वो शायद क्या कर लेंगे, मिनिस्टर्स बन जाएंगे। और देखो, कोई भी डिफेक्ट क्यों करेगा उसके पीछे कारण बता रहा हूं। मान लो क्या है कि कांग्रेस की अच्छी गवर्नमेंट स्टेबल बनी हुई दिख रही थी आपको, ठीक है, अब कांग्रेस की स्टेबल गवर्नमेंट बनी हुई दिख रही थी, अब कांग्रेस से कुछ लोग निकल गए बाहर, जैसे उत्तर प्रदेश में आप देखोगे चौधरी चरण सिंह बाहर निकल गए थे, ठीक है। आप मध्य प्रदेश में देखोगे तो राजमाता विजया, ठीक है, सिंधिया जो थी, राजमाता विजया सिंधिया जो थी, तो वो उस समय पे 67 की बात कर रहे हैं, ठीक है, आज की बात नहीं कर रहे हैं, 67 की बात कर रहे हैं हम। वो क्या है, वो कांग्रेस के गवर्नमेंट में, मतलब कांग्रेस की गवर्नमेंट में थी, वो कांग्रेस छोड़ के बाहर आ जाती कांग्रेस से, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने चुनाव तो जीत लिया था 67 का, लेजिस्लेचर की बात कर रहा हूं मैं, लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव की बात कर रहा हूं, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली में चुनाव तो जीत लिया मध्य प्रदेश में कांग्रेस गवर्नमेंट ने, लेकिन अब क्या हो रहा है कि कांग्रेस के अगर एमएलए डिफेक्ट कर जाएंगे, कांग्रेस छोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा, कांग्रेस की जो मेजोरिटी चाहिए रहती थी वो मेजोरिटी कम हो जाएगी कांग्रेस की, कांग्रेस की मेजोरिटी कम हो गई, और ये विधायक अब जिस पार्टी को जाके जुड़ जाएंगे उसकी मेजोरिटी बढ़ जाएगी। आगे समझ में, ये विधायक जिस पार्टी को जाके जुड़ जाएंगे उसकी मेजोरिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि पहले डिफेक्शन अलाउड था, ठीक है। अब ऐसा नहीं होता है कि उस, अब ये विधायक यहां से जाके उस, उस पार्टी में चिपक जाएंगे, अब बोलना है कि जिधर चिपकना उधर चिपक जाओ, लेकिन अब आप विधायक नहीं रहोगे, अब ऐसा है सिस्टम। लेकिन 85 के पहले तक वैसा सिस्टम नहीं था। तो इसी के चलते क्या है कि जब ये कांग्रेस लेजिस्लेचर्स ने ब्रेक अवे किया ना कांग्रेस से, तो ये जो आप देखोगे तो नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाती है कहां पे, उन स्टेट्स में जहां पे कांग्रेस गवर्नमेंट नहीं था। तो जैसे हरियाणा का एग्जांपल दिया, हरियाणा में आप देखोगे तो एमएलए जो है डिफेक्ट कर गए थे कांग्रेस से। मध्य प्रदेश की जो मैं कहानी बता रहा था, आज आपने देखा 2019 में क्या होता है, मध्य प्रदेश में भी वही, मतलब हिस्ट्री ने रिपीट करा अपने आप को, कांग्रेस की गवर्नमेंट आ गई थी, ठीक है, कांग्रेस ने मेजोरिटी पाली थी 2019 में, जो 230 सीट्स थी उसमें से कुछ सीट्स, मतलब 230 में से जो 116 मेजोरिटी चाहिए रहती है, तो 116 से ऊपर का फिगर जो है कांग्रेस ने बना लिया था कोलिजन के साथ में आके, ठीक है, कहां पे, मध्य प्रदेश में। 2019 की इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं मैं आपको। फिर क्या होता है, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो एक बड़ा चेहरा है मध्य प्रदेश में कांग्रेस का, ठीक है, थे मतलब, तो वो क्या करते हैं, कांग्रेस छोड़ के किधर चले जाते हैं, वो कांग्रेस छोड़ के चले जाते हैं बीजेपी में, ठीक है, कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में चले गए। और ठीक ऐसी ऐसी ही घटना हिस्ट्री में कहां हुई थी, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया की जो ग्रैंड मदर थी ना, राजमाता विजय सिंधिया, विजय सिंधिया। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी कांग्रेस, उस समय पे वो कांग्रेस की आ, मेंबर थी, कांग्रेस की, जैसे कांग्रेस को ज्वाइन करके रखा था उन्होंने, लेकिन उन्होंने जब कांग्रेस छोड़ी तो उससे क्या हुआ कि कांग्रेस की जो मेजोरिटी थी उनके साथ जो एमएलए बाहर आए तो कांग्रेस की मेजोरिटी फिर वहां पे कोलैप्स हो गई। तो कांग्रेस की गवर्नमेंट तब भी एक बार ऐसे ही टॉपल की गई थी मध्य प्रदेश में, जैसी 2019 में हुई है। खैर तब एंटी डिफेक्शन नहीं था तो तब तुरंत दूसरी गवर्नमेंट बन गई थी। अब एंटी डिफेक्शन लॉ है तो अब क्या है, वेट करना पड़ा, लंबे समय बाद चुनाव हुए, चुनाव होने के बाद में फिर बीजेपी जीती है और फिर क्या होता है, नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनती है वहां पे, ठीक है। तो खैर ये तो हिस्ट्री का एक इंटरप्रिटेशन था, बाकी आपको जो समझना है, आपको क्या समझना है कि डिफेक्शन क्या था। डिफेक्शन ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा मेकिंग और unmaking of government in states में, ठीक है। तो जैसे आप देखोगे तो कुछ स्टेट्स में जहां कांग्रेस ने मेजोरिटी ला, ला ली थी, जैसे उत्तर प्रदेश में भी चौधरी चरण सिंह हटते हैं कांग्रेस से, उसके बाद कांग्रेस की गवर्नमेंट गिरती है, उसके बाद कांग्रेस जो अपने हाथ से पावर जो है स्लिप होते हुए देखती है, ठीक है, उसके बाद कांग्रेस अपने हाथ से पावर स्लिप होते हुए देखती है। तो the the constant realignments and shifting political loyalties in this period gave rise to expression आया राम गया राम, ठीक है। और अब इस तरह से जब क्या है कि विधायक आ रहे हैं पार्टी में, जा रहे हैं पार्टी में, तो ये जो रीअलाइनमेंट हो रहा था ना कांस्टेंट, उसके चलते क्या है कि एक पॉपुलर वहां पे जो आप सेइंग देखोगे वो क्या निकल के आ गई, आया राम गया राम, ठीक है। अब ये आया राम गया राम पीछे की भी कहानी है, कहानी जानो मजा आएगा। तो स्टोरी ऑफ आया राम गया राम बताता हूं मैं। The expression आया राम गया राम became popular in the political vocabulary in India to describe the frequent to describe the practice of frequent floor crossing by legislatures. तो लेजिस्लेचर्स जो इस तरह से इधर से उधर मूव हो जाते हैं ना, तो उस उस चीज को दर्शाने के लिए ये पॉलिटिकल वोकैबुलरी में वर्ड ऐड हुआ आयाराम गयाराम। और ये आयाराम गयाराम वर्ड 67 के बाद ही ऐड होता है। कैसे, ठीक है। तो the expression originated in the amazing feat of floor crossing achieved by Gayalal, ठीक है, an MLA in Haryana in 1967। Gayalal की बात पढ़ते हैं हम, ठीक है। गयालाल एमएलए जो गयालाल थे, तो गयालाल ने जो खेल किया ना, उसी से ये ये जो सेइंग है प्रॉपर आयाराम गयाराम, ये इमर्ज होती है, ये पॉलिटिकल वोकैबुलरी में ऐड होती है। कैसे, तो देखो जो गयालाल थे ना, गयालाल कांग्रेस पार्टी के एमएलए थे 67 में, बढ़िया है। अब कांग्रेस पार्टी के एमएलए थे, अब इन्होंने क्या किया पता है, he change his party thrice in fortnight, ठीक है। तो आप देखोगे तो क्या है, 15 दिनों में इन्होंने अपनी पार्टी 3 बार बदल डाली। कैसे, कांग्रेस के एमएलए थे तो कांग्रेस से ये यूनाइटेड फ्रंट में गए, कांग्रेस से यूनाइटेड फ्रंट में गए, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होते हैं, फिर वापस कांग्रेस में आ जाते हैं, ठीक है, कांग्रेस में वो वापस आ जाते हैं कि यूनाइटेड फ्रंट को ज्वाइन किया, फिर यूनाइटेड फ्रंट छोड़ के वापस कांग्रेस में। अब वो एमएलए रहेंगे, एमएलए से हट नहीं रहे, वो कांग्रेस में आ गए तो वापस कांग्रेस को मेजोरिटी आ गई, ठीक है। And then within nine hours to United Front, और फिर अगले 9 घंटे में वापस यूनाइटेड फ्रंट को चले जाते हैं। तो अब क्या होता है, जब वो आ, मतलब कांग्रेस से यूनाइटेड फ्रंट में गए और यूनाइटेड फ्रंट से वापस कांग्रेस में आए ना, तब एक कांग्रेस के लीडर थे, ठीक है, कांग्रेस के लीडर थे राव बीरेंद्र सिंह। तो कांग्रेस के राव बीरेंद्र सिंह ने उस समय पे क्या आ, मीडिया में कहा, उन्होंने मीडिया में कहा कि गया राम वॉज now आया राम। तो गया राम जो हमारे यहां से चले गए थे ना, ये गयालाल जो थे, तो गयालाल जो पार्टी छोड़ के चले गए थे यूनाइटेड फ्रंट में, ठीक है, तो गयालाल अब वापस से आया लाल हो गए, मतलब गया राम वॉज now आया राम, तो आया राम गया राम आया राम गया राम, इस तरह से। अब ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है ना, तो मतलब यहां से जो आप देखोगे तो यहां से क्या हो गया, यहां से पॉपुलर सेइंग स्टार्ट हो गई। तो गयालाल क्या हो गया, एक कार्टून का वो बन गए, एक तरह से कह सकते हैं ना कि उस समय पर जो डिफेक्शन होते थे तो उन डिफेक्शंस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए, गयालाल बन गए, ठीक है। तो ये यहां से वर्ड ओरिजिनेट हुआ है, आया राम गया राम, ठीक। तो देखो मैं उम्मीद करता हूं आपको इतनी चीज समझ में आई। ये अमूल वाले जो कार्टून आते हैं ना, ये सबसे बढ़िया हैं, सबसे बढ़िया लगते हैं। आया आया राम गया राम है राम, समझ में नहीं आता कि किसको वोट दे किसको नहीं, हम किसी को भी वोट दे, वो आदमी अपना इंटरेस्ट देखता हो डिफेक्ट हो जाता है। आखिरकार डिफेक्शन होता क्यों था उस समय और आज भी, आज भी और उस समय भी डिफेक्शन होता था मॉनेटरी गेन्स के लिए। किसी पार्टी ने बोल दिया हम आपको इतने पैसे देंगे आप हमारी पार्टी में आ जाओ, ठीक है। और पहले तो ऐसा रहता था कि आपको पोस्ट भी नहीं छोड़ना है, एमएलए बने रहोगे, एमपी बने रहोगे, बस पार्टी चेंज कर लो, ठीक है। तो पहले तो और आसान होता था, और अब क्या होता है, अब भी यही होता है कि आप क्या है, पार्टी चेंज कर लो, ठीक है, आप पार्टी चेंज कर लो, हमारे पास आ जाओ, आपकी एमएलए की पोस्ट चले जाएगी, लेकिन उस सीट पे फिर से री इलेक्शन होंगे। तो री इलेक्शन जो होंगे तो उसमें क्या होगा, हम आपको एक तरह से क्या कर देंगे, वो जो री इलेक्शन होंगे तो हम आपको हमारी पार्टी से टिकट दे देंगे, वहां से फिर लड़ लेना चुनाव, ठीक है, वहां से आप जीते थे ना, फिर जीत जाओगे। कांग्रेस और बीजेपी क्या होता है, ठीक है, तो ये सब मिलके क्या कर रहे हैं, ठीक है, सब मिलके हमको बेवकूफ बना रहे हैं। बाकी पॉलिटिकल लीडर्स जो अपनी अपनी रोटी सेक लेते हैं, ठीक है। तो this was the story about defection. I hope you enjoyed it, आपको समझ में आया कि अब देखो, अब इतनी सारी बात इधर उधर की बता देता हूं तो उसमें क्या रहता है कि कभी कभी ये डर रहता है कि आप मेन क्रक्स ना भूल जाओ, तो एक बार थोड़ा सा एक बार रिकनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, दो मिनट लगेंगे। देखो कि हमने क्या देखा, जनरल इलेक्शन हुए कब, 1967 के जनरल इलेक्शन हुए। जनरल इलेक्शन का कंटेक्स्ट आपने समझा, कंटेक्स्ट क्या देखा, स्थिति बहुत खराब थी कांग्रेस के लिए, जगह जगह से क्या है चैलेंजेस थे, ठीक है, इकोनॉमी की बात कर लो, अपोजिशन की बात करो, सब तरह से चैलेंजेस थे। कंटेक्स्ट वो देखा तो चैलेंजेस में क्या है, इकोनॉमिक सिचुएशन, नॉन कांग्रेसिज्म एक बड़ा मुद्दा था, और फिर अल्टीमेटली चुनाव हुए। जब चुनाव का परिणाम आया तो वो जो एक इलेक्टोरल वर्डिक्ट था वो पॉलिटिकल अर्थक्वेक की तरह आया, कांग्रेस बुरी तरह से परास्त होती है स्टेट लेवल्स पे। अब वो स्टेट लेवल पे कांग्रेस परास्त हो गई, इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो था कांग्रेस के फेवर में नहीं आया। उसके बावजूद जैसे हम क्या देखेंगे तो कांग्रेस हार गई है, ठीक है, इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो निकल के आया कांग्रेस हार गई है। फिर वहां पे क्या होता है कि कोलिजन पॉलिटिक्स स्टार्ट होती है, तो अलग अलग कोलिजन पार्टनर्स, अलग अलग संयुक्त विधायक दल वगैरह वो पड़ा, और उस कोलिजन पॉलिटिक्स का एक और इंटरेस्टिंग फीचर जो था डिफेक्शन था, वो भी हमने आपको समझा दिया। तो आशा करते हैं यहां तक आपको सारी चीजें समझ में आई है, मजा आया है, ठीक। अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम नेक्स्ट वीडियो से अब ये देखेंगे। देखो ये तो क्या है कि कांग्रेस ने जैसे तैसे 67 में अपनी आ, मतलब नैया डूब रही थी, लेकिन उस नैया डूबती नैया को नेशनल लेवल पे तो बचा ही लिया, लेकिन वो कांग्रेस बाहर के चैलेंजेस से निपट रही थी, इतने में क्या है कांग्रेस के अंदर भी चैलेंजेस थे।
तो जो कांग्रेस के अंदर के चैलेंजेस थे ना, वो कहां देखने को मिलेंगे आपको? स्प्लिट में देखने को मिलेंगे कि कांग्रेस का स्प्लिट जो होता है 67 में कांग्रेस में दो टुकड़े हो जाएंगे, कांग्रेस, ठीक है, कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर जो निकलेगी, तो वो क्या कहानी है वो आप नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं। ठीक, Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से घर बैठे देख सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए और ये सारी चीजें आप हमारी वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you.